हेलो फ्रेंड्स, कैसा सब लोग? तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर मैं बात करूंगा जो आपके CTET के एग्जाम में maths pedagogy देखने को मिलती है, उस maths pedagogy की आज आपकी महामैराथन क्लास होने वाली है। देखिए, जितने भी आपके पेडागोजी के क्वेश्चन आते हैं, तो आप लोगों ने मेरी वीडियो देखी होगी संपूर्ण पेडागोजी के नाम से, उसके अंदर आप लोगों को मैंने एनसीएफ से रिलेटेड जो आपके पॉइंट बनते हैं आपके मैथमेटिक्स के अंदर, उसको आप लोग जाकर देख लेना, ठीक है। वो आपके लिए पूरा हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि एनसीएफ 2005 से संबंधित मैथमेटिक्स में कई क्वेश्चन आते हैं। आज आज जो आपकी मैराथन क्लास होने वाली है, इसके अंदर मैं आपको maths pedagogy से रिलेटेड जो जो कंसेप्ट आते हैं उनको एक एक करके आपको बताऊंगा। Then उसके बाद क्वेश्चन आंसर हम लोग यहाँ पर सोल्व करेंगे, टॉपिक लेंगे और उसके बाद क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पर सोल्व करेंगे। इसी तरीके की मैथमेटिक्स की जो पेडागोजी होती है लगभग हर साल आपके पेपर में रिपीट होती आई है, और जब आपका एग्जाम होने वाला है उसमें भी आपको इसी प्रकार की पेडागोजी देखने को मिलेगी। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं आज आपकी maths pedagogy की महामैराथन क्लास की। उसके अलावा देखिए, जो बच्चे नए आए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अभी आपकी कल मैं आपकी जो सोशल साइंस है, ठीक है, आ, कल या परसों के अंदर सोशल साइंस की आपकी पेडागोजी की महामैराथन क्लास लूंगा। उसके अलावा आपकी इंग्लिश बची है, एक आपकी इंग्लिश की महामैराथन क्लास हो जाएगी। उसके अलावा एक न्यूमेरिकल की मैथ्स मैथ्स न्यूमेरिकल की मैराथन क्लास बची है। तो अभी आपकी ये मैराथन क्लास बचती है जिनको मैं अपने यूट्यूब चैनल पर आप लोगों के लिए लूंगा, क्योंकि CDP, EVS, content plus pedagogy, उसके अलावा maths pedagogy, हिंदी और संपूर्ण पेडागोजी, इनकी मैराथन क्लास ऑलरेडी मैं पहले करा चुका हूं, जिनको आप लोग मेरे चैनल की प्ले प्लेलिस्ट में देख सकते हो, वरना यूट्यूब पर सर्च मारना आपको पेडागोजी की क्लास, आपको वो मैराथन क्लास आपको देखने को मिल जाएगी। ये जो आपकी बाकी की मैराथन क्लास बची है उनको मैं जल्दी करा दूंगा, ठीक है। आ, कोशिश करूंगा आपकी साइंस पेडागोजी की भी एक आपकी मैराथन क्लास ले लूं, सोशल साइंस की पेडागोजी की मैराथन क्लास के साथ साथ, ठीक है। चलिए चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज आपकी जो मैराथन क्लास होने वाली है उसकी यहाँ पर शुरुआत हम लोग यहाँ पर करते हैं, ठीक है। उसके अलावा देखिए, जितने भी आप लोग CTET के स्टूडेंट हो, जितने भी आप लोग CTET के स्टूडेंट हो, तो मैंने आप लोगों के लिए एक काम और किया है, चाहे जो भी आपका पेपर वन हो, पेपर वन हो, चाहे आपका पेपर टू हो, एक्स वाई जेड कोई भी आपका पेपर हो, तो आप लोगों के लिए आ, मैं कुछ फ्री मॉक टेस्ट दूंगा, ठीक है। तो आप लोगों के लिए मैं यहाँ पर फ्री मॉक टेस्ट दूंगा आपको अपने CTET के एग्जाम के लिए, जो आप लोगों को मेरी एप्लीकेशन के ऊपर मिल जाएंगे। एक या दो दिन के अंदर आ, मैं उनको अप, थोड़ा अपडेट करवा रहा हूं आपके आ, पेपर के अकॉर्डिंग, तो अपडेट होते ही ये मैं आपको दे दूंगा। तो जितने भी CTET वाले बच्चे रहेंगे, चाहे उनका कोई भी पेपर रहेगा, तो मॉक टेस्ट पर आप लोग प्रैक्टिस कर लेना और देखना भाई कितना आपका स्कोर आता है और कितना आपका स्कोर नहीं बनता है, ठीक है। एक सेकंड यार, आंख में कुछ चला गया, ठीक है। तो ये मैं आपके लिए देने वाला हूं, आप लोग फिर प्रैक्टिस कर लेना, एग्जाम से पहले आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है ये वाले मॉक टेस्ट से जो मैं आप सभी बच्चों को यहां पर दूंगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आपकी क्लास की शुरुआत कर लेते हैं एक एक करके। सबसे पहले हम कंसेप्ट के बारे में पढ़ेंगे, then उसके बाद हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन आंसर के साथ यहाँ पर चलने वाला है, ठीक है।
जी गुड इवनिंग, मैं ठीक हूँ, I hope आप लोग यहाँ पर सब ठीक होंगे। तो चलिए क्लास की यहाँ पर शुरुआत कर लेते हैं जो आपकी maths pedagogy की होने वाली है, ठीक है। हाँ, जो आपके मॉक टेस्ट रहेंगे वो सभी के लिए रहेंगे। आप लोग जाकर आ, कम से कम आ, दो के करीब तो मैं आपको दूंगा, क्योंकि एग्जाम से पहले उसको जाके जरूर लगाना। एक में कम नंबर आ जाए तो दूसरे को ट्राई करके देख लेना, उससे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपकी शुरुआत कर लेता हूं। अब आपकी maths pedagogy की आ, क्लास से शुरुआत कर लेता हूं। पहले कंसेप्ट को लेते हैं, then उसके बाद क्वेश्चन आंसर लेकर चलते हैं। सबसे पहला कंसेप्ट आता है आपके एग्जाम में मैथ्स का जो आपका नेचर होता है, गणित की प्रकृति से संबंधित क्वेश्चन आते हैं। पहले गणित की प्रकृति को समझना पड़ेगा कि आखिरकार मैथ होता क्या है, what is mathematics, इसके बारे में जानना पड़ेगा। चलिए समझते हैं इसके बारे में क्या क्या पॉइंट दिए हुए। जब भी मैथमेटिक्स की बात आती है तो मैथमेटिक्स की प्रकृति रहती है आपकी कैसी रहती है, तार्किक रहती है, लॉजिकल आपकी प्रकृति रहती है। इसके अंदर आपका लॉजिक लगता है, जो आप लोग देखते हो ना, लॉजिकल थिंकिंग बच्चे के अंदर आपकी स्टार्ट हो जाती है। तो बच्चा इसके अंदर अपना क्या काम करता है, लॉजिकल थिंकिंग का उपयोग करता है, तर्क लगाता है इसके अंदर बच्चे। अगर हम बच्चे से कहेंगे कि बेटा दो प्लस दो इसको जोड़ कर ला, दो प्लस बारह इसको यहां पर जोड़ कर ला, तो बच्चा उसके अंदर अपना क्या लगाएगा, तर्क लगाएगा कि किस प्रकार से जोड़ा जाता है, किस प्रकार से चीजों को घटाया जाता है। तो इसका जो नेचर होता है मैथमेटिक्स का वो आपका लॉजिकल होता है, यानी तार्किक होता है। इसके अंदर हम लोग तर्क करते हैं। उसके अलावा टारगेट ऑफ एब्स्ट्रैक्ट, देखिए यहां पर मैथमेटिक्स के अंदर एक कंसेप्ट आपका दिया रहता है, अमूर्त आपके जो तथ्य रहते हैं, एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट रहते हैं, तो उनकी लक्ष्य प्राप्ति के लिए भी हम लोग मैथमेटिक्स की यहां पर हेल्प लेते हैं। अगर मैं आपसे कहूं कि 45 प्लस सतासी बताइए क्या बन जाएगा, तो एक कैसा कंसेप्ट मैंने आपसे पूछा, एब्स्ट्रैक्ट पूछा, अमूर्त पूछा। अगर मान लीजिए मैं लिख कर बताता इसको कि 45 प्लस 87 अब कितने होंगे, तो आपका मूर्त हो जाता। ये मान लीजिए मैं आपके कुछ टीएलएम का यूज करता कि बेटा तीन उंगली दिख रही है, दो ये उंगली है, अब कितने हो गई, तो आपके मूर्त हो गए। लेकिन मैथमेटिक्स के अंदर हम लोग क्या काम करते हैं, अमूर्त तथ्यों का को यहां पर सीखते हैं, अमूर्तता की ओर भी यहां पर मैथमेटिक्स के माध्यम से हम लोग यहां पर बढ़ते जाते हैं, ठीक है। अगला आपका सटीक और व्यवस्थित। देखिए इसमें ध्यान से सुनना, यहां पर बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं इस वाले पॉइंट के अंदर, क्योंकि जो आपका बोर्ड है इसको कई बार एग्जाम के अंदर पूछ चुका है। देखिए मैथमेटिक्स आपका सटीक और व्यवस्थित होता है, इस बात को हम लोग मान सकते हैं। एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग भी ये वाली बात कही गई है सटीकता के बारे में। जैसा अगर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं कि बताओ दो प्लस तीन कितने हो जाएंगे, तो दो प्लस तीन आपके पांच ही होंगे। एक इसमें अनुमान नहीं लगा सकते, अनुमान लगाना वैसे आपका जो रहता है वो प्राइमरी लेवल के आपके सिलेबस के अंदर आपका दिया हुआ है, अनुमान लगाना, एस्टिमेशन। बट आपको ध्यान रखना है, अगर बात आ जाए आपके प्राइमरी लेवल की बात आ जाए, किसकी बात आ जाए, अगर बात आ जाए आपके प्राइमरी लेवल की बात आ जाए, तो उसमें फिर हम लोग सटीकता नहीं लगा सकते। उसमें बच्चा अपना कुछ भी लगा सकता है, नजदीक में लगा सकता है, एस्टिमेशन लगा सकता है, अनुमान लगा सकता है, ठीक है। तो जैसे मैंने कहा अगर छोटा बच्चा है प्राइमरी लेवल पर तो सटीकता भरी चीजें नहीं बताता, एकदम सटीक चीजें नहीं बताता, आसपास में बताता है। जैसे हम लोग देखते हैं कि सौ के सन्निकटवा मान कौन सा होगा, हजार के सन्निकटवा मान कौन सा होगा, या इसके लगभग में क्या हो जाएगा। तो ध्यान रखना मैथमेटिक्स का नेचर आपका सटीक और व्यवस्थित होता है, एक तरीके से आपका संरचनित होता है और आपका सटीकता देखने को मिलती है।
और उसके अलावा जब बात आ जाए आपके प्राइमरी लेवल की बात आ जाए, ठीक है, किसकी बात आ जाए, प्राइमरी लेवल की, तो प्राइमरी लेवल के अंदर आपकी सटीकता नहीं होगी। प्राइमरी लेवल के अंदर आपकी जो देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा आपका अनुमान, ठीक है। क्या देखने को मिलेगा प्राइमरी लेवल पर, वो देखने को मिलेगा आपका अनुमान देखने को मिलेगा प्राइमरी लेवल पर, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं आपका सूत्र सिद्धांत की बात करते हैं, फॉर्मूला आपके प्रिंसिपल की यहां पर बात करते हैं। देखिए मैथमेटिक्स के अंदर आपके फॉर्मूले तो रहती है, पूरा मैथमेटिक्स आपका फॉर्मूले के ऊपर ही आपका आधारित रहता है, तो यही पॉइंट आपका दिया हुआ है। मैथमेटिक्स आपका चिन्हात्मक होता है, सिंबॉलिक होता है। अब देखिए एग्जामिनर ने इसको कई बार पूछा हुआ है ऑप्शन के अंदर, ये सभी वो पॉइंट है जो मतलब आपके ऑप्शन में आज तक पूछे गए और ज्यादातर यही पूछे जाते हैं। सिंबॉलिक होता है आपका, चिन्हात्मक होता है। अगर मैं जोड़ लिखूंगा, घटा लिखूंगा, गुणा लिखूंगा, भाग लिखूंगा, तो मुझे कुछ ना कुछ सिंबल्स का, कुछ ना कुछ चिन्हों का यहां पर यूज करना पड़ेगा, ठीक है। उसके अलावा मैथमेटिक्स का आपका रहता है डिडक्टिव रीजनिंग, इसके अंदर आपको देखने को मिलती है। देखिए अब इस पॉइंट के अंदर ध्यान से सुनना, अगर बच्चों को जैसे पढ़ाने की बात आती है तो हम लोग उसको इंडक्टिव टू डिडक्टिव जाते हैं, आगमन से निगमन की ओर जाते हैं, यानी उसको पहले अपना उदाहरण देते हैं फिर उसको रूल बताते हैं। बट मैथमेटिक्स के जो आपके नेचर के अंदर अगर बात आ जाती है तो इसके अंदर हमें सबसे पहले बच्चों को अपना रूल बताने पड़ते हैं। मान लीजिए अगर हमें बच्चों को कोई न्यूमेरिकल देना है, कोई सवाल उसको देना है, तो सबसे पहले बच्चों को रूल यहां पर सिखाने पड़ेंगे, then उसके बाद उसको एक एग्जाम्पल की हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। तो डिडक्टिव आपका नेचर का होता है, रूल टू एग्जाम्पल की ओर यहां पर देखने को मिलता है आपका, ठीक है। तो आपका ये वाला पॉइंट हो गया। अगला है आपका श्रेणीबद्ध होता है, एक सीरीज में होता है, एक सीरियसन के अंदर होता है जो आपका मैथमेटिक्स होता है। मान लीजिए जैसे मैं मुझे बच्चों को जोड़ के बारे में सिखाना है, एडिशन के बारे में सिखाना है, तो पहले मैं बच्चों को सिखाऊंगा कि बेटा तीन प्लस दो कितने होते हैं, तो बच्चा बता देगा। फिर मैं दो संख्याओं की बताऊंगा कि तेरह प्लस तेईस कितने होते हैं, फिर बच्चा बता देगा। फिर मैं ऐसी बताऊंगा जिसमें बच्चों को हासिल की संख्याओं की नॉलेज हो सके। फिर मैं बच्चे से पूछूंगा बेटा अड़तालीस प्लस सतासी कितने होते हैं, सतासी कितने होते हैं, तो बच्चा यहां पर एक जो उसको कंसेप्ट सिखाया जा रहा है, एक श्रेणीबद्ध सिखाया जा रहा है, एक सीरीज में उसको सिखाया जा रहा है। ये नहीं कि सबसे पहले हम उसको सीधी तीन संख्या की जोड़ यहां पर बता देंगे, ठीक है। पहले एक दो तीन इस तरीके से हम उसको बतानी पड़ेगी आपका, ठीक है। स्थान, संख्या, मापन, मात्रा, दिशा, गणना, ये सब मैथमेटिक्स के अंदर आपको देखने मिलते हैं। जो भी आप लोग पढ़ते हो, प्लेस वैल्यू, फेस वैल्यू पढ़ते हो, स्थान के बारे में पढ़ते हो, नंबर्स के बारे में पढ़ते हो, ये सब इसके अंदर देखने को मिलती है। और एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट ये आपका यहाँ पर आ गया, जो मैंने सॉरी इस वाले में के अंदर आ गया, जो मैंने अभी आपको बताया था कि एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट की ओर यहाँ पर ये लेकर चलता है, ठीक है। एक सुपर चैट आई है भाई, उसका दे देते हैं। सर मेरा नाम पूनम है और एडमिट कार्ड में मेरा नाम फॉर्म भरने वाले की गलती से पूना हो गया। सर क्या मैं टेस्ट दे सकती हूँ या नहीं, एग्जाम सेंटर पर मेरी एंट्री हो सकती है? देखिए अपना जो आप लोग आपका आइडेंटिटी कार्ड रहेगा उसको तो लेकर चले जाना, आपकी एंट्री हो जाएगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो जो जो आपका मतलब आइडेंटिटी कार्ड होगा, जैसे आधार कार्ड हो, एक दो लेकर चले जाना, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, आपकी एंट्री हो जाएगी, ठीक है। बट बाद में इसको सही करवा लेना, जो आपकी सीबीएसई की यूनिट है वहां जाके सही करवा लेना इसको, ठीक है, CTET वाली। तो ये सभी मैथमेटिक्स का नेचर हो गया जो मैंने आपको बताया कि कैसा होता है मैथमेटिक्स का स्वभाव कैसा होता है, उसके बारे में एक एक करके मैंने आपको चीज बता दी, ठीक है। अब जरा क्वेश्चन के ऊपर नजर डाल लेते हैं, पोल दे दो इनको, ठीक है।
और सॉरी <laughs> क्वेश्चन इसके बाद आएंगे, अभी कुछ और आपके कंसेप्ट रहते हैं, ठीक है। ये मेरे आ, मुझे ध्यान नहीं कि इसके बाद क्वेश्चन है। अब इसके बाद आपके कुछ कंसेप्ट आएंगे, जरा इसके बारे में देख लेते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको क्वेश्चन आंसर की ओर लेकर चलूंगा। देखिए अब यहां पर मैथमेटिक्स के विजन की बात की हुई है। कैसे मैथमेटिक्स के विजन की बात की है कि इसका मैथमेटिक्स का विजन क्या है, क्या मेनली इसके उद्देश्य है, ठीक है। बच्चे गणित को आनंद पूर्वक सीख सके, ये मैथमेटिक्स का विजन है। अभी आपका वो अब दिक्कत आएगी कि मैथमेटिक्स के संदर्भ में क्या क्या चीजें नेगेटिव आती है, वो बातें भी अभी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो सबसे पहली बात है कि बच्चे मैथ को कैसे सीखे, आनंद पूर्वक सीखे। अब आप लोग में से कोई वीडियो देख रहे हैं, उनको कुछ लोग आज वीडियो देखने नहीं आएंगे, कहेंगे अरे यार आज तो मैथ्स की क्लास है, मैं क्यों पढ़ूंगा, मैं क्यों पढ़ूंगी, ठीक है। मैथ्स को छोड़ के भी CTET का एग्जाम पास कर लेंगे। जी हाँ, आप लोग पास कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन CTET से क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा। आपका क्वालिफाइंग पेपर है, पता नहीं लाखों बच्चे हर साल पास, पास होते हैं। तो आप लोग मैथमेटिक्स से डरते हो, तो इसी डर को दूर भगाने के लिए मैथमेटिक्स को कहा गया है कि मैथमेटिक्स को आनंद पूर्वक तरीके से सिखाया जाए और फिर बच्चा इसको यहां पर सीख सके, जोड़ तोड़ के माध्यम से सिखाया जाए, एक्टिविटीज के माध्यम से बच्चों को यहां पर सिखाया जाए। बच्चे महत्वपूर्ण गणित सीखे। महत्वपूर्ण गणित मतलब बच्चे अननेसेसरी टाइप्स का मैथमेटिक्स ना सीखे, वो मैथमेटिक्स सीखे जो बच्चे के वास्तविक जीवन में भी उनकी आवश्यकताओं को पूरा करने वाला हो। बच्चे गणित को ऐसा विषय माने जिस पर वे बात कर सके। मैंने वही वाली बात कही, मैथ से भागने की जरूरत नहीं है। एनसीएफ 2005 आपका मैथमेटिक्स के संदर्भ में क्या कहता है, हर कोई गणित सीख सकता है। क्या कहता है, हर कोई मैथ सीख सकता है। इस बात को कौन कहता है, एनसीएफ 2005 कहता है, ठीक है। ये बात मैंने आपको बताई थी, उस वीडियो को देख लेना संपूर्ण पेडागोजी वाली के अंदर, उसमें एनसीएफ 2005 से रिलेटेड जो जो बात आपके मैथमेटिक्स के संदर्भ में कही है वो मैंने आपको बता दी है। बच्चे सार्थक समस्या उठाए और उसको हल करे, मतलब कहने की बात वही है, एक महत्वपूर्ण गणित सीखे, जो भी प्रॉब्लम हो अपनी सार्थक हो, जो उसके चिंतन को बढ़ा सके, जिसमें बच्चा लॉजिकली चीजों को समझ सके। बच्चे अमूर्त का प्रयोग संबंधों को समझ, समझ सके, ठीक है। अमूर्त का प्रयोग मतलब एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट को सीख सके, ताकि वो चीजों के बीच में यहां पर रिलेशन यहां पर बना सके। अध्यापक कक्षा के प्रत्येक बच्चों के साथ इस विश्वास के साथ काम करे कि प्रत्येक बच्चा गणित सीख सकता है। जो बात आपका एनसीएफ 2005 भी कहता है कि मैं टीचर को यह मानना पड़ेगा कि भाई हर कोई मैथमेटिक्स को यहां पर सीख सकता है, ठीक है। तो ये बात आपकी जरूरी है। तो ये आपके कुछ विजन थे मैथमेटिक्स से संबंधित, ठीक है। यहां से क्वेश्चन आपके आते हैं। अब देखें यहां पर आपकी दी हुई है समस्या है। समस्या क्या है मैथमेटिक्स को पढ़ने के लिए और पढ़ाने पढ़ाने के लिए, उन समस्याओं के ऊपर एक बार हम लोग बात कर लेते हैं। देखिए सबसे बड़ी समस्या है भय और असफलता, यानी जो आपका डर है, फियर है, ये सबसे ज्यादा आपके पेपर में अगर कोई आता है तो यही वाला आता है कि मैथमेटिक्स के संदर्भ में। इस बात को आपके एनसीएफ 2005 ने भी कहा हुआ है, ठीक है। एनसीएफ 2005 ने भी इसके संदर्भ में बात की हुई है कि मैथमेटिक्स के अंदर लोगों का क्या डर है, फियर, डर रहता है उनको कि यार हमें तो नहीं आएगा, हम तो नहीं सीख पाएंगे, ठीक है। अब इसमें ये मत कह देना सर आप जेंडर स्टीरियोटाइप दिखा रहे हो। ज्यादातर जो महिलाएं होती है, जो फीमेल होती है, वो थोड़ा मैथ से कतराती है, कहते नहीं हम तो छोड़ देंगे, ठीक, क्योंकि क्योंकि ये चीज पहले से, बहुत पहले से मैं फॉलो करता रहा हूं, देखता रहा हूं, जब खुद भी पढ़ता था, जब कई साल हो गए तो पढ़ाते पढ़ाते, मतलब इस, इसमें जेंडर स्टीरियोटाइप मत करना कभी मुझे यहां पर कुछ कहो। <laughs> तो आपको मैथमेटिक्स के अंदर जो सबसे बड़ा डर रहता है वो रहता है भय का, डर का, कि हमसे नहीं होगा।
हमसे नहीं सीखा जाएगा। कुछ मेरे से बोलते थे पहले जो बच्चे रहते थे, सर क्या मैथमेटिक्स से बिना गवर्नमेंट जॉब मिल पाएगी? नहीं मिल पाएगी। कोई भी आप पेपर उठा के देख लीजिए, बिना मैथमेटिक्स से जॉब नहीं मिल पाएगी। तो मैथमेटिक्स आपको सीखना पड़ेगा। यह सबसे बड़ी समस्या रहती है जो लोग इससे डरते हैं, ठीक है। अब इसमें दोनों प्रकार के जेंडर आ जाते हैं, मेल हो चाहे फीमेल हो, ठीक है। आ, निराशाजनक पाठ्यक्रम, अगर करिकुलम ही बढ़िया नहीं है तो मैथमेटिक्स को कोई कैसे सीख सकता है? अगर उस करिकुलम में बच्चे की मेंटल एबिलिटी के अकॉर्डिंग नहीं है, अगर उस करिकुलम में कुछ एक्टिविटीज नहीं है, उस करिकुलम आपका नए विजन के अकॉर्डिंग नहीं है, तो बच्चा नहीं सीख सकता। फिर आप लोग उसको कितना भी कोशिश कर लीजिए, ठीक है, थोड़ा बहुत एफर्ट लगा सकते हो, बट आपका करिकुलम आपका स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, बच्चे की आवश्यकताओं के अकॉर्डिंग होना चाहिए, ठीक है। ये बात समझ गए। इसमें आप लोग बुक्स वगैरह लिख सकते हो, जो भी आपकी मैथमेटिक्स की बुक्स वगैरह, किताबें वगैरह, उसको आप लोग लिख सकते हो कि बच्चे के वास्तविक जीवन से कनेक्ट होने वाली चाहिए, बच्चों के लिए उसके अंदर आपके ऐसी इंटरेस्टिंग कंटेंट होनी चाहिए जिससे बच्चा खेल खेल में मजेदार तरीके से आप पर सीख सके, ठीक है। अपर्याप्त अधिगम सामग्री, देखिए लर्निंग मटेरियल्स भी अभी इतने प्रकार के नहीं हुए। जैसे मैंने कहा कि आपकी आ, मुझे ध्यान है जब पांच साल पहले की बात है, जब मेरी जॉब लगी थी, सबसे पहले मेरी ट्रेनिंग टीएलएम के ऊपर ही हुई थी, तो अलग अलग प्रकार के टीएलएम की बात हुई थी, ठीक है। हालांकि इतने टीएलएम प्रोवाइड नहीं हो पाते जितने होने चाहिए। अब पता नहीं इसकी फंड की कमी कह लीजिए या कुछ और कह लीजिए, मैं इसके ऊपर नहीं जाऊंगा क्योंकि सरकारी काम है, ठीक है। तो टीएलएम उतने प्रकार के नहीं है अभी हमारे स्कूल के अंदर जितने हम लोग मतलब उसको सिखा सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं, क्योंकि आज की डेट में टीएलएम का होना बहुत जरूरी है, ठीक है। अगला है निकृष्ट आकलन पद्धति। निकृष्ट मतलब वोस्ट, यानी आपकी बेकार। तो बेकार की आकलन पद्धतियां रहती है जिससे भी बच्चा क्या होता है, मैथमेटिक्स को नहीं सीख सीख पाता है, ठीक है। बच्चे का हम मान लीजिए मैथमेटिक्स का आकलन कर रहे हैं, अगर हमने बच्चों को क्वेश्चन यहां पर सोल्व कराए, उसके बाद बच्चों को होमवर्क दे दिया, बच्चे ने कर लिया तो ठीक है, नहीं करा तो बेकार। जबकि ये आकलन की पद्धति हमें आज की डेट में यूज ही नहीं करनी, हमें तो बच्चों को कुछ एक्टिविटी देखनी है ताकि बच्चा अपना कुछ खोजबीन करके सीख सके, ठीक है। तो इसके माध्यम से भी आपकी मैथमेटिक्स के अंदर क्या बननी है, प्रॉब्लम यानी कि समस्या बननी है। शिक्षक की अपर्याप्त तैयारी, अगर टीचर को ही अपने सब्जेक्ट की नॉलेज नहीं होगी, देखिए मैंने आपको लर्निंग को प्रभावित करने वाले कारक के अंदर एक कारक आपका बताया था टीचर। अगर टीचर को अपने सब्जेक्ट की नॉलेज नहीं है तो बच्चों को क्या पढ़ाएगा फिर आपका, ठीक है। तो उसकी अपर्याप्त तैयारी कर लीजिए। शिक्षण अधिगम पद्धति, यहां पर जो आपका टीचिंग लर्निंग का जो आपका मेथड होता है, टीचर का मेथड हो, टीएलएम हो, ये आपके लर्निंग को प्रभावित करने वाले कारक थे जो मैंने आपको बताए थे, और यही आपके समस्या भी बन जाएंगे अगर ये आपके बच्चे के लिए अच्छी नहीं हुए। और रुचि ना लेना, रुचि मतलब बच्चों की तरफ से कोई इंटरेस्ट ना लेना। यार अगर आप मैथमेटिक्स के अंदर क्या किसी भी सब्जेक्ट के अंदर अगर आप लोग इंटरेस्ट नहीं लोगे तो बात नहीं बन पाएगी। तो सबसे पहले इंटरेस्ट लो। आज इस maths pedagogy की वीडियो को पूरा देखो और देखने के बाद आपको इंटरेस्ट भी आएगा, आप लोग क्वेश्चन के आंसर भी खुद निकालोगे और एग्जाम में भी आपको अच्छे खासे नंबर यहां से देखने को मिलेंगे अगर आपने इस वाली मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स की पेडागोजी को सोल्व कर लिया तो, ठीक है। अब हम बात करते हैं आखिरी पॉइंट के ऊपर बात करते हैं, फिर उसके बाद इसके क्वेश्चन आंसर आएंगे, फिर दूसरे टॉपिक के ऊपर हम लोग यहां पर बात करते हैं, ठीक है।
ठीक है भाई आ, एक मैसेज आया सर मेरी सिस्टर का नेम साक्षी दिवांगन की जगह उसकी बड़ी बहन का नाम पायल आ, हो गया फॉर्म डेट बनने से तो एग्जाम दे पाएगी। हाँ दे पाएगी, मतलब अपना एडमिट कार्ड वगैरह और अपने साथ में कुछ आइडेंटिटी प्रूफ ले जाना तो वो दे देंगे, बट इसको सही करा लेना। अब देखिए अगर मैं बात करता हूं मेथड्स की बात करता हूं, मैथमेटिक्स के अंदर जो आपके टीचिंग के जो आपके मेथड्स होते हैं, बच्चों को सीखने सिखाने के जो मेथड होते हैं, यार ये ऑलरेडी सब मैंने आपको बता चुका था सीडीपी की मैराथन क्लास के अंदर। तो सीडीपी की मैराथन क्लास आप लोगों ने नहीं देखी तो उसको जाके देख लेना। मैंने कहा था सीडीपी आपका एक ऐसा सब्जेक्ट बनता है ना, वो आपके सिर्फ आपके सीडीपी नहीं बाकी के दूसरे सब्जेक्ट में भी आपको पूरी हेल्प आपको करेगा, ठीक है, उसको देख लेना। ये सभी मेथड मैंने आपको बताए हुए, चाहे प्रॉब्लम सोल्विंग मेथड हो, इसके कौन कौन से स्टेप आपके रहते हैं, एनालिसिस एंड सिंथेसिस मेथड होता है जिसमें पहले समस्या को तोड़ा जाता है फिर उसको यहाँ पर जोड़ा जाता है, फिर उसके अलावा इंडक्टिव एंड डिडक्टिव मेथड होता है। इंडक्टिव मेथड में पहले हम बच्चों को एग्जाम्पल देते हैं फिर उसको रूल की ओर लेकर जाते हैं, और निगमन सेम इसका अपोजिट हो जाता है, पहले बच्चों को रूल सिखाते हैं then उसके बाद हम लोग उसको एग्जाम्पल देते हैं, ठीक है। प्रोजेक्ट मेथड आपका हो जाएगा एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग कंसेप्ट में। ये सभी मैं आपको सीडीपी के मैराथन क्लास में बता चुका हूं। मेरा इसको यहां पर लाने का मकसद ये था कि ताकि आप लोग समझ सके वो सीडीपी की मैराथन क्लास बहुत जरूरी है, वो आपके बाकी के सब्जेक्ट में भी आपको हेल्प करती है, ठीक है। ये सभी मैथमेटिक्स के आपके मेथड्स है, जिन लोगों ने मैराथन क्लास देखी है तो उनको सभी कंसेप्ट पता चले गए होंगे। अब देखिए सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया पहला क्वेश्चन आ गया। अब आप लोगों के लिए पोल देता हूं, कुछ क्वेश्चन ही इन टॉपिक से रिलेटेड मैं यहां पर सोल्व कराता हूं कि मैथमेटिक्स के नेचर के बारे में, इसके विजन के बारे में, प्रॉब्लम के बारे में, कुछ मेथड्स के बारे में। Then उसके बाद फिर हम दूसरे टॉपिक की ओर यहां पर बढ़ेंगे, ठीक है जी। आ, ठीक है भाई, देखिए जो आप लोग बच्चे हो, आ, मैंने बताया जो आपका मैटर चल रहा है, बीएड बीटीसी का मैटर चल रहा है, और बहुत से बच्चे ऐसे हैं मतलब आ, जो मुझे भी गालियां दे रहे हैं इसके अंदर, ठीक है, और मुझे भी आ, भला बुरा कह रहे हैं, कुछ मेरे नाम से फेक पेज बना रखे हैं फेसबुक पर, ट्विटर पर, आ, या उसके अलावा यूट्यूब पर, पता नहीं कितने बना रखे हैं। तो भाई अगर आ, मुझे गाली देने से या मुझे कुछ कहने से अगर कुछ हो पाएगा तो मुझे तो बुरा नहीं लगेगा। वैसे भी आप लोगों की बात का मुझे ज्यादा बुरा लगता भी नहीं है, ठीक है, तो मैं कभी आज तक बुरा भी नहीं माना। देखो जो मेरा काम है, अगर उसके अंदर मैं कोई कमी छोड़ रहा हूं तो दिन रात आपको मैराथन क्लास भी दे रहा हूं, कई कई घंटे की मैराथन क्लास देता हूं, कंटेंट बनाना पड़ता है कई कई घंटे, तो अपना नींद भी नहीं आती है, दो तीन दिन तो ऐसे गए। तो अगर आप लोगों को लगता है भाई मुझे गाली देने से या मुझे उल्टा सीधा बोलने से, हर प्रकार से कुछ भी करने से अगर आपको संतुष्टि मिलती है तो भाई आप लोग कर सकते हो, ठीक है। वरना तो मैं दोनों ही बच्चे जो अपने रहते हैं, बीटीसी हो चाहे बीएड हो, तो मैं तो किसी को कुछ भी नहीं कहने का, आपकी इच्छा है, मैं जो अपना काम मेरा है वो करता जा रहा हूँ। इसमें जो आपका मेन रोल जिस जिन्होंने निभाया हुआ आपका गवर्नमेंट, उसके ऊपर किसका ध्यान नहीं जा रहा। जितनी भी सरकार है आपकी, ये सरकारों की वजह से आपका हुआ है। इसमें ये जो संगठन रहते हैं, संगठनों की वजह से आपका हुआ है। इसमें किसी बच्चे की, इसमें किसी टीचर की गलती नहीं है, ठीक है। जो बेवजह बच्चे आपस में लड़ रहे हैं या टीचर को क्रिटिसाइज कर रहे हैं, तो जो आपके प्रतिनिधि रहते हैं, ठीक है, जिन्होंने आपका प्रतिनिधि आपका संभाला हुआ है सरकार के अंदर, चाहे कोई भी आपकी हो, ठीक है, उनको आप लोग जाके करिए, उनसे डिमांड आप लोग करिए। उसके बावजूद भी अगर आप लोग वो नहीं करना चाहते, मतलब मुझे कहना चाहते हो, तो भाई आप लोग ओपन हो, आपके कमेंट्स मैंने ओपन किए हुए, आप लोग गाली देना है गाली दे सकते हो, उल्टा सीधा बोलना है उल्टा सीधा बोल सकते हो। आ, मुझे इसके संबंध में कुछ नहीं कहना कि मुझे आपके इस बात का कोई बुरा लगेगा तो ठीक है, क्योंकि मैं ऑलरेडी अपना काम शुरू से ईमानदारी से करता आ रहा हूँ, जितनी चीज अपने हाथ में होती है उतनी तो कर पाएंगे, ठीक है। आ, सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के अकॉर्डिंग तो कुछ बोल ही नहीं सकता ना, जो उनके डिसीजन उन्होंने दिया है। तो जो सरकारें इसके अंदर सरकारें इसके अंदर फेल हुई है तो सरकारों को मतलब यहाँ पर बोलना चाहिए ना कि आ, टीचर वगैरह को। बाकी आपका मन करता है तो भाई आप लोग मुझे कह सकते हो कुछ भी, ठीक है। अगला देखिए, इससे संबंधित क्वेश्चन मैं आपके सामने स्क्रीन पर ले लेता हूं। अब इन क्वेश्चन के ऊपर एक बार नजर डाल लेते हैं। पहला क्वेश्चन दे दिया, निम्नलिखित में से कौन सा गणित की प्रकृति के बारे में सही नहीं है। देखो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, गणित के आपके मैथमेटिक्स नेचर की बात होगी, आपको देखना है इसके बारे में कौन सा सही नहीं है, उसके ऊपर यहां पर नजर डालने हैं। पहला, यह तार्किक विवेचन पर आधारित है। किस पर आधारित है आपका? लॉजिकल रीजनिंग पर। मैंने आपको बताया इसमें बच्चा अपना तर्क करता है, चिंतन करता है, उसके बारे में मैंने आपको बताया, ठीक है, उसके ऊपर आपका आधारित रहता है। इसकी अपनी विशिष्ट भाषा और आपकी ये रहती है, चिन्ह रहती है। अभी मैंने आपको सिंबॉलिक के बारे में बताया था कि इसमें मैथमेटिक्स के अंदर क्या रहता है, हर बच्चे के अपने सिंबल्स रहते हैं, ठीक है, जोड़ घटा गुना भाग, इनके माध्यम से हम लोग बच्चों को सिखाते हैं। दूसरा पॉइंट मैंने आपको बताया, तो ये भी आपकी इसकी विशेषता है। उसके अलावा यह प्रकृति में अमूर्त है। देखो क्या है प्रकृति के अंदर, यह है आपका एब्स्ट्रैक्ट, तो नेचर के अंदर ये अमूर्त है। बताओ आप सतासी प्लस अट्ठासी <laughs> कितना हो जाएगा? तो मैंने आपसे क्या कंसेप्ट पूछा, एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट पूछा, तो आप लोग बता सकते हो इसको, ठीक है। आ, अन्य विषयों में इसका अति सीमित अनुप्रयोग है, बिल्कुल गलत। जो आपके दूसरे भी सब्जेक्ट है, मान लीजिए आप लोग साइंस उठाते हो, साइंस और मैथमेटिक्स तो दो, दो भाई भाई है आपस में, ठीक है, जुड़वा जुड़वा नहीं कह सकते बट दो भाई भाई आपके, तो दूसरे सब्जेक्ट में भी आपको मैथमेटिक्स आपको देखने को मिलता है। इसने कहा वहां पर इसका सीमित अनुप्रयोग है, जी नहीं, मैथमेटिक्स का यूज हम लोग हर सब्जेक्ट के अंदर यहां पर करते हैं। तो ये आपका नेगेटिव ऑप्शन है और नेगेटिव का आंसर आपका नेगेटिव हो जाएगा, फोर्थ आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। हाँ ठीक है, आपको क्यों गाली दे रहे सर, शर्म नहीं आ रही उन लोगों को। और देखो उनको आ, उनको बच्चों को कुछ भी कहना गलत है आ, कि उनको शर्म नहीं आ रही। असल में आ, जिनके साथ मतलब जैसे कुछ भी बुरा होता है, ठीक है, तो उसका गुस्सा निकलता ही है, तो ऐसी बात नहीं है। तो मुझे हालांकि कोई बुरा नहीं लग रहा उसके ऊपर, क्योंकि आ, टीचर का स्टूडेंट का रिलेशन वही होता है, वो बुरा मानना भी नहीं चाहिए बच्चों की किसी भी बात का, ठीक है। तो मैं कभी उसके बारे में कुछ बोल ही नहीं रहा, ठीक है, कि वो मतलब वो बच्चे अगर कुछ इस प्रकार से बोल रहे हैं ये सब चीज़ें, ठीक है, तो नाराजगी है उनकी बच्चों की, और नाराजगी को आ, सरकार अगर इस मैटर को, जो भी मैटर रहते हैं, शुरू से अगर अच्छी तरीके से लेती, शुरू से गलत नीतियां नहीं बनाती, नीति ही गलत बनाई है। 2018 के अंदर जो आपका बनाएगा जल्दबाजी में उसको बनाएगा, अरे भाई कुछ कमेटी बैठाते, रिपोर्ट बैठाते, then उसके बाद नेगेटिव पॉजिटिव पॉइंट दोनों ही लेते तो बात समझ में आती। बस एक वोट बैंक के चक्कर में इसको कर दिया गया, उसका खामियाजा भुगता बच्चों ने, जो 4-5 साल तक उन्होंने वेट करा। खुद मेरे कितने जानकार है जिनको हम लोगों ने भी अपना बीएड करवा दिया था, किसी को बीटीसी अपना करवा दिया था। अब किसी को बीएड और बीटीसी कराने के बाद पता चलता है कि उनकी डिग्री इनवैलिड है उस पेपर के लिए। अब आप लोग खुद अंदाजा लगा सकते हो, तो ठीक है। और इसके अंदर देखिए पिसे दोनों बच्चे, बीटीसी वाला बेचारा पिसा क्योंकि उसे लगता था मेरे हक के अंदर दूसरे को लाया जा रहा है, बीएड वालों को लाया गया, फिर वो भी वहां पर पीसा, तो दोनों ही पीसे इसके अंदर, और गलत नीति की वजह से पीछे। इसके अंदर सारी की सारी जो जिम्मेदार है गलत नीति जिम्मेदार है, ठीक है। मैं बच्चे की तो इसके अंदर किसी प्रकार की कोई गलती नहीं है, कोई भी बच्चे की, ठीक है। देखते अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा गणित के संबंध में सही नहीं है। अब देखो दोबारा क्वेश्चन आपसे पूछा है गणित के संबंध में सही नहीं है, उसके ऊपर हम लोग यहां पर नजर डाल लेते हैं, ठीक है। देखिए पहला दिया हुआ है कि विभिन्न गणितीय तथ्यों को प्रमाणित करने के लिए अनुभवजनीय यानी अनुभव सिद्ध साक्ष्यों पर आधारित है। देखो यहां पर बात किसकी हो रही है, एम्पिरिकल आपके एविडेंस की बात हो रही है। देखिए एम्पिरिकल एविडेंस की बात करी जाए, एम्पिरिकल एविडेंस वो एविडेंस होते हैं, वो तथ्य होते हैं जो हम लोग अपने जो सेंसरी ऑर्गन होते हैं, जैसे मान लीजिए अपना आंख का यूज करा, इसका यूज करके जो हम अपने एनवायरमेंट से चीजों को कलेक्ट करते हैं। मैथमेटिक्स के अंदर आपका जो प्रमाणिकता रहती है वो आपकी एम्पिरिकल एविडेंस पर आपकी नहीं रहती है, ठीक है। आज चीजों के बीच में संबंध बनाना है, मान लीजिए हमने कुछ देखा, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करी, मान लीजिए हमारी मदर है सब्जी खरीद रही है, तो वहां पर रिलेशन बनाया कि भाई इतने किलो का इतने पैसे लगे और इतने मतलब उसने काट कर दे दिए, तो एक संबंध बनाया जाता है चीजों के बीच में। बट यहां पर क्या हुआ है कि आपका जो प्रमाणिकता है, प्रमाणिकता प्रमाणिकता पर आपका बेस नहीं रहता आपका, ठीक है। तो ये आपका नेगेटिव है। जैसे दूसरा दिया है, यह निगमनात्मक विवेचन पर आधारित है, डिडक्टिव रीजनिंग पर आधारित है। मैंने अभी आपको बताया ऊपर जो आपका पॉइंट गया इसके ऊपर आपका आधारित है, पॉजिटिव है। यह एक सर्जनात्मक विषय क्षेत्र है और इसका सौंदर्य परक मूल्य है, बिल्कुल ठीक बात है। आपका कैसा है, क्रिएटिव आपका जो आपका सब्जेक्ट है और आपका एस्थेटिक वैल्यूज है, ये भी इसके अंदर है। एनसीएफ भी बात करता है, इसे तर्क द्वारा विधिकृत अभिपुष्ट किया जा सकता है। देखिए यहां पर बात हो रही है आपके कि इसे तर्क द्वारा रीजनिंग की बात हो रही है, इसके द्वारा इसको क्या किया जा सकता है, प्रूफ इसको किया जा सकता है, तर्क द्वारा इसको वैलिड इसको किया जा सकता है रीजनिंग को, ठीक है। तो मैं जाऊंगा यहां पर नेगेटिव के साथ जाऊंगा, क्योंकि यहां पर जो आपके एम्पेरिकल एविडेंस होते हैं वो चीजों के बीच में संबंध बनाने का काम करते हैं, ना कि किसी प्रमाणिकता को करने की बात करते हैं। तो आंसर आपका नेगेटिव, नेगेटिव का आंसर यही आंसर आपका नेगेटिव हो जाएगा। बढ़ते अब आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, इसी से जुड़ा हुआ, ठीक है। देखिए इसलिए मैंने आपको शुरुआत में सारे कंसेप्ट बताए, अब आइए आप लोगों के आंसर एक एक करके निकलेंगे। देखिए गणित में बच्चों के विवेचन और तार्किक चिंतन योग्यताओं को, ठीक है, किसकी बात हो रही है यहां पर, आपके रीजनिंग और आपके लॉजिकल थिंकिंग की बात हो रही है। दोनों आपके मैथमेटिक्स का नेचर होता है, रीजनिंग भी और आपके लॉजिकल थिंकिंग भी होता है, ठीक है। तो इसको विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक उपयुक्त है, बताओ भाई। बंद सिरे वाले प्रश्नों का यूज करना। देखिए क्लोज एंडेड क्वेश्चन की बात आ गई। क्लोज एंडेड क्वेश्चन वे क्वेश्चन होते हैं जिनका जो आंसर होता है वो कैसा रहता है, आंसर हमेशा एक ही निकलेगा, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं कि जो आपका मैथमेटिक्स होता है तो मैथमेटिक्स क्या आपका लॉजिकल नेचर का होता है, तो आप लोग क्या बताओगे, जीएस, आप लोग सभी आंसर दोगे। अगर मैं पूछूं मैथमेटिक्स आपका लॉजिकल नेचर का क्यों होता है, तो वहां पर आप लोग दोगे एक से ज्यादा आंसर दोगे, तो वहां पर आपको देखने को मिलेगी क्रिएटिविटी देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये आपका क्लोज एंडेड क्वेश्चन रहता है आपका जो अभिसारी चिंतन जिसके अंदर आपका होता है और जो आपका ओपन एंडेड क्वेश्चन रहता है, जैसे आपके सामने दिया भी होगा, ये रहा आपका ओपन एंडेड क्वेश्चन होते हैं। इसके अंदर जो भी इन क्वेश्चन का जो आंसर रहता है वो जब आपका एक से ज्यादा देखने को मिले तो आपका ओपन एंडेड क्वेश्चन होता है, ठीक है। तो जो भी आप लोगों के ओपन एंडेड क्वेश्चन होते हैं उसके अंदर आपको देखने को मिलती है रचनात्मकता, यानी कि आपका क्रिएटिविटी इसके अंदर आपको देखने को मिलती है, ठीक है। तो यहां पर पूछा हुआ है कि विवेचन और तार्किक चिंतन योग्यताओं को विकसित करने के लिए कौन सा सबसे बढ़िया रहेगा। क्लोज एंडेड क्वेश्चन तो हम लोग कभी ले ही नहीं सकते। मानक कलन विधियां, देखिए यहां पर बात हो रही है आपके दो दो चीज हो गई, एक तो स्टैंडर्ड और एक आपका एल्गोरिथम। देखिए अगर मैं बात करूं पहले कलन विधियों की बात कर लूं, जो कि आपके मैथमेटिक्स के अंदर सबसे ज्यादा पूछा जाता है, ठीक है, ऑप्शन के अंदर भी और वैसे भी आपकी। एल्गोरिथम मेथड वो मेथड होता है जिसमें हम बच्चों को समस्या का एक ही प्रकार से समस्या का समाधान करना यहां पर सिखाते हैं। क्रिएटिविटी को बेसिकली खत्म कर देता है। जैसे मैं कई बार आपको बता चुका हूं, फॉर एग्जाम्पल में अगर मैं कलन विद्या की बात कर रहा हूं, मुझे बच्चों को बताना है कि 22 प्लस चौंतीस, बताओ इसका जोड़ बताओ। अब देखा हमने बच्चों को सोल्व करने के लिए दे दिया, तो बच्चा अगर दो नंबर की संख्या को सोल्व कर रहा है तो बच्चा इधर से सोल्व करेगा, तीन दो पांच और चार दो छह, ये आंसर सही निकल गया। अगर मैं इसको दे दूं सत्ताईस प्लस अट्ठाईस, ये मैंने दे दिया। अब बच्चा फिर क्या काम करेगा, फिर इधर से इसको सोल्व करेगा। कैसे सोल्व करेगा, यहां पर दो और दो और चार और सात और आठ ग्यारह, इस प्रकार से कर देगा यहां पर, ठीक है। तो बच्चे को जो अपना चीजों सीखता है उसी के आधार पर वो चीजों को बढ़ाता है और उसी के अंदर फिर क्रिएटिविटी करता है और इसी के अंदर फिर बच्चा गलतियां करता है। तो मैंने तो आपको बताया हुआ है कि जो बच्चे की जो गलतियां होती है वो तो बड़ी महत्वपूर्ण होती है, वो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस का हिस्सा होती है। आप लोग भी गलती करते हो पढ़ने के दौरान, हम लोगों ने भी गलतियां करी है, हम भी कोई चीज सीखते हैं, कोई दुनिया में आदमी ऐसा है ही नहीं जो गलती ना करता हो। तो गलतियों को इंपॉर्टेंट मानना है और कलन विधियों का यूज नहीं करना। अगर बच्चा ये वाला जोड़ रहा है ना तो उसको जोड़ने दो। अब आप लोगों की बात अजीब लग रही होगी कि यार ऊपर वाला ठीक है, आप इसको कैसे कह रहे हो। अगर यहां पर बच्चा इसको जोड़ रहा है उसको जोड़ने दो। यहां पर बच्चे ने क्या करी, गलती तो करी ना, कोई बात नहीं, गलती करने दो, गलती को फिर टीचर सुधारेगा यहां पर। लेकिन जब पहले ही टीचर ने उसको बता दिया नहीं लेफ्ट साइड से जोड़ना है आपको और फिर उसकी तरफ इधर बढ़ते हुए जाना है आपको, ठीक, ओ सॉरी राइट साइड से जोड़ना है फिर उधर बढ़ते हुए जाना है आपको, तो बच्चे की तो क्रिएटिविटी खत्म कर दी ना इसके अंदर। जो बच्चा यहाँ पर अपनी क्रिएटिविटी लाता, जो यहाँ पर चीजों को संबंध बनाता, चीजों को जोड़ता, तोड़फोड़ करता, उसके माध्यम से बच्चा चीजें सीखता, वो तो टीचर ने गलत कर दिया। यहाँ पर टीचर ने सीधा बता दिया कि बेटा इसको इधर से जोड़ा जाता है और ऐसे ऐसे जोड़ा जाता है। तो बच्चे ने कहां से सीखा, खुद से। तो लर्निंग बाय डूइंग का कंसेप्ट कहां से आया, आया आपका, नहीं आया ना आपका। तो इसमें आएगा आपका बच्चा गलती कर रहा है करने दो, उसके बाद दो चार बार गलती जितनी भी करेगा फिर आप उसको रिमीडियल टीचिंग देकर उस समस्या का समाधान, उस कंसेप्ट को आप लोग यहां पर समझा सकते हो। इसलिए कलन विधि को इतना ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं माना जाता क्योंकि बच्चे की क्रिएटिविटी को खत्म कर देता है। ये हम लोग जैसे पढ़ते थे पुराने टाइम में, हमारे टाइम पर एक कलन विधि का यूज होता था। चलो भाई आज तुम्हें जोड़ के बारे में सिखाऊंगा, ठीक है, उसके बाद जोड़ के कुछ न्यूमेरिकल दे दिए, उसके बाद कह दिया जाओ इनको होमवर्क करके लाना, या किताब के नीचे जो आपकी एक्सरसाइज दी हुई है उसको कल घर से होमवर्क करके लेना, लेकर आना। बच्चा घर से होमवर्क करके लाता था, टीचर को जो गलत लगता था उसको काटा मार देता। आज की डेट के अंदर तो हम बच्चे के ये भी नहीं देख सकते बच्चों की कॉपी पर काठा भी मार दे। <laughs> इतना डर है आज की डेट के अंदर बच्चों का, ठीक है? तो आपका एल्गोरिथम मेथड होता है, कलन विधि होता है, ये तो आपको नहीं मानना। सूत्रों, तथ्यों और पहाड़ों को स्मरण करना, देखिए जहां भी याद करने की बात आई थी मैंने कहा था गलत कर देना, इसमें सिर्फ आपका ओपन एंडेड क्वेश्चन होगा। एक क्वेश्चन से देखिए कई सारे पॉइंट आपके निकले और आपका एल्गोरिथम मेथड, इसको ध्यान रख लेना, जो मैंने आपको बताया डेफिनेटली आपको देखने को मिल जाता है आपके मैथमेटिक्स की पेडागोजी के अंदर, ठीक है। आंसर आपका फोर सही हो जाएगा, ओपन एंडेड क्वेश्चन हो जाएंगे जिसमें बच्चा एक से ज्यादा क्वेश्चन के आंसर यहां पर देगा, ठीक। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, इसके बारे में हम लोग यहां पर नजर डाल लेते हैं, ठीक है। हाँ ठीक है भाई। आ, सर कल एसएसटी की मैराथन करा दीजिए। आ, कल मैं आपकी मैथ्स मैराथन वो करा दूं न्यूमेरिकल वाली, फिर एसएसटी की मैराथन इसके बाद मैं आपकी करा दूंगा, ठीक है। तो एसएसटी की मैं करा दूंगा, उसके अंदर जितनी आपकी पेडागोजी होती है उसको मैं लगभग कंप्लीट करा दूंगा। उसके अलावा मुझे नहीं लगता आपको एसएसटी के लिए, सोशल साइंस के लिए पेडागोजी को करने की यहाँ पर जरूरत पड़ेगी, ठीक है। क्योंकि यार उसका कंटेंट इतना होता है ना, कंटेंट के लिए कम से कम मान के चलिए पंद्रह सोलह घंटे उसके अंदर चाहिए, तब भी जाकर कंटेंट नहीं, कंटेंट नहीं पड़ता। पिछली बार मैंने चार घंटे की मैराथन दी थी, बट उसके अंदर सिर्फ ज्योग्राफी हो पाई थी, ठीक है। तो और जो चीज सच है वो सच है, झूठ नहीं बोल सकता कि भाई मेरी चार घंटे की मैराथन देख लो सारी एसएसटी इसमें से आ जाएगी। बाकी में मैं जिम्मेदारी लेता हूँ कि भाई सीडीपी में जैसे मैंने आपको कराई, में ईवीएस कराई, लैंग्वेज कराई, हिंदी कराई, ठीक है, इसके अंदर मैं जिम्मेदारी लेता हूँ। लेकिन सोशल साइंस के अंदर इतने कम टाइम में जिम्मेदारी नहीं बनती, ठीक है, झूठ बोलना हो जाएगा फिर आपका। निम्नलिखित में से कौन सा गणितीय सत्यों को स्थापित करने के लिए अधिकतर उपयोगी होता है? गणितीय सत्य है, ठीक है, जो मैथमेटिक्स के जो आपके सच होते हैं उनको स्थापित करने के लिए कौन सा अधिकतम उपयोग होता है, जरा उसके बारे में आपको आंसर देना है और क्या आंसर आप लोग इसके साथ जा रहे हो, ठीक है। चलिए एक एक करके हम लोग बात करते हैं। देखिए पहले हम बात करते हैं प्रयोग की। तो एक्सपेरिमेंट के अंदर यहां पर अगर इसके गणित के सत्य को स्थापित करना है तो प्रयोग को एक बार हम लोग इसके अंदर नहीं ले सकते, आ, सत्यापन को, वेरिफिकेशन को नहीं ले सकते, लॉजिकल रीजनिंग को ले सकते हैं, ठीक है। एक्सपेरिमेंट और वेरिफिकेशन को अगर छोटा एस्पेक्ट हो, छोटे कंसेप्ट बताना, छोटी चीजें समझानी है तो एक बार को हम उसको ले सकते हैं। लेकिन अगर व्यापक क्षेत्र में देखा जाए तो हमको इनसे थोड़ा बचना चाहिए। लॉजिकल रीजनिंग को हमको उसको लेना चाहिए। किसको? लॉजिकल रीजनिंग को लेना चाहिए। अभिग्रहितों को लेना चाहिए। अभिग्रहित क्या होता है अभी मैं आपको बताऊंगा, एक्सियम क्या होता है, कंजेक्चर क्या होते हैं, थ्योरम क्या होते हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। बट आप लोग समझिए जो आपके अभिग्रहित होते हैं, ये मैथ्स के अंदर सबसे बड़ा विवाद इनका अंदर देखने को मिलता है। देखो मैथमेटिक्स के अंदर कोई भी चीज आप सोल्व कर रहे हो तो उसको यहां पर प्रूफ करने की आपकी जरूरत पड़ती है और प्रूफ के बाद ही वो चीज यहां पर सोल्व होती है। बट जो आपके अभिग्रहित होते हैं ये वो रहते हैं जिनको सच मान लिया जाता है। <laughs> इनको अपने आप ही सच मान लो। अगर मैं आपसे कहूं कि पांच प्लस आठ तो कितने होंगे, तो पांच प्लस आठ हो जाएंगे आपके आ, ये हो जाएंगे दस हो जाएंगे, तो ये सच है। अब कहोगे सर क्यों पागल बना रहे हो, सच है भाई। <laughs> अभिग्रहित के अंदर इनको मान लिया जाता है बिना किसी प्रूफ के, इनके अंदर प्रूफ की जरूरत नहीं होती। अभी आपके कंसेप्ट भी आने वाला है जब मैं एक एक करके आपको बताऊंगा। तो इसको मान लो आठ प्लस पांच कितना होता है, बट किसी को वीडियो मत दिखाना, कहेंगे देख टीचर बेवकूफ बना रहा है। तो इनको बिना प्रूफ के मान लिया जाता है। अरे यार सचिन सर ने कही है, हमसे ज्यादा तो इनको पता ही है, चलो आठ प्लस पांच दस ही होते हैं, ठीक है। तो आपने मान लिया। अभी आपका गणितीय तथ्यों को स्थापित करने के लिए उपयोगी इसको ले सकते हैं, क्योंकि इसमें सभी चीजों को मान लिया जाता है। मैथमेटिक्स के अंदर जो सबसे बड़ा विवाद रहता है वो आपका अभिग्रहित के ऊपर रहता है, एक्सियम के ऊपर आपका देखने को मिलता है, ठीक है। आ तो सी और डी के साथ हम लोग यहां पर जा सकते हैं, ठीक। चलिए बढ़ते अब आपके सामने एक और क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है, इसके बारे में हम लोग नजर डालते हैं, ठीक है। हाँ अच्छा चलो ठीक है, मैं साइंस का देखता हूँ जो आपकी साइंस की पेडागोजी है, ठीक है। थोड़ा सा टाइम मिल जाए क्योंकि दो दिन से तो वैसी तबीयत ऐसी हो रखी है, ठीक है। तो मुझे टाइम मिला तो मैं जरूर आपके लिए भी कराऊंगा, ठीक है। क्योंकि सर इतना भारीपन हो रखा है कि दिन से मैराथन क्लास ले लेके ले लेके, ठीक, तो, तो कल तो हिम्मत भी नहीं हुई मैराथन क्लास लेने की, ठीक है। तो मैं आ, देखूंगा साइंस वाले बच्चों के लिए भी। क्वेश्चन के ऊपर नजर डालते हैं सामने स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बच्चों की दिक स्थान संबंधी समझ, लगा लो भाई इसके ऊपर भी आपका बड़ा महत्वपूर्ण आपका स्पेशल अंडरस्टैंडिंग, जिसकी बात मैंने आपको किसके अंदर बताई थी, एनसीएफ 2005 का जब मैंने आपको बताया था तब मैंने आपको बताई थी स्पेशल अंडरस्टैंडिंग। स्पेशल अंडरस्टैंडिंग कौन सी होती है, जिसमें बच्चा अमूर्त तथ्यों के आधार पर अपना कंसेप्ट निकालता है, ठीक है, अमूर्त तथ्यों के आधार पर कुछ रिजल्ट निकालता है, कुछ चीजें सीखता है। जैसा आपने पढ़ा था हावर्ड गार्डनर की मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी, बहुबुद्धि सिद्धांत, जिसके अंदर आपके हावर्ड गार्डनर ने एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग आपकी आठ प्रकार की बुद्धि बताई हुई है। उसमें एक बुद्धि थी आपकी स्पेशल इंटेलिजेंस थी, जहां पर जो व्यक्ति होता है, जैसे मैंने आपको बताया था, जो ठेकेदार होता है, आर्किटेक्चर होता है, तो खाली प्लॉट को देखकर नक्शा निकाल लेता है दिमाग में कि यहाँ ये बनाऊंगा, यहाँ ये बनाऊंगा, ये बनाऊंगा, तो आपकी स्पेशल इंटेलिजेंस थी। ठीक उसी प्रकार से इसी प्रकार की जो आपकी समझ होती है स्पेशल वाली, जहां पर बच्चों को अमूर्त तथ्यों के माध्यम से उसको सिखाया जाए। मैं अब बच्चों को बार बार ये थोड़ी सिखाऊंगा कि दो प्लस आठ कितने होते हैं या पंद्रह प्लस सत्ताईस कितने होते कितने होते हैं। मैं सीधा पूछूंगा बच्चे से कि बेटा बताओ दो प्लस आठ कितने होते हैं, तो मैं बच्चों को अब ना तो मूर्त चीज दिखाऊंगा कि बेटा दो ये उंगली है और इधर से आठ उंगली दिखाऊंगा, तो यहां पर कैसा हो जाएगा, अमूर्त तथ्यों के आधार पर बच्चा रिजल्ट निकाल रहा है, चीजों को सीख रहा है। इसी चीजों को हमको ज्यादा बढ़ाना है उस बच्चों की, क्योंकि कैसा नेचर होता है मैथमेटिक्स का ऊपर बताया, अमूर्त नेचर होता है, एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट की ओर आपका जाता है। तो ये होती है आपकी स्पेशल अंडरस्टैंडिंग होती है, और जिसको बढ़ावा आपको ज्यादा से ज्यादा देना है, जिसको ज्यादा से ज्यादा आपको बढ़ाना है, ठीक है। I hope आप लोग इसके बारे में समझोगे। अब इसके ऊपर आपको बताना है इसके संदर्भ में कौन सा न्यूनतम उपयुक्त है, जो सबसे कम उपयुक्त है वो आपको बताना है। पहला, प्राथमिक स्कूल के बच्चे तार्किक संक्रामक निष्कर्ष नहीं निकाल सकते। देखिए यह जो आपका ट्रांजिटिव इन्फेरेंस की बात हो रही है इसको नहीं निकाल सकते, या आपके जो संक्रामक की बात हो रही है, संक्रामकता की बात हो रही है, जिसमें बच्चा उन चीजों के कंसेप्ट के बीच में रिलेशन बनाता है, संबंध बनाता है, तो इसको नहीं निकाल सकते। गलत, निकाल सकते, छोटा बड़ा यहाँ पर निकाल सकते हैं, बच्चा बता देगा कि कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है, फिर अपना यहाँ पर सिंबल्स की हेल्प से इसको बता सकता है। तो पहला इसने गलत बताया, नेगेटिव बताया, ठीक है।
प्राथमिक स्कूल के बच्चे आकृतियों की अवधारणाओं यानी जो आपकी शेप्स रहती है उनके कंसेप्ट को वास्तविक जीवन की परिस्थितियों में विस्तृत कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि मैथमेटिक्स के अंदर हमें बच्चों को जो चीजें पढ़ानी है उनके वास्तविक जीवन से कनेक्ट करके पढ़ानी होती है, कर सकते हैं भाई उसको, ठीक है। बच्चे अपने शुरुआती स्कूल वर्षों में माप के तर्क को समझ सकते हैं, बिल्कुल समझ सकते हैं, मेजरमेंट के तर्क को समझ सकते हैं। आपके सिलेबस में दिया हुआ है ना आपका मेजरमेंट का एक जो आपका चैप्टर दिया है, अभी न्यूमेरिकल की जब मैराथन क्लास आएगी तब मैं उसके अंदर आपको बता दूंगा, जिसमें किलोमीटर को, मीटर को, लीटर को आपस में चेंज करने की बात होती है। तो ये आपके सिलेबस में दिया हुआ है, तो इस तर्क को समझ सकते हैं, बिल्कुल समझ सकते हैं शुरुआती स्कूल के वर्षों में। बच्चों का दिक स्थान संबंधी पूर्व विद्यालय यानी जो प्री स्कूल ज्ञान होता है उससे संबंधात्मक होता है, बिल्कुल होता है यहाँ पर आपका, ठीक है। जो स्पेशल अंडरस्टैंडिंग होती है उनका जो प्री स्कूल होता है, जिसको आप लोग आजकल बाल वाटिका या आंगनवाड़ी के नाम से जिसको आप लोग जानते हो, एलकेजी यूकेजी जानते हो, ठीक है। तो लोअर किंडरगार्टन, अपर किंडरगार्टन जो आपका एलकेजी यूकेजी वाला है, ठीक है, तो उससे संबंधित होता है, बिल्कुल होता है। तो ये सभी आपके पॉजिटिव है, नेगेटिव आपका ये है, तो सबसे न्यूनतम उपयुक्त आपका पहले ही आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। एक और बढ़ते हैं आपके क्वेश्चन की ओर, फिर हम लोग एक दो क्वेश्चन बचे, फिर हम लोग अगले टॉपिक की ओर यहाँ पर बढ़ेंगे, क्योंकि मैथमेटिक्स के नेचर से संबंधित, इसकी विशेषताओं से संबंधित आपके एग्जाम में दो तीन क्वेश्चन टकरा जाते हैं, ठीक है। इसका आंसर जरा अब आप लोगों को देना है, देखिए आप लोग इसके साथ किस आंसर को लगाओगे, ठीक है। चलिए उसके बारे में नजर डाल लेते हैं, ठीक है। हाँ ठीक है भाई, देखिए यहां पर दो कथन दिए, दो स्टेटमेंट दिए आपको, और एक कथन ए है और दूसरा कारण आर है। यहां पर यहां पर अभिकथन यानी कि अजर्शन दिया हुआ है। कई विद्यार्थी गणित में भय और असफलता के बोध का अनुभव करते हैं। मैंने आपको शुरुआत में बताया मैथमेटिक्स के अंदर जो आपकी प्रॉब्लम बताई, अभी ऊपर कंसेप्ट समझ समझाया। पहली प्रॉब्लम क्या होती है, मैथमेटिक्स के प्रति बच्चों का डर। तो ये जो आपका डर रहता है, असफलता रहती है, ये इसके बोध का अनुभव कराती है, बिल्कुल हर बच्चे को कराती है। आप में से बहुत से बच्चे डरते होंगे, ठीक है, कि यार मैथमेटिक्स है, हमें नहीं आएगा, हम नहीं सीख पाएंगे, ठीक है। तो यहां पर अर्जर्शन तो आपको दे दिया, ठीक दे दिया। अब यहां पर दिया हुआ है, आ, कारण दिया हुआ है यहां पर कि जेंडर विभिन्नता है, यानी जो आपके जेंडर डिफरेंसेस होते हैं, जेंडर डिफरेंसेस मतलब मेल हो गए फीमेल हो गए, उनके बीच में यहां पर डिफरेंसेस की बात हो रही है। गणित में भय के लिए उत्तरदायी है। इसका कहने का मतलब है, जो मैंने बात शुरू में कही कि भाई मुझे कोई जेंडर स्टीरियोटाइप से मत समझना, कि अगर यहां पर कह दी कि कोई लड़की मैथ्स नहीं सीख सकती, क्या ऐसा पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है। आज की डेट में सीबीएसई के रिजल्ट उठा लो, स्टेट गवर्नमेंट के रिजल्ट उठा लो, सबसे जो टॉपर मिलेगी वो लड़कियां मिलेगी, ठीक है। तो ऐसा तो कह नहीं सकते, तो यार ये तो आपका गलत है, इसके संदर्भ में नहीं है। तो आपका ए इसके अंदर ये आपका कथन है, बट इसका सही कारण नहीं है इसका, ठीक है। तो आप लोग थर्ड के साथ यहां पर जा सकते हो, जो कि आप लोग यहां पर जा भी रहे हो, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके सामने अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, फिर उसके बाद हमारा टॉपिक आ जाएगा नेक्स्ट वाला। ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट जो इससे जुड़ा हुआ है, ठीक है। चलिए नजर डालते हैं, ठीक।
हाँ सर जी मैं बहुत परेशान हूँ CTET के एग्जाम को लेकर, सर मैं बीमार हूँ। कोमल, आ, कोमल देखिए आराम करिए थोड़ा सा, ठीक है, तो मेडिसिन ले लीजिए, अभी एग्जाम में टाइम है, आ, भगवान ने चाहिए तो आप जल्दी ठीक हो जाओगे, तो ज़्यादा मतलब पैनिक मत लीजिए इसको, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं, जो आपके सामने स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन है उसके बारे में नजर डाल लेते हैं। देखिए क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से आकलन की कौन सी विधि अधिगमकर्ताओं के बीच गणित में भय और चिंता को कम करने में सहायता करती है। ये तो आप लोगों से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। अगर किसी को मैथमेटिक्स के अंदर डर लगता है, भय लगता है, तो कौन सा मेथड आपके लिए सबसे बढ़िया रह जाएगा? प्रोजेक्ट मेथड, बिल्कुल ठीक बात है। प्रोजेक्ट मेथड कौन सा मेथड होता है? जो आपका चाइल्ड सेंटर्ड मेथड होता है। क्या होता है? चाइल्ड सेंटर्ड आपका मेथड होता है, बाल केंद्रित विधि होती है। तो ये तो आपका वैसे ही ठीक हो जाएगा। ये सभी मेथड मैं आपको बता चुका हूँ सीडीपी वाली मैराथन क्लास के अंदर। कोऑपरेटिव लर्निंग बिल्कुल से हो जाएगा, चाहे कोलेबरेटिव लर्निंग हो चाहे कोऑपरेटिव लर्निंग हो, जिसमें बच्चा अपना इसमें क्या काम करता है, आपस में सहयोगात्मक तरीके से दोस्त यार आपस में सीखते हैं, टीचर बच्चे आपस में इंटरेक्ट करके सीखते हैं, तो ये तरीका हो जाएगा। पेपर पेंसिल टेस्ट को मैंने कहा था जहां भी दिख जाए तो पेपर पेंसिल टेस्ट को अपने पेन से काटा मार देना एग्जाम के अंदर, ठीक है, बाकी सब मैं देख लूंगा, ठीक है। उसके अलावा समेटिव असेसमेंट, समेटिव असेसमेंट भी नहीं होगा आपका। अब आपका क्या चल रहा है, आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट सबसे ज्यादा इसको बढ़ावा देने की बात आपके करी जा रही है, ना कि समेटिव असेसमेंट की। ये सब मैं आपको सीडीपी के अंदर बता चुका हूं। फॉर्मेटिव असेसमेंट वो असेसमेंट जो आपका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के दौरान होता है, समेटिव असेसमेंट जब आपका टीचिंग लर्निंग प्रोसेस खत्म हो जाता है, तो इसको ज्यादा बढ़ावा देने की बात होती है, ना कि समेटिव की। तो कौन सा मेथड सबसे बढ़िया रहेगा? आपके प्रोजेक्ट और आपका कोऑपरेटिव लर्निंग बढ़िया रहेगा। तो आपका क्या हो जाएगा, ए और बी आंसर आपका सी हो जाएगा। कौन सा ए बी कहां पर है भाई आपका? फोर्थ आंसर आपका सी हो जाएगा। आप लोग किसके साथ जा रहे हो यहाँ पर? आप लोग जा रहे हो फोर्थ के साथ जा रहे हो, ठीक है, बिल्कुल ठीक है भाई आपका। चलिए अब बढ़ते हैं। अच्छा एक क्वेश्चन और है, उसके बाद भाई ये लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद अगला टॉपिक आएगा। देखो पहले वाले से आप लोगों ने देखे कितने आपके कंसेप्ट बने, मैथमेटिक्स का नेचर देखा, मैथमेटिक्स के अंदर आपके विजन देखे, उसके अंदर आपकी प्रॉब्लम देखी, प्रॉब्लम के आपने मेथड्स इसके अंदर देखे। तो आ, मेरे ख्याल से एग्जाम में दो तीन क्वेश्चन यहां से बनते हैं जो मैंने आपको इसकी प्रकृति के बारे में ये चीज बताई, ठीक है। एक क्वेश्चन देखे फिर हम लोग आने वाले नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। आगे, आगे देखिए, यहां पर कथन दिया हुआ है, एक स्टेटमेंट दिया है कि बच्चों को गणित के सांस्कृतिक और ऐतिहासिक महत्व के साथ जुड़ने के अवसरों को उनकी गणित के प्रति रुचि एवं सकारात्मक मनोवृत्ति निर्माण के लिए संभाव्य रूप में देखा जा सकता है। तो ये यहां पर जो स्टेटमेंट दिया है, ये जो कथन दिया है, क्या ये सही है गलत है? पहले तो मुझे बता दो कि क्या ये सही है दो ऑप्शन में, या ये सही नहीं है। पहले तो सिंपल इतनी बता दो कि गणित के सांस्कृतिक और ऐतिहासिक महत्व के जुड़ने के अवसर को उनकी इंटरेस्ट और सकारात्मक मनोवृत्ति निर्माण के लिए संभाव्य रूप में यहां पर देखा जा सकता है। बताओ क्या इसके बारे में यहां पर ठीक है, सही है नहीं है, इतना ही बता दो बस, उसके बाद मैं देख लूंगा, ठीक है। सही है, बिल्कुल ठीक बात है, ये क्या आपका सही है, ठीक है। देखो पॉजिटिव है, इंटरेस्ट नहीं लोगे तो कैसे सीख पाओगे, मैथमेटिक्स के हिस्ट्री के बारे में कैसे समझ पाओगे, क्या क्या नए नए विजन, क्या क्या नए नए प्लान मैथमेटिक्स के संबंध में आ रहे हैं, ठीक है। तो आपका बिल्कुल ठीक है। तो सही नहीं वाले अपना आंसर गलत कर लेना। अब सही है में भी देखना है कि कौन सा सही है। अब जरा इसके ऊपर नजर डालते हैं कौन सा सही है। बीबी के साथ आप जा रहे हो, ठीक है, किसकी बीबी के साथ, सेकंड वाले की बीबी के।
कि सही है और प्राथमिक स्कूल के बच्चों में गणित के प्रति रुचि को प्रोत्साहित करने के लिए इस तरीके के अवसर प्रदान करने की जरूरत है। बिल्कुल ठीक बात है, जब यहाँ पर पॉजिटिव संबंध बना रहा है ना तो इसमें बच्चे का जो भी इंटरेस्ट रहता है, जैसा आपका जो इंटरेस्ट रहता है, रुचि रहती है, तो उसको इंकरेज करना चाहिए टीचर को और इस तरीके के अवसर उसको प्रदान करने चाहिए, ठीक है। तो आंसर आप लोगों ने बीबी यहां पर सही दिया, ठीक है, तो बीबी आंसर ठीक हो जाएगा यहाँ पर। चलिए बढ़ते अब आपके आ, कुछ मैथमेटिशियन के बारे में बात कर लेते हैं। आपके एग्जाम में एक तो जरूर आता है, दो भी आपके एग्जाम में आ जाएंगे मैथमेटिक्स के जो आपके मैथमेटिशियन होते हैं उनसे संबंधित, ठीक है, उनके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करते हैं। जैसे आपका वैन हिले आ जाते हैं, जॉर्ज पोली आ जाते हैं, जोल्टन डीन्स आ जाते हैं, आप पियाजे से भी संबंधित क्वेश्चन आ जाता है, उनके बारे में क्या करके बात करते हैं। अब हमारा दूसरा यहाँ पर टॉपिक शुरू हो गया, मैथमेटिशियन का टॉपिक यहाँ पर शुरू हो गया, पहला हमारा खत्म है, ठीक है। अब देखिए हम बात करते हैं वैन हिले के बारे में, यहाँ पर बात कर लेते हैं, ठीक है। तो वैन हिले के बारे में यहां से शुरुआत करते हैं, इसके ऊपर नजर डालते हैं, ठीक है। हाँ ठीक है भाई, जो आज टीचर को गाली दे रहे हो और भविष्य में अगर वह टीचर बन जाते हैं तो तुम्हारे स्टूडेंट तुम्हें गाली देंगे तो आपको कैसा फील करेगा? <laughs> एसपी रावत पूछ रहे हैं। कोई बात नहीं भाई, आ, उनको करने दो बच्चों को, मतलब ऐसे ज़्यादा नहीं है, ऐसे आ, कुछ बच्चे हैं जिनको शायद आ, पता नहीं है, मतलब या कुछ बच्चे जैसे फैसला आया उससे नाराज हो गए तो टीचर के ऊपर गाल निकाले वो, ठीक है। तो मैं मुझे बता, मुझे जीरो परसेंट बुरा नहीं लगता, क्योंकि अगर किस प्रकार का कोई बच्चा कहता है या नाराजगी जताता है, आ, मैं तो बार बार यही कह रहा हूँ कि गलत नीतियों की वजह से ये सब इतना कुछ हुआ है। बच्चों को इसमें कुछ भी कहना गलत है, ठीक है, कि बच्चा अगर मान लीजिए मुझे कुछ कह रहा है या मेरे खिलाफ कुछ लिख रहा है, कुछ भी कर रहा है, तो मुझे बच्चे की गलती उसके अंदर नहीं लगता। अगर गलती करती मुझे कौन सा डर है, मैं खुल के बोल देता, मतलब तुम्हारी हिम्मत कैसे, तुम कैसे बोल रहे हो भाई ऐसे, मुझे मेरी क्या गलती इसके अंदर। बट बच्चों की गलती नहीं है ना इस टाइम पर, ठीक है। तो गलतियां है नीति बनाने वालों की वजह से, नीति गलत नीतियों की वजह से सब कुछ मतलब ये चीज हुई है, ठीक है। बाकी बीटीसी वाले और बीएड वाले बेचारे दोनों इसके अंदर मतलब अपने परेशान है काफी टाइम से। बढ़ते अब आपके वैन हिले के बारे में बात करते हैं, मैथमेटिशियन। वैन हिले ऐसे यार मतलब आपके एग्जाम में जरूर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो इनके ऊपर नजर डाल लेना, क्योंकि मैथमेटिक्स के अंदर जो आपके सबसे महत्वपूर्ण हुई है वो आपके वैन हिले हुए। अब इनके बारे में देखते हैं। अब देखिए इन्होंने दिया आपका ज्योमेट्रिकल थिंकिंग का आपका कंसेप्ट दिया, ज्योमेट्रिकल थिंकिंग का इन्होंने आपकी थ्योरी यानी कि सिद्धांत दिया। ज्योमेट्रिकल थिंकिंग यानी कि आपका ज्यामितीय चिंतन। अब इन्होंने बताया कि जो बच्चा होता है ना वो ज्योमेट्री को किस प्रकार से सीखता है। जैसा आप लोग बच्चे रहे होंगे, मैं भी बच्चा रहा हूं, ठीक है। तो हम लोगों ने ज्योमेट्री को किस प्रकार से सीखा, एकदम तो सीख नहीं गए ज्योमेट्री के बारे में कि सीधा ही सीख गए कि आपका एरिया का पेरीमीटर होता है, स्क्वायर का पेरीमीटर होता है, ऐसे थोड़ी सीखे ना। सबसे पहले तो हमें यह पता चला ना एरिया क्या होता है या एरिया की शेप्स क्या होती है, उसके बारे में पता चला। तो यही बात आपके वैन हिले ने बताई कि जो बच्चा होता है ना, जो बच्चा होता है वो ज्योमेट्री को किस प्रकार से सीखता है, कैसे सीखता है, वो ज्योमेट्री को किस प्रकार से सीखता है, कैसे लेवल बाय लेवल सीखता है, स्टेप बाय स्टेप ज्योमेट्री को सीखता है।
उसी के लिए उन्होंने अपनी एक थ्योरी दी, एक सिद्धांत दिया जिसका नाम था आपका ज्योमेट्रिकल थिंकिंग का आपका यहाँ पर थ्योरी देखने को मिली कि जो बच्चा step by step theory geometry को सीखता है, जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है, प्राइमरी से अगली क्लास में भी जाता है, तो बच्चा ज्योमेट्री को कैसे सीखता है, ठीक है। अब देखिए उसके लिए इन्होंने जो थ्योरी दी उसके लिए मैं कुछ आपके सामने स्क्रीन पर पिक्चर्स है, इनके माध्यम से आपको समझा देता हूं। हालांकि ये सभी मैं पहले भी डिस्कशन कर चुका हूं। देखिए मैराथन क्लास से पहले भी मैंने आपके लिए ये सभी टॉपिक वाइज चीजें करा रखी है, प्रीवियस के क्वेश्चन भी आपको प्रैक्टिस करा रखे हैं, तो मतलब मैंने अपनी मेहनत के अंदर कोई कमी नहीं छोड़ी हुई, जो बच्चा मुझसे पहले से पढ़ता आ रहा है, ठीक है। देखिए अब बात करते हैं, इन्होंने दिए आपके अलग अलग प्रकार के लेवल दिए, ठीक है, लेवल जीरो, लेवल वन, टू, थ्री, फोर, मतलब इस प्रकार से इन्होंने यहाँ पे लेवल दिए। अब इन्होंने बताया कि देखो बच्चा ज्योमेट्री को किस प्रकार से सीखता है। पहला उन्होंने दिया आपका लेवल जीरो दिया, जिसका नाम था आपका विजुअलाइजेशन, या जिसको कहा जाता है आपका चाक्षुषीकरण जिसको कहा जाता है। ये थोड़ा स्क्रीन पर अगर आपको कम दिखे तो कोई बात नहीं, काम चला लेना, आ, मैं समझाता जा रहा हूं आपको। सबसे पहला आपका लेवल है विजुअलाइजेशन, जिसमें बच्चा क्या काम करता है, विजुअल का क्या मतलब होता है, देखना। इसमें बच्चा चीजों को देखकर उनकी समझ बनाता है। जैसे मान लीजिए बच्चे ने यहां पर कोई भी चीज देखी, मान लीजिए बच्चे ने यहां पर यहां पर उसको बिस्किट दिखाया, तो बिस्किट दिखाने के बाद उसने बिस्किट की शेप देखी, अरे ये तो रेक्टेंगल जैसी लग रही है, आपकी बिस्किट की शेप है, ठीक है। मान लीजिए आपके CTET के एग्जाम में समोसा बहुत पूछा जाता है कि आपको ये एक शेप यहां पर दिखा दी और बच्चों से पूछा गया कि ये किसकी शेप बननी है, बच्चा कहेगा तो समोसे की बननी है, ट्रायंगल आपकी शेप में बननी है। तो बच्चा यहां पर जिस भी चीज को, जिस भी ज्योमेट्रिकल चीज को सीखता है वो देखकर सीखता है, विजुअल करके सीखता है, यानी इसको कहा जाता है विजुअलाइजेशन, यानी कि चाक्षुषीकरण, जो बच्चा शेप्स के बारे में यहां पर जानना शुरू करता है देखकर, ठीक है, कैसे देखकर। उसके बाद आता है आपका अगला लेवल, आपका एनालिसिस लेवल। अब यहां पर बच्चा क्या काम करता है, यहां पर जो शेप्स होती है, चाहे रेक्टेंगल हो, स्क्वायर हो, ट्रायंगल हो, जितनी भी आपकी ये शेप्स होती है उनके बीच में एनालिसिस करता है। एनालिसिस कैसे करता है, उनके यहां पर विशेषताओं के बीच में एनालिसिस करता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहां पर आपका ये रेक्टेंगल बना दिया और यहां पर आपका एक स्क्वायर बना दिया, तो इनकी विशेषताओं के आधार पर, इनकी प्रॉपर्टीज के आधार पर बच्चा क्या काम करता है, एनालिसिस करता है। अरे यार इसके आमने सामने की साइड इक्वल होती है और भाई इसकी सभी साइड इक्वल होती है, ठीक है, तो ये आपका रेक्टेंगल है, ये आपका स्क्वायर है, ठीक है, ये आपका एनालिसिस लेवल हो गया। अगला है आपका इनफॉर्मल डिडक्शन, ठीक है, जिसको आप लोग रिलेशनशिप के नाम से भी जानते हैं। सीबीएसई वाले रिलेशनशिप को ज्यादा लिखते हैं, पता नहीं उससे क्या इनको लगा हुआ है, ठीक है। तो यहां पर बच्चा क्या काम करता है, इन शेप्स के बीच में यहां पर रिलेशन बनाना स्टार्ट कर देता है, ठीक है, कि मान लीजिए यार स्क्वायर से रेक्टेंगल बन सकता है या रेक्टेंगल से स्क्वायर बन सकता है। अभी इस प्रकार के क्वेश्चन भी आएंगे जो आपके एग्जाम में सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। तो बच्चा क्या काम करता है, बच्चों के उनके बीच में शेप्स के बीच में रिलेशन बनाना यहां पर स्टार्ट शुरू कर देता है, ठीक है। उसके <coughs> उसके बाद आ जाता है आपका डिडक्शन लेवल आ जाता है। देखिए सबसे पहली बात आपके प्राइमरी लेवल के लिए तो आपके ये तीन ही लेवल होते हैं सबसे महत्वपूर्ण, ठीक है। प्राइमरी लेवल पर सबसे महत्वपूर्ण आपके ये तीन ही लेवल देखने को मिलते हैं। ये आपके बाकी के जो दोनों लेवल है ये आपके प्राइमरी क्लास के बाद होते हैं, ठीक है, वरना आपके इनफॉर्मल यानी रिलेशनशिप आपको देखने को मिलते हैं। इसके बाद आपका डिडक्शन हो गया, रिगर हो गया आपका, ठीक है, जिसको आप लोग एक्सोमेटिक के नाम से इसको जाना जाता है। सीबीएसई वाले भी पता नहीं भाई अलग अलग नाम लिखते हैं, एक्सोमेटिक के नाम से जिसको जाना जाता है, मतलब जब बच्चा यहाँ पर अपने आप ही खुद से कंसेप्ट बनाने की और चीजें शुरू करता है, खुद से तर्क वितर्क खुद से करना शुरू कर जाता है, तो आपका लास्ट वाला होता है, ठीक है। वरना प्राइमरी के लिए तीन महत्वपूर्ण है, उसके बाद आपके वो अपर प्राइमरी के लिए हो जाते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए कैसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में यहाँ पर पूछा गया है, उसके ऊपर नजर डालते हैं। जैसे ये क्वेश्चन आपका वैन हिले से संबंधित पूछा गया, I hope आप लोग इसका आंसर दोगे। तो चलिए इसके बारे में नजर डाल लेते हैं क्या ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। अच्छा ठीक है भाई, ये मैसेज भेजा है आ, कमसिन बी, आ, नाम आपका पूरा क्लियर नहीं हुआ मुझे, ठीक है, इन्होंने आ, कोई सुपर चैट भेजी है, ठीक है। चलिए इसके ऊपर यहाँ पर नजर डाल लेते हैं, ठीक है। देखिए एक काम और क्या करो यार, प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग जो है सुपर चैट में पैसे भेज दो, कोई सौ रुपये भेजता है, पाँच सौ भेजता है, कोई कुछ भेजता है, आ, तो मतलब मुझे मत भेजा करो, क्योंकि मैं ऐसे ही बताऊं, मुझे आ, बच्चों से पैसे लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है, कि मैं बच्चों से आप लोग जो सुपर चैट में भेजते हो सौ रुपये पाँच सौ रुपये, क्योंकि बच्चा खुश होता है कि मतलब सर हमारे लिए कंटेंट करा रहे हैं, फ्री में इतनी चीजें करा रहे हैं और साथ में इतना सपोर्ट भी दे रहे हैं। बट अभी आप लोगों से पैसे लेते हो अच्छे नहीं लगते। एक बार जब आपकी जॉब लग जाएगी उसके बाद आपसे पार्टी लेंगे, ठीक है, नहीं लेंगे तो दो चार गाली भी बकेंगे उस टाइम पर, बट अभी बच्चों से लेना ठीक नहीं लगता। तो जितने भी लोग मेरी वीडियो देखते हैं तो प्लीज मुझे सुपर चैट ना भेजा करें, मुझे सुपर चैट में पैसे मत भेजा करें, क्योंकि मुझे अभी जरूरत नहीं है। आ, अभी पैसों की सबसे ज्यादा स्टूडेंट लाइफ को आपको जरूरत है, ठीक है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आई, I hope आप लोग इसको मानोगे और मुझे सुपर चैट में पैसे नहीं दिया करोगे, ठीक है। देखिए अब बात कर लेते हैं, वरना कहीं और दे दिया करो, किसी गरीब को दे दिया करो, जानवरों को कुछ खाना खिला दिया करो, वो सबसे बढ़िया रहेगा बजाय मुझे सुपर चैट में पैसे भेजने के, ठीक है। चलिए क्वेश्चन के ऊपर नजर डालते हैं। शिक्षक एक बच्चे को चतुर्भुज बनाने और फिर उसे समांतर चतुर्भुज में, यानी कि फिर उसको एक पैरेललोग्राम में, ठीक है, किसमें, एक पैरेललोग्राम में परिवर्तित करने के लिए कहता है। बच्चा यह कर देता है, अच्छा बच्चे ने कर भी दिया, तो बच्चा वैन हिले के ज्यामितीय चिंतन सिद्धांत के अनुसार किस लेवल पर है? तो उसने क्या काम करा, यहां पर दिया उसको एक चतुर्भुज बनाने के लिए कहा और उसको कहा कि भाई इसको पैरेललोग्राम में कन्वर्ट कर दो, बच्चे ने कर भी दिया। तो ये कौन सा लेवल हो जाएगा, एक्सियोमेटिक हो जाएगा, विजुअलाइजेशन हो जाएगा, एनालिसिस हो जाएगा, फॉर्मल डिडक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये बात मैंने अभी आपको बताई थी कौन सा लेवल हो जाएगा आपका, इसके अंदर आपको बताई थी सारी चीज एक एक करके कि बच्चा क्या काम करता है, कैसे शेप्स के अंदर कन्वर्ट करता है, कैसे उनको आ, अपना एनालिसिस वगैरह चीजें करता है, ये सब पूरा एक्सप्लेन करा। तो बताइए इसके अंदर आपका क्या आंसर सही हो जाएगा, जो इसके अंदर आपका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। हाँ ठीक है, किसके साथ आप लोग यहां पर जा रहे हो, थर्ड के साथ जा रहे हो, ठीक है। थर्ड कौन सा है, एनालिसिस, ठीक है। बच्चा यहां पर एनालिसिस कर रहा है, ठीक है, चतुर्भुज में परिवर्तित करने के लिए कह दिया और कर भी दिया बच्चे ने, यानी उनके बीच में एनालिसिस करा यहाँ पर, ठीक है। तो एनालिसिस के साथ आप लोग जा सकते हो। हाँ ठीक है भाई। आ, अच्छा साइंस वाले, आ, मैंने कहा मैं थोड़ा सा देखता हूँ भाई, क्योंकि आ, इनको बनाने में यार बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। जो मैराथन क्लास होती है आप लोग शायद यकीन नहीं करोगे, आ, कई कई घंटे लग जाते हैं, जो आपको ये दो चार पाँच सात घंटे में मिलते हैं, इसके पीछे कई घंटे लगते हैं। आ, मैं कमिटमेंट नहीं दे रहा साइंस वाले बच्चों को, लेकिन मुझे मिलेगा तो मैं जरूर कराऊंगा। सोशल साइंस वालों के बाद मैं उनकी एक करा दूंगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं, जीन प्याज आते हैं आपके मैथमेटिक्स के अंदर, आपके जीन प्याजे देखने मिलते हैं, क्या हो गए सीडीपी के अंदर भी, लैंग्वेज के अंदर भी, और यहाँ भी, हाँ भाई यहाँ भी। <laughs> जो इन्होंने एक आपका कंसेप्ट दिया था कंजर्वेशन का, आप लोगों ने देखा ना, जब बच्चा चीजों के बारे में कंजर्व करना सीखता है, या कंजर्वेशन मतलब जब बच्चा किसी दो शेप्स के बारे में अगर उनकी शेप्स को चेंज भी कर, और दो वस्तु के बारे में उनकी शेप को चेंज कर दे, आकार में चेंज कर दे, बट क्वांटिटी को सेम समझ जाए कि हाँ भाई क्वांटिटी तो दोनों में सेम है, चाहे मैं बड़ी बोतल में लूं चाहे गिलास में पानी लूं, दोनों में सेम ही तो पानी है, पीना है मुझे, इस कंसेप्ट को समझ जाता है तो आपका कंजर्वेशन होता है। तो कंजर्वेशन इन्होंने बताया कि नंबर्स का कैसे कंजर्वेशन करता है, संख्याओं का कैसे कंजर्वेशन करता है। तो जब इन्होंने बताई संख्याओं के बारे में, सबसे महत्वपूर्ण इन्होंने नंबर्स को बड़ा महत्वपूर्ण माना मैथमेटिक्स के बारे में अगर ये बात होती है, और नंबर्स का कंजर्वेशन कैसे करना है, सबसे पहले बच्चा क्या काम करता है, सबसे पहले जो करता है वो करता है नंबर के बारे में, ठीक है। उसके बाद करता है बच्चा लेंथ के बारे में, उसके बाद बच्चा करता है वेट के बारे में, जो आपकी कंसेप्ट रहते, चीज रहती है। उसके बाद बच्चा करता है वॉल्यूम के बारे में। इस प्रकार से जो बच्चा होता है वो चीजों का यहाँ पर कंजर्वेशन करना यहाँ पर स्टार्ट कर देता है, ठीक है, नंबर का, लेंथ का, वेट का और वॉल्यूम का। तो कभी-कभी एग्जाम में सीधा पूछ लिया जाता है कि इनका सीक्वेंस, इनका सही क्रम क्या होगा, तो इस प्रकार से हो सकता है। और संख्याओं के बारे में इन्होंने यही बात कही कि जो संख्या होती है वो लॉजिकल मैथमेटिक्स में इंपॉर्टेंट होती है, लॉजिकल मैथमेटिक्स के अंदर संबंध बनाने का काम करती है जो संख्या करती है। और इन्होंने एक और बात कही थी, क्योंकि एग्जाम में सीधा इनका स्टेटमेंट आ जाता है, तो स्टेटमेंट में हम लोग अपनी तरफ से कुछ नहीं कह सकते, जो प्याजे ने कह दिया वो पत्थर की लगी रहे। यहाँ पर इन्होंने कहा कि जो नंबर होते हैं वो बच्चों द्वारा वस्तु के बीच में बनाए गए दो प्रकार के संबंधों का भी संश्लेषण होती है। मतलब कुल मिलाकर इन्होंने नंबर्स के ऊपर फोकस करा और संबंधों के बीच में विश्लेषण करने की बात इन्होंने यहां पर कही, ठीक है। अब देखिए इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन इनसे जुड़ा हुआ क्या है आपके सामने स्क्रीन पर, क्वेश्चन के ऊपर हम लोग यहां पर नजर डाल लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन इसके ऊपर नजर डाल लेते हैं, ठीक है। ठीक है भाई, ये क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, ये रहा। जीन पियाजे के द्वारा दिए गए ज्ञान के क्षेत्र में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन आपका सही है? पहला, संख्याएं भौतिक ज्ञान में आती है क्योंकि बच्चे संख्याओं की वस्तु की गणना से संबंधित करके सीखते हैं। जी नहीं, भौतिक ज्ञान में नहीं आती, ठीक है। संख्याएं सामाजिक परंपरागत ज्ञान में आती है, इसमें भी नहीं आती। संख्याएं तर्क संगत गणितीय ज्ञान में आती है, किसमें? आपका लॉजिको लॉजिकल मैथमेटिक्स की नॉलेज के अंदर आती है, जो मैंने अभी आपको बात बताई। और वे क्या काम करते हैं, जिनकी रचना बच्चा अपने मन में ही यहां पर करता रहता है। तो ये स्टेटमेंट इनके अकॉर्डिंग यहां पर बिल्कुल ठीक था, ठीक है। इसको समझ गए आप लोग, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके नेक्स्ट के बारे में बात करते हैं, जॉर्ज पोलिया के बारे में बात करते हैं, ठीक है। ये रहे आपके सामने जॉर्ज पोलिया। इन्होंने बताया कि किसी समस्या को समाधान किस प्रकार से किया जाता है। अब देखिए प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड आप सभी ने पढ़ा है कि प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड के अंदर बच्चा कैसे समाधान करता है, कैसे स्टेप बाय स्टेप उसके अंदर आपके प्रोसेस दिए हुए हैं। बट यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्विंग की अगर बात आ रही है, समस्या समाधान करने की बात आ रही है जॉर्ज पोलिया के अकॉर्डिंग, तो देखिए जॉर्ज पोलिया इसके बारे में क्या बात करते हैं, सिंपल सा देखिए। अब इसकी पूरी मैं हिस्ट्री नहीं बता रहा कि कहा क्या आपके मैथमेटिशियन थे, कैसे इन्होंने बुक लिखी, कैसे उसके अंदर प्रकार बताए, क्योंकि जो डिटेल में मैंने चैप्टर बता रखे उसके अंदर आपको करा चुका हूं। और आपके एग्जाम के अंदर वो इतना आते भी नहीं है, वो तो जस्ट मैंने आपको एक नॉलेज के लिए बताए थे। क्वेश्चन अगर आपके एग्जाम में आता है तो सीधा आता है कि जॉर्ज पोलियो ने समस्या समाधान के लिए जो आपके चार स्टेप बताए, कौन कौन से आपके चार स्टेप है। देखिए सबसे पहले आपका जो इसके अंदर आपका समस्या समाधान के जो आपके चार स्टेप दे रखे हैं, तो सबसे पहले अगर आप लोग इसका मैं सीधा ही आंसर बता दूं तो आप लोग आंसर भी इसका यही दिया हुआ है। देखिए आप लोग सीधे आंसर से समझ जाओगे, जिसके अंदर आपका आंसर है कि निम्नलिखित में से कौन सा पोलिया के समस्या समाधान मॉडल के अनुसार सही क्रम है। आज तक CTET के एग्जाम में कभी भी जॉर्ज पोलिया के अतिरिक्त कुछ और पूछा ही नहीं गया। जैसे यहां पर मैंने एक कंसेप्ट यहां पर लिखा हुआ है, देखिए इतने आप लोग इसका आंसर बताना। गणित के अगर उद्देश्य की बात हो रही है तो दो प्रकार के इन्होंने गणित के उद्देश्य बताए, एक संक्षिप्त में बताया, एक विस्तृत उद्देश्य बताया। संक्षिप्त उद्देश्य उन्होंने बताया कि बच्चों को हमें बेसिक अपना ये मैथमेटिक्स के बारे में समझाना है, जोड़ घटा गुणा भाग, और बच्चों को जो भी पढ़ाए बच्चों इसके बारे में मैथमेटिक्स के बारे में बताए वो उसके वास्तविक जीवन से कनेक्ट करके यहाँ पर चीजें बताए। तो इन्होंने मैथमेटिक्स का जो आपका संक्षिप्त उद्देश्य माना वो आपको इन्होंने इसके माना, ठीक है। अगर उसके अलावा बात करें विस्तृत उद्देश्य की बात करें तो इन्होंने बताया कि जो आपका मैथ्स होता है, गणित होता है, तो उसका मैथमेटाइजेशन आपको करना जरूरी होता है। क्या होता है? उसका आपका मैथमेटाइजेशन आपको करना जरूरी होता है, यानी उसका गणितीय करना, गणितीकरण करना आपका जरूरी होता है, ठीक है। तो यहां पर जितने भी मैथमेटिक्स के सभी एस्पेक्ट है उनको सीखना यहां पर जरूरी होता है, ना कि सिर्फ आपका बेसिक जोड़ घटा गुना भाग और वास्तविक जीवन से संबंधित चीजों को सीखना होता है। ये एक एक्स्ट्रा चीज है, वरना सिर्फ और सिर्फ अभी तक आज तक आपके एग्जाम में सिर्फ इनके समस्या समाधान के चार स्टेप आए। और जैसे यहाँ पर क्वेश्चन दे दिया, इसका सही क्रम क्या है, सही सीक्वेंस क्या है, अगर आप लोगों को पता है तो आप लोग इसका यहां पर बता सकते हो, ठीक है। बी भी आप लोग बता रहे हो, बी भी कौन सा है? सबसे पहले आपकी समस्या को समझना चाहिए, अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम. बिल्कुल यहां पर आप लोगों ने जो दिया समस्या को यहां पर समझना चाहिए, समस्या है क्या। मान लीजिए आपके सामने समस्या, हमको जॉब नहीं मिल रही, हमको मैथ समझ में नहीं आ रहा, तो पहले आपको समझना, समस्या को समझना पड़ेगा कि आपको किसके अंदर यहां पर दिक्कत आ रही है। फिर उसके आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी, क्या काम करनी पड़ेगी आपको, इसकी प्लानिंग करनी पड़ेगी, योजना तैयार करनी पड़ेगी। अच्छा मैथमेटिक्स समझ में नहीं आ रहा, चलो यार मैं खूब प्रैक्टिस करता हूँ। अच्छा मैथमेटिक्स की पेडागोजी की सचिन सर की मैराथन क्लास देखता हूँ, ठीक है, या मैथमेटिक्स के जो भी आपके प्रीवियस ईयर के अंदर क्वेश्चन है उनको यहाँ पर सोल्व करता हूँ। तो आपने प्लानिंग करी, फिर उस प्लानिंग को इंप्लीमेंटेशन करवाया आपने। ये नहीं कि प्लानिंग कर ली, सचिन सर की मैराथन क्लास भी सेव कर ली, इनके नोट्स देख लिए, इनके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख लिए, बट पढ़ा है नहीं उनको, इंप्लीमेंट नहीं करा। तो कार्यान्वित यानी कि इंप्लीमेंट करना जरूरी है आपको। और फिर पुनः जांचना, फिर पुनः जांचो। मान लीजिए आप लोगों ने मेरे वाले मॉक टेस्ट लगाए, ठीक है, तो मैंने कहा कि मैं अभी आपको दूंगा, एक दो दिन के अंदर वो अपडेट हो जाएंगे। जितने भी आप लोग CTET के बच्चे हो उनको मैं दे दूंगा, उस पर आप लोग जाकर अपना स्कोर चेक कर लेना, ठीक है। वो फ्री में रहेंगे, उसमें आपको कोई पैसे वगैरह नहीं देने, ठीक है। तो फिर आप लोग पुनः जांच करोगे, अरे यार मेरे तो नंबर कम बन गए, चलो दोबारा जहां पर मैं मेहनत करूंगा, ठीक है। तो इस प्रकार से उन्होंने ये चार स्टेप, चार सीक्वेंस एक एक करके बताए। बस आपके एग्जाम में यार आज तक यही क्वेश्चन आया कि कौन सा आपके चार स्टेप है या कौन सा आपके सीक्वेंस में बनते हैं चारों स्टेप आपके, ठीक है। ये आपके जॉर्ज पोलिया यहां पर हो गए। अभी एक और बात करते हैं, जोल्टन डीन्स की बात करते हैं। अब देखिए जोल्टन डीन्स ने जो आपके सीखने के सिद्धांत बताए थे उनके बारे में नजर डालते हैं, जोल्टन डीन्स के जो इन्होंने यहां पर सीखने के सिद्धांत बताए थे, ठीक है।
ठीक है भाई, इनके बारे में नजर डाल लेते हैं, ठीक है। देखिए मैं सभी के साथ हूँ भाई, ठीक है। आप लोग जो आ, कुछ बच्चे अभी भी मैसेज कर रहे हैं कि सर आप हमारे साथ नहीं हो, हमारे साथ नहीं हो। देखिए टीचर तो यार हमेशा सभी के साथ होता है, ठीक है। तो आ, मैंने ऊपर एक्सप्लेन कर दी सारी चीजें, बार बार बताना ठीक नहीं लगता है ये वाली सब चीजें। एक टीचर को बार बार सफाई देने की जरूरत नहीं है अपने स्टूडेंट के सामने कि मतलब क्या है क्या सारी चीजें। बाकी आ, आप लोग देख लो जैसे भी आपको देखना है, मैं तो कुछ कह नहीं रहा। कमेंट ओपन है, चैट ओपन है, गाली लिखना है गाली लिख दो, जो कुछ और करना है आप लोग कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि पूरा का पूरे मैंने आपको चीजें ऊपर एक्सप्लेन कर दी, बाकी अब आप लोग देख सकते हो, ठीक है। देखिए अब बात करते हैं जोल्टन डीन्स के अनुसार सीखने के जो उन्होंने चार स्टेप बताए, चार सिद्धांत बताए, उनके बारे में नजर डालते हैं। पहला इन्होंने बताया आपका डायनेमिक प्रिंसिपल, गतिक प्रिंसिपल इन्होंने बताया, ठीक है। अब देखिए डायनेमिक प्रिंसिपल के अंदर क्या होता है, गतिक नियम के अंदर क्या होता है, बच्चा कैसे सीखता है। इसमें बच्चा चीजें सीखता है एक्टिव होकर, इंटरेक्ट करके। बच्चा कैसे सीखता है, इसमें बच्चा चीजें सीखता है एक्टिव होकर, इंटरेक्ट करके, यहां पर बच्चा चीजों को यहां पर सीखता है, ठीक है। तो सबसे पहला हो गया कि आपस में अंतःक्रिया करके बच्चा सीखता है। किसको सीखता है बच्चा? आपस में अंतःक्रिया करके चीजों को यहाँ पर सीखता है, मैथमेटिक्स के रूल को भी यहाँ पर सीख जाता है। दूसरा आपका परसेप्चुअल, आपका वेरिएबिलिटी, आपका प्रिंसिपल बोधात्मक परिवर्तनशीलता। यहां पर बच्चा जो चीजें सीखता है, या यहां पर जो बच्चों को चीजें सिखाई जाती है वो सिखाई जाती है उसको टीएलएम की हेल्प से। कैसे सिखाई जाती है? वो बच्चों को चीजें सिखाई जाती है टीएलएम की हेल्प से, टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स की हेल्प से। मान लीजिए मुझे आपको एंगल समझाना है, ठीक है, तो एंगल के लिए मैंने अपनी घड़ी निकाल ली कि देखो बेटा आ, ये घड़ी है, ऐसा टाइम चल रहा है, बताओ कितना टाइम हो जाएगा। या जैसे मैं आपको मैथ्स पेडागोजी समझा रहा हूँ तो मैं स्मार्ट बोर्ड लेकर आया, स्मार्ट बोर्ड पर आपके लिए बढ़िया सी पीपीटी बनाकर आता हूँ, जो मैराथन क्लास लेकर आता हूँ, कंसेप्ट बताता हूँ, क्वेश्चन बनाता हूँ, फोटो लगाता हूँ, ताकि आप लोग सही से सीख जाइए। तो ये सभी किसका है? ये सभी आपका टीएलएम का आपका एग्जाम्पल है, ठीक है। अगला है आपका गणित परिवर्तनशीलता, मैथमेटिकल वेराइबिलिटी प्रिंसिपल। यानी जब यहां पर बच्चों को मैथमेटिक्स का प्रसंग समझाते हुए, मैथमेटिक्स से संबंधित चीजें समझाते हुए उसको कुछ अलग यहां पर गैर प्रासंगिक चीजें भी समझानी पड़ती है। अब मैं आपको मैथमेटिक्स के बारे में समझा रहा हूं, रिलेट करके चीजें समझा रहा हूं, मैथमेटिक्स के संदर्भ में चीजें समझा रहा हूं, बट मैं कुछ आपको एक ऐसा एग्जांपल दे दिया जो आपके आसपास के एनवायरनमेंट से, आपकी भाषा से या आपके किसी और एस्पेक्ट से संबंधित है। यानी मैंने प्रासंगिक और गैर प्रासंगिक थोड़ी चीजों को इसके अंदर इंक्लूड कर दिया। और अगला आपका रचनात्मक नियम यानी कि कंस्ट्रक्टिविटी आपकी प्रिंसिपल, जब बच्चा अपने अनुभव के आधार पर, अपनी रचनात्मकता के आधार पर चीजों को सीखता है, उसको सिखाया जाता है प्रीवियस नॉलेज को ऐड करके क्लासरूम में, तो आपका रचनात्मक नियम हो जाएगा। जोल्टन डीन्स का जो चार सिद्धांत है, कभी पूछ लगा इसमें से कौन सा सिद्धांत है कौन सा नहीं है, या कभी पूछ लगा इनका सीक्वेंस क्या है, या कभी इनकी कोई सी विशेषता पूछ लगा। अगर सबसे टफ क्वेश्चन पूछना है, अब देखिए क्वेश्चन मैं सामने आपकी स्क्रीन पर ले लेता हूं, ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन।
निम्नलिखित में से कौन सा डीन्स के सिद्धांत का नियम नहीं है? अब देखिए जो आपकी जोल्टन डीन्स है ना, जो डीन्स ब्लॉक आपने देखी है ना, ये इस प्रकार से छोटी छोटी डीन्स ब्लॉक होती है, ठीक है। तो इनके बारे में मैं अभी आपको बताऊंगा, आपके टीएलएम के अंदर आपको देखने को मिलेगी जो डीन्स ब्लॉक होती है, जिसके हेल्प से हम लोग बच्चों को यहाँ पर काफी चीजें सिखाते हैं उसको, ठीक है। उनके बारे में अभी आपका कंसेप्ट आने वाला है, क्योंकि मैंने कहा ना लगभग सारी चीजें आज मैं आपको इसके अंदर आपको करवा दूंगा, ठीक है। अब जोल्टन डीन्स की थ्योरी नहीं है, इसके बारे में देखना आपका। पहला कंस्ट्रक्टिविटी प्रिंसिपल, रचनात्मक नियम अभी मैंने बताया होता है, डायनेमिक प्रिंसिपल होता है आपका, रिवर्सिबिलिटी प्रिंसिपल कोई नहीं बताया, मैथमेटिकल आपका बताया था, ठीक है, ये नहीं होता, तो ये आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था, बच्चों वाला क्वेश्चन था। ये देखो, ये अच्छा क्वेश्चन है। अगर एग्जाम में कोई टफ क्वेश्चन आएगा जोल्टन डीन से जुड़ा हुआ, ये क्वेश्चन आपके सामने आएगा जो आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा है, ठीक है। देखिए यहां पर दिया हुआ है आपके सामने स्थानीय मान, यहां पर दिया हुआ है आपका जो प्लेस वैल्यू होता है, तो प्लेस वैल्यू के कंसेप्ट के शिक्षण के लिए अध्यापक कक्षा में भिन्न भिन्न प्रकार की सामग्री लाता है, जैसे गिनतारा, डीन्स ब्लॉक, इनके बारे में भी हम बात करेंगे, जो जो आपकी शिक्षण की सामग्री है सभी के ऊपर एक एक करके बात करेंगे, ठीक है। तो एक रुपए, दस रुपए, सौ रुपए के नकली मुद्रा नोट ये लाता है। तो उपरोक्त स्थिति में अध्यापक डीन सिद्धांतों के कौन से नियम का आश्रय ले रहा है? अच्छा बताओ कौन से सिद्धांत का आश्रय ले रहा है, ये आप लोग मुझे बताइए, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको चारों के चारों ही बता दिए। यहां पर टीचर किसका यूज कर रहा है? सामग्री का यूज कर रहा है, टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स का यहां पर यूज कर रहा है। तो टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स किसके अंदर आ जाएगा आपका, बताओ। सिंपल सा आंसर है इसका आपका, टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स के अकॉर्डिंग होती है, किसका आंसर आ जाएगा, किसके साथ आप लोग जा रहे हो? C C C third, third कौन सा आपका? परसेप्चुअल वेरिएबिलिटी प्रिंसिपल, बिल्कुल ठीक बात है। इसके अंदर बच्चे को जो चीजें सिखाई जाती है, जो टीचर सिखाता है, वो टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स के हेल्प से सिखाता है। जैसे पता नहीं क्या क्या लेके आ गया है, ठीक है, इनके बारे में हम बात करेंगे क्योंकि ये टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स कई बार एग्जाम के अंदर आपको देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए अगली बार बात करते हैं, आ, कुछ आपके कंसेप्ट की बात करते हैं। जब पेपर पहले आपका ऑफलाइन होता था तब ये एग्जाम में कभी पूछ लिया जाता था, फिर पेपर ऑनलाइन हुआ, पता नहीं इसको एक बार भी नहीं पूछा गया, आ, बट मैंने इसको ऐड कर दिया आज की मैराथन के अंदर कि ताकि आप लोगों को कोई, आ, कोई ऐसा कंसेप्ट ना हो जो मेरी तरफ से रह जाए आपको, ठीक है। इसके बारे में नजर डाल लेते हैं। देखिए पहला आपका एक्सियम अभिग्रहित, जो मैंने आपको अभी बताया कि वो स्टेटमेंट जिसको सच मान लिया जाए बिना किसी प्रूफ के, तो यहां पर जो होता है आपके प्रूफ की जरूरत नहीं होती। क्या नहीं होती यहां पर आपके प्रूफ की कोई किसी प्रकार की यहां पर जरूरत नहीं होती है, ठीक है। जैसे मैंने कहा था अगर मैंने लिख दिया आठ प्लस पांच तो कितने होते हैं, आठ प्लस पांच ये होते हैं दस होते हैं। कहोगे क्या मजाक है, मजाक नहीं भाई मैं बोल रहा हूं, तो आप कहोगे हाँ यार हमसे ज्यादा अनुभवी है, हमसे ज्यादा ज्ञान है, तो सही कह रहे होंगे सचिन सर, ठीक है। तो चलो मान लेते हैं, तो आपने इसको मान लिया। अब इसके लिए मुझे किस, किसी प्रूफ की जरूरत पड़ी? मुझे किसी प्रूफ की जरूरत ही नहीं पड़ी, आपने इसको मान लिया बस, ठीक है। तभी तो सबसे ज्यादा विवाद जो मैथमेटिक्स के ऊपर होता है इसी के ऊपर होता है यहाँ पर, ठीक है। तो कुछ है विवादास्पद आपकी चीज है, ठीक है। अगले होता है कंजेक्चर। तो कंजेक्चर में आपके एक्सियम को यहां पर प्रूफ किया जाता है।
यहाँ पर प्रूफ किया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो आपके कंजेक्चर है वो सही गलत दोनों हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं? कंजेक्चर आपके सही भी हो सकते हैं और ये आपके इसके अंदर गलत भी होते हैं। अब मैंने आपको बता दिया आठ प्लस पांच यहाँ पर दस बता दिए। अब आप लोगों ने कहा नहीं सर गलत बता रहे हो, हमारे तो दूसरे मास्टर ने हमें ये चीजें बताई थी, किताब के अंदर ये चीजें लिखी हुई है, गलत पढ़ा रहे हो आप तो। तो ठीक है भाई गलत पढ़ा रहे। मैंने कहा कहा कि ये जो आपके कंजक्चर है वो हमेशा सही होंगे, वो गलत भी हो सकते हैं, तो भाई आठ और पांच आपका गलत भी हो सकता है, ठीक है। तो मैंने थोड़ी कहा वाली बात, ठीक है। अगर मान लीजिए सही हो जाता, अगर यहां पर लिखा होता तेरह, तो समझ लो आपका कंजेक्चर यहां पर आपका बिल्कुल ठीक है, जो आपका ये हो रहा है जिसमें जो आपके एग्जाम है उसको ठीक यहां पर साबित कर रहे हैं। उसके बाद तीसरे पर आ जाती है आपकी थ्योरम। जब आपका कंजेक्चर प्रूफ कर दिया जाए, प्रूव कर दिया जाए, ठीक है, कि हाँ भाई ये बात ठीक है, ये चीज गलत है, चाहे आपका पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो। जैसे यहां पर गलत हो गया कि मैंने यहां पर आपका जो कंजेक्चर लिखा वो आपको आठ प्लस पांच गलत बताया, दस, ये तेरह होना चाहिए था, तो ये प्रूफ हो गया, तो आपकी थ्योरम बन जाएगी, ठीक है, आपकी प्रमेय बन जाएगी। ये आपके तीन कंसेप्ट थे जो मुझे आपको समझाने थे, ठीक है। अब किसी बच्चों को ये सही मत मान लेना कि आठ प्लस पांच ये सही बता रहे तो यही सही होगा, ठीक है। <laughs> देखिए अब क्वेश्चन देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से गणित में कौन सी प्रक्रिया न्यूनतम उपयुक्त प्रक्रिया है? सबसे कम आपकी उपयुक्त प्रक्रिया कौन सा प्रोसेस है? एक्सप्लोरेशन, बिल्कुल ये तो आपका सबसे अधिक उपयुक्त रहती है, अन्वेषण करना, जब बच्चा खोजबीन करके चीजों को सीखता है, ठीक है, तो आपका सबसे बढ़िया रहता है। दूसरा फॉर्मुलेशन, ये भी इसके अंदर रहता है, सूत्रीकरण, तो मैथमेटिक्स के अंदर यार फॉर्मूले तो रहती है, बिना फॉर्मूले के तो आप लोग न्यूमेरिकल को सोल्व ही नहीं कर सकते। आप प्रोसीजरल फ्लुएंसी नहीं होगी आपकी, ठीक है, आपकी प्रक्रियात्मक प्रवाह नहीं हो गया इसके अंदर। आपका कंस्ट्रक्टिंग कंजक्चर, जो आपके कंजक्चर है उनको कंस्ट्रक्ट करना, या ये भी आपकी मैथमेटिक्स की जो आपकी उपयुक्त प्रक्रिया आपकी देखने को मिल जाती है, ना कि आप लोग जो एक प्रोसीजरल रूप से आप पर चीजों को एक सीखकर उसकी फ्लुएंसी पर आप ध्यान दे रहे हो, तो नेगेटिव आपका ये है, तो नेगेटिव का भाई आंसर नेगेटिव ठीक हो जाएगा, ठीक है। अगला कंसेप्ट देखते हैं, सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया नेक्स्ट कंसेप्ट, इसके ऊपर हम लोग यहाँ पर नजर डाल लेते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट के बारे में। देखिए क्या दिया हुआ है, थोड़ा सा पानी पी लूं, गला मेरा वैसे भी आजकल कुछ ज्यादा ही सूख रहा है, तो गला कह रहा हूँ होठ, इसके बारे में बात कर लेता हूँ, ठीक है। ये बड़ा महत्वपूर्ण है, एक नंबर का आपका पेडागोजी में आता है, एक नंबर का आपके न्यूमेरिकल में आता है। न्यूमेरिकल में कैसा आएगा वो मैं आपको बताऊंगा, पहले पेडागोजी वाला देखिए, ठीक है भाई, ठीक। सी सी किसका दे रहे हो, अभी तो सामने कंसेप्ट है, ठीक है। देखिए अब बात करते हैं पैटर्न के बारे में। अच्छा ये, ये भी सही से दिख रही है ना, हाँ सही से दिख रही है। देखो ये आपके एनसीईआरटी के अंदर ये आपका एक पैटर्न दिया रहता है, किसके अंदर, जो आपकी एनसीईआरटी की किताब है ये आपका पैटर्न दिया रहता है। अब मैंने कहा पैटर्न से संबंधित दो क्वेश्चन आते हैं, एक तो आपका पेडागोजी में जो मैं भी आपको बता रहा हूँ, एक आपका न्यूमेरिकल के अंदर आता है। कुछ बच्चे इसको रीजनिंग समझ लेते थे जब पेपर के अंदर ये पैटर्न से क्वेश्चन आए, रीजनिंग समझ लिए। अब देखो वो कैसा क्वेश्चन कैसा आता था रीजनिंग में, क्या आपका दो आठ सात या कुछ भी दे दिया इनके बाद में और आगे पूछ लेगा क्या है। ये आपको एक पैटर्न बना के दे दिया, ये एक गुना एक बराबर दो तीन चार कुछ भी दे दिया, फिर एक गुना एक दो तीन बनाकर कुछ भी दे दिया, फिर आगे क्वेश्चन पूछ लेते, मतलब इसके बाद अगला क्या होगा। मतलब ये कुछ ऐसे मिलते जुलते क्वेश्चन मैंने आपको बताए, ये सभी पैटर्न है, ये सभी पैटर्न से रिलेटेड क्वेश्चन है, आपकी रीजनिंग से संबंधित क्वेश्चन नहीं है। तो आपके CTET के एग्जाम में रीजनिंग नहीं आती, तो वो मैं न्यूमेरिकल के अंदर आपको बताऊंगा, जिसको आप लोग खुद अपना दिमाग का यूज करके भी कर सकते हो, उसके अंदर ज्यादा समझाने की बात नहीं है। पेडागोजी में पैटर्न का क्वेश्चन कैसा आता है, यहां पर कोई जैसे पैटर्न दिया हुआ है, सामने आपकी स्क्रीन पर है, पहले टी दिया हुआ है, सीधा टी, उल्टा टी, सीधा टी, उल्टा टी। अब कौन सा टी आएगा, अब आएगा सीधा टी आएगा। अब बच्चों को हमको ये चीजें सिखानी है। अब यहां पर दिया हुआ है आपके दो स्क्वायर दे दिए, एक रेक्टेंगल, दो स्क्वायर एक रेक्टेंगल। अब बच्चों बताओ क्या आएगा, अब आ जाएंगे दो आपके, और सॉरी स्क्वायर कह रहा हूं मैं, सर्कल, दो आपके सर्कल आ जाएंगे आपके। तो बच्चों को हमको पैटर्न दे दिया और बच्चों को फिर इन पैटर्न के माध्यम से हमको उसको जो फिल इन the blanks होता है उसको यहाँ पर कंप्लीट करवाते हैं। अब इस पैटर्न को क्यों करवाते हैं, क्यों मतलब इसको एनसीईआरटी की किताबों के अंदर हमने ऐड किया और क्यों पेपर के अंदर ही आता है। देखो पैटर्न जो होता है यह होती है आपकी एक मेंटल एक्टिविटी होती है, मानसिक आपकी क्रिया होती है आपकी। अब जो आप पैटर्न कर रहे हो, जैसे यहां पर आप लोगों ने पैटर्न करा, जैसे मैंने आपको बता दिया दो चार छह आठ, बताओ आगे क्या आएगा, तो आप कहोगे दस आएगा सर आपका। तो क्या हुआ, मेंटल एक्टिविटी आप लोगों ने करी ना। दूसरा क्रिएटिविटी इसके अंदर देखने को मिलती है। अब देखो यहाँ जो आपके पैटर्न होते हैं, आपकी दुनिया भर की सृजनात्मकता देखने को मिल जाएगी। जैसे खुद आपकी क्रिएटिविटी आपका एग्जामिनर आपके एग्जाम में लेता है, एक पैडागोजी में डालता है, एक न्यूमेरिकल के अंदर डालता है, और फिर आपकी क्रिएटिविटी को चेक करता है। देखो यार इस वाली जो आपकी पजल है इसको बच्चा सोल्व करता है, इसको इक्वेशन को सोल्व करता है नहीं करता, तो बच्चा यहाँ पर क्रिएटिविटी सीखता है अलग अलग प्रकार से, ठीक है। स्पेशल अंडरस्टैंडिंग को बढ़ावा मिलता है इससे, जो अभी मैंने ऊपर आपको बताई, जो आपकी स्पेशल अंडरस्टैंडिंग है इसको बढ़ावा मिलता है, ठीक है। जो आपके पैटर्न होते हैं, जैसे मैं अभी आपसे पूछ लूं तीन छह तीन छह नौ बारह पंद्रह, बताओ आगे क्या आएगा, तो आपकी क्या बढ़ेगी, स्पेशल अंडरस्टैंडिंग सर जी आएगा आपका, ठीक है। क्योंकि जो पैटर्न होता है मैथमेटिक्स के अंदर ही आपका सिलेबस के अंदर दिया हुआ है, और मैथमेटिक्स की जो आपका नेचर होता है लॉजिकल होता है, एब्स्ट्रैक्ट फॉर्म में आपका होता है, ठीक है। तो स्पेशल अंडरस्टैंडिंग को बढ़ावा मिलता है। संरचनात्मक ज्ञान होता है इससे, एक स्ट्रक्चर वे में आपकी नॉलेज बढ़ती है पैटर्न से। आप लोग कोई भी पैटर्न सीख रहे हो, ठीक है, तो सबसे पहले आपने अल्फाबेट का पैटर्न सीख लिया, मान लीजिए फिर आपने नंबर्स का पैटर्न सीखा, यहाँ पर शेप्स के बारे में पैटर्न सीखा, तो एक संरचनात्मक रूप से आप लोग ये पैटर्न आपको सिखाता है, ठीक है, कोई भी आपका पैटर्न रहेगा, ठीक है। उसके अलावा लॉजिकल थिंकिंग बढ़ती है, सेम बात मैंने आपको बता दी, स्पेशल अंडरस्टैंडिंग आ गई तो लॉजिकल थिंकिंग इससे बढ़ती है, आप लोगों की खुद बढ़ेगी। उसके अलावा यहाँ पर जो आपका एल्जेब्रा का मैथ होता है वो इससे तैयार होता है। एल्जेब्रा का मैथ्स इन पैटर्न के माध्यम से तैयार होता है, ठीक है। यानी कह सकते हो इसकी एक फाउंडेशनल है एल्जेब्रा मैथमेटिक्स की तैयारी करने के लिए जो आपके पैटर्न होते हैं। सबसे पहले इसलिए छोटे बच्चों को हम इसी के माध्यम से सिखाते हैं। हम छोटे बच्चों को क्या देंगे कि बेटा वन टू थ्री फोर फाइव, आप बताओ आगे क्या आएगा। बच्चा लिखेगा सर सिक्स आएगा। अगर हम बच्चों को लिखेंगे ए, उसके अलावा सी, उसके अलावा ई, आप पूछेंगे आगे क्या आएगा, ठीक है, तो आगे आएगा जी आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग ये पैटर्न के हेल्प से बच्चों को चीजें सिखानी है। एक नंबर का भाई जरूर आएगा पैटर्न वाला आपके एग्जाम में, ध्यान रख लेना, ठीक है। तो ये पैटर्न मैंने आपको बताया पेडागोजी के परिप्रेक्ष्य में बताया, न्यूमेरिकल वाली क्लास के अंदर आपको न्यूमेरिकल वाला बता दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया इसी पैटर्न से जुड़ा हुआ। अब इसके ऊपर यहां पर नजर डाल लेते हैं, क्या ये क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, इसके ऊपर नजर डालते हैं, ठीक है। ठीक है भाई, चलो नजर डालते हैं। क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, श्री गोविंद अपनी कक्षा थर्ड के छात्रों में पैटर्न को पहचानने का कौशल विकसित करना चाहते हैं, तो निम्नलिखित में से कौन सी एक्टिविटी, कौन सी गतिविधि इसके लिए सबसे अधिक सहायक सिद्ध होगी? पैटर्न को पहचानने के लिए कौन सी एक्टिविटी सबसे बढ़िया रहेगी? छात्रों को अपना वंश वृक्ष बनाकर, यानी यहां पर बात हो रही है आपके फैमिली ट्री की बात हो रही है, किसकी? फैमिली ट्री की बात हो रही है, जो मैं आपको बता चुका हूं। ये इस प्रकार सा फैमिली ट्री है, हम सभी का रहता है, ठीक है। तो यहां पर हमारा हो गए मम्मी, ये हो गई फैमिली ट्री पे हमारे पापा हो गए, फिर उसके बाद हमारे कौन हो जाते हैं, दादा दादी हो जाते हैं, ठीक है, फिर उनके परदादा परदादी हो जाते हैं। इस प्रकार से जो एक हमारा जो वंशज चलता रहता है, तो वो पूरा का पूरा ये क्या रहता है, ये रहता है हमारा फैमिली ट्री रहता है, हमारा वंश वृक्ष ये आपका होता है, ठीक है। I hope आप लोगों ने बनाया होगा अपनी ट्रेनिंग के दौरान इसको स्कूल के अंदर। तो छात्रों को अपना वंश वृक्ष बनाकर उसकी तुलना अपने मित्र के वन वृक्ष से करने के लिए गए। अब यहां पर बच्चा एक पैटर्न को समझ सकता है, लेकिन वंश वृक्ष कितना बताएगा, दादा पर, दादा दादी परदादा परदादा, या उसके अलावा सरदादा, या सरदादा के अलावा आगे भी कुछ होता है मुझे नहीं पता। तो एक समय पर यहां पर सीमित थोड़ा बच्चा हो जाएगा, ठीक है। छात्रों से रात को ध्यान से आसमान देखकर उन्हें जो देखा है अगले दिन उसका वर्णन क्लासरूम में करने के लिए कहना। आप लोग रात में देख लो, अभी वीडियो देख रहे होंगे तो आसमान में देखो, आपको तारे दिख जाएंगे। सप्तरी से मान लीजिए आपको दिख जाए या तारों की दिख जाए तो उनको गिनना एक दो तीन चार, अरे तारा तो एक लाइन में ऐसे जा रहा है, ये एक ऐसे जा रहा है। कर लोगे इसको आप लोग? नहीं कर पाओगे, हम बड़े ही नहीं कर पाएंगे, छोटा कहां से कर पाएगा। छात्र को उनकी सभी पाठ्य पुस्तकों में भारत के राष्ट्रीय चिन्ह को खोजने के लिए कहना, खोज लेगा बच्चा, दो सेकंड में खोज लेगा, लेकिन ये आपका क्रिएटिविटी नहीं दिखा पाएगा इसके अंदर, आपका पैटर्न के अंदर, और पैटर्न के अंदर क्रिएटिविटी होना बहुत जरूरी है। छात्र को बिल्डिंग ब्लॉक देकर बढ़ती हुई ऊंचाई के क्रम में करने के लिए कहना, यह आपका पैटर्न का हो जाएगा। छात्र को हमने ऐसी बिल्डिंग ब्लॉक दे दी, ठीक है, और बिल्डिंग ब्लॉक पे कह दिया कि आपको इसको बढ़ते हुए क्रम में लिख दो या घटते हुए क्रम में लिख दो, तो इसको घटते हुए क्रम में बच्चा यहां पर इसको यहां पर बनाता चला जाएगा। यह आपका पैटर्न का सही प्रकार हो जाएगा। ये पैटर्न बच्चे ने बना दिया, अगर इसके बीच में कोई भी मान लीजिए यहां पर इस प्रकार की उसने ब्लॉक डाल दी, तो समझ लेना वो पैटर्न को सही प्रकार से नहीं बना पाया। तो बिल्डिंग ब्लॉक देकर उसको ये एक्टिविटी करवाना, क्योंकि यहां पर बात हो रही है एक्टिविटी की, तो सबसे बढ़िया फोर्थ वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है। बोल दे दिया अगर इनको टाइम टाइम टाइम, ठीक है, तो आंसर आपका फोर से हो जाएगा, ठीक है।
<coughs> ये आपके <coughs> सौरभ भैया पोल में लेट कर रहे हैं आपके, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बोलते हैं इनको कि पोल जल्दी दिया करे, ठीक। अगला क्वेश्चन, अगला देखते हैं आपके सामने, ठीक। ठीक है भाई, अगला आपके सामने आ गया कि प्राथमिक स्तर पर गणित के आकलन के विषय में निम्नलिखित में से क्या वांछनीय नहीं है। बताओ भाई, प्राथमिक स्तर पर क्या इसके अकॉर्डिंग वांछनीय नहीं है, उसके अंदर आप लोग बताइए क्या इसका हो जाएगा, ठीक है। एक सेकंड रुक जाओ, कमेंट क्यों नहीं आ रहे, अब आइए। देखिए, अवधारणाओं की समझ के आकलन पर महत्व दिया जाना चाहिए, यानी जो कंसेप्ट की समझ है उसके आकलन पर महत्व दिया जाना चाहिए। यार कंसेप्ट समझ आ रहा हो, ठीक है, आकलन हो रहा है उसके अंदर, ठीक है, लेकिन उसके महत्व पर ध्यान देना सिर्फ ये इतना पॉसिबल नहीं है। एक विलक्षण परीक्षा प्रतिरूप का ही अनुकरण करना चाहिए। देखो दूसरा अगर मैं ऑप्शन में से देखूं तो दूसरे वाला इसके कंपैरिजन में ज्यादा बढ़िया है <laughs> क्योंकि यहां पर अवधारणाओं की समझ के आकलन पर महत्व दिया जाना चाहिए, देना चाहिए, लेकिन इतना ज्यादा भी महत्व यहां पर नहीं देना चाहिए। लेकिन हम लोग इसको एक बार में इसके कंपैरिजन में यहां पर पॉजिटिव मान लेते हैं, ये ज्यादा पॉजिटिव आपका। लेकिन विलक्षण परीक्षा की बात हो रही है, एक यूनिक टेस्ट की बात हो रही है, जिसके प्रतिरूप यानी जिसके पैटर्न का ही अनुकरण अनुकरण करना चाहिए, उसकी कॉपी करनी चाहिए। एक यूनिक टेस्ट बना दिया बच्चों के लिए कि देखो आज मैं आपके लिए बड़े बड़े से क्वेश्चन लेकर आया हूं, ठीक है। यूनिक टेस्ट बनाकर बच्चों से कह दिया बस इसी को फॉलो करो, या यहाँ पर मैंने कह दूं कि ये एग्जाम है, यहाँ पर मैं अभी आपके लिए तीस क्वेश्चन लिख रहा हूं और इन तो तीन क्वेश्चन को करके चले जाना, एग्जाम में इससे बाहर नहीं आएगा। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ इसको अनुकरण करने के लिए कह दिया, तो ये पैटर्न के लिए इतना महत्वपूर्ण नहीं रह जाएगा, ठीक है ना, बच्चों के आकलन के लिए इतना महत्वपूर्ण रह जाएगा। इसको हम लोग ले सकते हैं पहले को इसके मुकाबले नेगेटिव है ये आपका, ठीक है। विद्यार्थियों के संदर्भ के प्रति आकलन को अति संवेदनशील होना चाहिए। जो भी हम बच्चे का असेसमेंट करें या बच्चे से जुड़ी कोई भी चीज हो तो उसको सेंसिटिव तो हमको यहाँ पर रखना चाहिए। ये दो पॉजिटिव कैसे हो गए भाई आप? अच्छा नेगेटिव ऑप्शन पूछा था, हाँ तो भाई नेगेटिव का तो यही आंसर हो जाएगा नेगेटिव, ठीक है। मैं सोचूं कि ये दो पॉजिटिव कैसे आ गए। यह आवश्यक है कि सभी बच्चों को उनकी गणितीय रुचि के अनुसार चुनौती दी जाए। बिल्कुल ठीक बात है, जो उनका इंटरेस्ट है उनके अकॉर्डिंग उनको चैलेंज दिया जाए। मान लीजिए उनका इंटरेस्ट नहीं है इतना मैथमेटिक्स के अंदर, पैटर्न के बारे में इंटरेस्ट नहीं है, फिर भी हम लोग उसको करा रहे नहीं तू करेगा नहीं करेगा तो तू तुझे घोड़ा मुर्गा बना देंगे, ठीक है, या उसको बार बार कहेंगे तू फोड़ेगा तू फोड़ेगा, अरे इतना बच्चा फूट जाएगा। <laughs> तो ये ये भी आपका पॉजिटिव है। नेगेटिव इसके अंदर आपका सेकंड बनना है, अगर सबसे ज्यादा नेगेटिव बना है इसके अंदर, ठीक है। चलिए अब अब हम बात करते हैं कुछ आपके सामग्री की बात करते हैं, मटेरियल्स की यहां पर बात करते हैं एक एक करके, जो आप लोगों के लिए सामग्री यहाँ पर होने वाली है, ठीक है। ठीक है, उसके बारे में हम लोग यहाँ पर नजर डाल लेते हैं, जो जो आपकी सामग्री है एक एक करके नजर डालते हैं। देखिए सबसे पहले आता है आपकी सिमेट्री, यानी कि सममिति आती है सिमेट्री। सिमेट्री क्या होती है, कोई भी दो चीजों को जो सेम अपनी बराबर भागों में काटते हो आपकी सिमेट्री होती है। जैसे यहाँ पर क्या बना हुआ है, ये दिल बना हुआ है, ठीक है। तो इसको किसी ने, ये लड़की का पिताजी है, लड़के का पिताजी है, ये बीच में से काट दिया, ठीक है, कि एक तरफ इधर फेंक दिया काट के, एक तरफ इधर फेंक दिया, बराबर काटा है यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका सिमेट्री होगी, सममिति होगी कि दो एक किसी चीज को दो बराबर भागों में काट दिया। यहाँ पर अगली फिगर आप लोग देख रहे हो, इसको बराबर भागों में काट दिया। जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पर एम, ठीक है, ये एम लिख दिया, ठीक है। तो पता नहीं जो भी इसका एम से आप लोग मतलब निकाल सकते हो लड़का लड़की का, इस एम को मैंने यहाँ पर बीच में से काट दिया आधा इधर काट दिया, आधा इधर काट दिया, जैसे यहाँ पर उसके पिताजी ने आधे आधे काट दिए, तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर सिमेट्री हो जाएगा, सममिति हो जाएगा। किसी चीज को हमने दो बराबर भागों में यहाँ पर काट दिया, दो बराबर भागों में अलग यहाँ पर कर दिया, क्या हो जाएगा, सिमेट्री यानी सममिति हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये हो गई आपकी पहली हो गई। अब कुछ और के ऊपर नजर डालते हैं। अगली बात करते हैं आपके टेसिलेशन की बात करते हैं, ठीक है। ये आपके जो टेसिलेशन होते हैं यानी जो आपकी ये टाइलिंग होती है, जिसको आप लोग चौपड़ भी कहते हो, आपके सिलेबस के अंदर दिया हुआ है, प्राइमरी वालों के जो मैथमेटिक्स का सिलेबस है उसके अंदर आपका दिया रहता है, ठीक है। चौपड़, चौपड़ क्या होता है, इससे आप लोग शेप्स की नॉलेज लेते हो, जो भी आपकी two D three D shapes है उसकी नॉलेज आप लोग यहाँ पर लेते हो। देखिए ये आपकी शेप्स है, आप लोगों ने ऐसी टाइल्स देखी है, ये टाइल आपके घरों के अंदर भी लगी होगी, आपके जो फर्श रहता है नीचे, तो फर्श पर आप लोगों ने टाइल नहीं देखी होगी, इस प्रकार की टाइल्स लगी रहती है, ठीक है। तो इसमें देखो कौन सी टाइल्स लगी है, ये स्क्वायर लगी हुई है, तो स्क्वायर की यहाँ पर बच्चों को नॉलेज दी जा सकती है। यहाँ पर अगली टाइल्स कैसी लगाई है, आपकी ट्रायंगल के अंदर ये टाइल्स लगाई है, तो यहाँ पर बच्चों को शेप्स की नॉलेज दी जाती है, चाहे आपकी टू डी थ्री डी कोई भी हो, ये आपके टेसिलेशन की हेल्प से, जिसको चौपड़ बोलते हैं हिंदी के अंदर, ठीक है। अगला आपका आ, ये कौन सा आपका, ये आपका गिनतारा, यहाँ पर इन्होंने नाम ही नहीं लिखा भैया आपका, ये आपका गिनतारा यानी कि इसको कहा जाता है आपका अबेकस, इसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है, अबेकस इसको कहा जाता है, गिनतारे को इसको कहा जाता है। अब देखो आपके सामने स्क्रीन पर है, ये आपका अबेकस। अबेकस से हम बच्चों को काउंटिंग सिखा सकते हैं। देखो काउंटिंग कैसे सिखाएंगे कि बेटा देखो यहाँ पर कितनी है आपकी, one two three four five six seven eight, eight आपकी है, ठीक है, एक यहाँ पर है, नाइन हो गई। तो हमने बच्चों को काउंटिंग सिखा सकते हैं। तो देखिए छोटा बच्चा जो होता है ना, इसको पकड़ पकड़ के इसको काउंटिंग सीख जाएगा। अच्छा देखिए मान लीजिए अगर कोई बच्चा दिव्यांग है, अगर कोई बच्चा लिखा होगा यहाँ पर विजुअली चैलेंज है, ठीक है, जो बच्चा देख नहीं पाता, तो बच्चा भी काउंटिंग को सीख सकता है। यहाँ पर मान लीजिए आंख बंद रहेगी और उसके अलावा फिर इसको यहाँ पर एक दो तीन चार पांच ऐसे करके वो काउंटिंग के बारे में सीख जाता है, या फिर उसके अलावा जोड़ घटा के बारे में सीख जाता है। किसके माध्यम से, जोड़ घटा के बारे में सीख जाता है। मान लीजिए इधर एक है, ये वाली जो है एक यहाँ पर ब्लॉक दी हुई है, एक बॉल दी हुई है, तो यहाँ पर बच्चा इसको पकड़ेगा और एक इधर को लेकर आ जाएगा। हम बच्चे से पूछेंगे कितनी हो गई, बच्चा बताएगा जी दो हो गई आपकी। तो जोड़ घटा के या प्लेस वैल्यू के जो भी आपके कंसेप्ट रहते हैं, प्लेस वैल्यू फेस वैल्यू के, वो हमको बच्चों को गिनतारे की हेल्प से उसको सिखा सकते हैं। अगर कोई बच्चा विजुअली चैलेंज है, देख भी नहीं सकता, उसके लिए भी आपका तरीका बढ़िया रहता है, ठीक है। आगे देखते हैं जियो बोर्ड। ये रहे आपके जियो बोर्ड। इसके अंदर हम बच्चों को जो सिखाते हैं ज्योमेट्री के बारे में सिखाते हैं और खासकर आपकी जो टू डी शेप्स है उसके बारे में सिखाते हैं। आ, या तो लकड़ी का फट्टा ले लेते हैं या आ, लोहे का एक फट्टा ले लेते हैं, उस पर क्या काम करते हैं, इस तरीके की कीले गाड़ देते हैं और कीले गाड़ कर रबर बैंड का यूज कर लेते हैं। आजकल तो कुछ इस प्रकार के इसके लिए यूज आ रहे हैं, सिर्फ इसी के लिए जो बने हैं उसका यूज करके यहाँ पर गाड़ के, अब देखो यहाँ पर हम बच्चों को उसको शेप्स के बारे में समझा सकते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर करा तो हमने बच्चों को रेक्टेंगल के बारे में समझा दिया। अच्छा जो बच्चे यहाँ पर विजुअली चैलेंज है ना, उनके लिए भी आपका महत्वपूर्ण हो जाता है जो आपकी टू डी शेप्स है, तो बच्चा देख नहीं पाता वो भी कर लेगा इसको यहाँ पर अच्छे तरीके से, ठीक है। तो ये यहाँ पर ज्योमेट्री सिखाने के लिए इसका यूज किया जाता है। स्कूल के अंदर आप लोग इसको देखोगे, वरना खुद भी बना सकते हो जब आप लोग इसकी तैयारी करें, ठीक है।
आगे बात करते हैं जियो जेबरा की बात करते हैं। तो जियो जेबरा बेसिकली आपका एक सॉफ्टवेयर है, जो आपका जियो जेबरा रहता है एक सॉफ्टवेयर रहता है। इसमें हम बच्चों को यहाँ पर शेप्स के बारे में समझाते हैं, चाहे आपकी टू डी थ्री डी कुछ भी हो, इसके अंदर हम बच्चों को यहाँ पर शेप्स के बारे में यहाँ पर समझाना उसको शुरू कर देते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका एक सॉफ्टवेयर जिसका नाम आपका जियो जेबरा। मैंने कभी मोबाइल के ऊपर तो नहीं चलाया, मतलब आप लोग देख लेना, मैंने कभी यूज नहीं किया तो मैं बता नहीं सकता मतलब कैसा होता है, आप क्या पॉजिटिव इसके नेगेटिव है, ठीक है। कंप्यूटर के ऊपर आपका चल जाता है जियो जेबरा, ठीक है। अगला आपका ग्राफ पेपर। ग्राफ पेपर जो आपके सामने बन रहा है, ग्राफ पेपर का सिंपल सा आपको एक मीनिंग समझना है। ग्राफ पेपर का जो सबसे ज्यादा यूज देखने को मिलता है वो रहता है डेसिमल नंबर्स के लिए, ठीक है। तो आपके डेसिमल नंबर के अगर जोड़ने की बात आ जाए, मान लीजिए घटा की भी बात आ जाए, तो अगर आपसे पूछे तो सीधा बता देना कि आपका ग्राफ पेपर यूज होता है, ठीक है। जो आपके डेसिमल नंबर है, मान लीजिए वो point one, point two, point three, इस प्रकार से हम इसको जोड़ना है तो आपके ग्राफ पेपर का यहाँ पर यूज देखने को मिलता है, ठीक है। आगे बात करते हैं आपके डॉट पेपर की बात करते हैं। अब देखिए सामने आपका डॉट पेपर है। अब डॉट पेपर के अंदर मैं कुछ भी लिख सकता हूं। मैंने डॉट पेपर के अंदर लिख दिया यहाँ पर आप पी लिखना है, तो ये मैंने लिख दिया पी। अच्छा और बताओ किसी और का नाम क्या क्या है वो बताओ, ठीक है। अगर मान लीजिए मुझे यहाँ पर लिखना है आ, कुछ और लिखना है, एम लिखना है, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया, ये लिख दिया, ये डॉट डॉट दिख रहे हैं ना सामने आपको, मैंने यहाँ पर एम लिख दिया, ठीक है। तो डॉट पेपर से मैंने यहाँ पर एम सिखा दिए। अब मैं यहाँ पर बच्चों को काउंटिंग भी सिखाता हूँ। देखो काउंटिंग, ये मैंने सात बनाना है तो मैंने यहाँ पर ये सात बना दिया। तो ये देखो मैंने बच्चों को आ, बच्चों को नॉलेज देनी है अल्फाबेट की और इसके क्या नाम है न्यूमेर अल्फाबेट क्या अल्फाबेट की और न्यूमेरिकल की, तो मैंने इसको सिखा दिया। मैं बच्चों को इसमें ज्योमेट्री भी सिखा सकता हूँ। ज्योमेट्री कैसे, देखो मैंने मुझको स्क्वायर बनाना है तो मैंने ये यहाँ पर स्क्वायर बना दिया, ये रहा स्क्वायर। अरे ये तो रेक्टेंगल बनी है भाई <laughs> चलो अगले में बना देता हूँ रेक्टेंगल। ये रहा आपका रेक्टेंगल, ये मैंने बना दिया। तो देखो यार जो आपके डॉट पेपर होते हैं, तो डॉट पेपर से चाहे आपकी ज्योमेट्रिकल शेप्स हो, अल्फाबेट की बात हो, नंबर्स की बात हो, इनको हम सिखा सकते हैं। और दूसरी बात, आप लोग यहाँ पर एक पॉइंट देख रहे हो, सममिति, सिमेट्री, जिसके बारे में मैंने आपको अभी बताया। आप लोग लिख रहे होंगे अपने अपने अलग अलग नाम, ठीक है। एक तो कमेंट ही इसमें नहीं आ रहे, तो आप लोग देखो इसके अंदर सिमेट्री का भी यूज हो सकता है। सिमेट्री मैंने क्या बताई, जो किसी चीज को दो बराबर भागों में काटती है। मुझे दो बराबर भागों में काटना है, जैसे मैंने एम को काटा था, ये दोबारा काट दो एम को। स्क्वायर को काटना है, ये इसको दो बराबर भागों में इधर से काट दिया, या दो बराबर भागों में इधर से काट दिया। तो देखो यहाँ पर सिमेट्री भी सिखाई जाती है आपके डॉट पेपर के अंदर। तो कई चीजें रहती है जो यहाँ पर आपको सिखाई जाती है, जो आपको देखने को मिलती है, ठीक है। इसके बारे में आप लोग समझ गए। आगे देखते हैं भाई, आगे क्या दिया हुआ है। हाँ देखो आई थिंक आपको कंसेप्ट समझ में आ रहे होंगे जो मैं आपको समझा रहा हूँ। देखो ऐसे समझाने पड़ते हैं जैसे आप लोग छोटे बच्चे हो, उसी के हिसाब से समझाने पड़ते हैं, तभी आपके दिमाग में आएगा, ठीक है। और यही आते हैं मतलब आपके एग्जाम में। अब देखो अगले के बारे में बात करते हैं, टेन ग्राम के बारे में बात करते हैं। कौन सा टेन ग्राम? तो टेन ग्राम के अंदर भी हम लोग बेसिकली बच्चों को खेल खेल में ज्योमेट्रिकल शेप्स के बारे में सिखा देते हैं।
हमने कभी नहीं खेला, लेकिन आप लोग जब स्कूल के अंदर चले जाओगे तो आप टेन ग्राम का यूज कर सकते हो। आपको कोई पेपर दे दी जाएंगे टीएलएम के रूप में गवर्नमेंट की तरफ से, जो भी फंड रिलीज होगा उसके अकॉर्डिंग आपको पेपर दे दिए जाएंगे। अच्छा, वो आप लोगों ने वो देखा है जब छोटे से थे तो नाव बनाते थे पानी में तैराने के लिए, हमने वो वाले गेम खेले, नाव बना दी कागज की और फिर उसको नाली में बहा दिया और फिर उसके पीछे पीछे चलते थे, ये देखो भाई नाव चल रही आपके। <laughs> तो नाव बनाते थे। एक वो बनती थी चिड़िया, हवाई जहाज भी बनता था ऐसे, मतलब कागज का मोड़ा उसका हवाई जहाज बनाया। आपने कभी देखा जो हवाई जहाज बना वो ट्रायंगल की शेप में आपका हवाई जहाज बना जो बना, फिर उसको हवाई जहाज को फेंकते थे यूं उड़ाकर, ठीक है। तो ये सब क्या है, ये मतलब टेन ग्राम के यूज में होता था। तो हम लोग ऐसे नहीं कह सकते हम लोगों ने नहीं खेला, हम लोगों ने दूसरा खुराफाती वाले तरीके से खेला। अब देखो इसी के माध्यम से हमें बच्चों को चीजें सिखानी है, खेल खेल में उसको चीजें सिखानी है, पहेलियों के माध्यम से सिखानी है। जैसे मैंने बताया कि नाव बना दी, वो एरोप्लेन बना दिया, आ, ये क्या बनना है देखना <laughs> यार इसकी शेप बताना है कौन सी शेप है, तो ये बना दिया, ये कोई आ, बत्तख लग रहा है, ठीक है, बत्तख की शेप लग रही है। तो बच्चों को खेल खेल में चीजें सिखाती है, मजा आता था ना जब नाव को पानी के साथ चलाते थे या एरोप्लेन ऐसे उड़ाते थे। या इसके अलावा भी आप लोगों ने कुछ बनाया, मतलब मुझे मेरी नॉलेज में दो चीजें जो हमने बनाई थी, ठीक है। तो टेन ग्राम में हम लोग ऐसी चीजें बनाते हैं। अब इसमें देखो यहाँ पर सात ज्योमेट्रिकल फिगर्स होती है, देखो कितनी होती है, सात, एक दो तीन चार पांच छह और सात, सात ज्योमेट्रिकल फिगर्स होती है। पांच तो इसमें ट्रायंगल होते हैं, त्रिभुज होते हैं, एक दो तीन चार और एक पांच होते हैं, एक पैरेललोग्राम होता है और एक आपका स्क्वायर यहां पर होता है, ठीक है। तो ये आपकी सात ज्योमेट्रिकल फिगर्स सबसे ज्यादा देखने को मिलते हैं पैरेललोग्राम में। पांच का भी होता है बट आप लोग सात वाला इसको मानना है, ठीक है। आप लोग समझ गए इसको। हम्म चिड़िया, आ, चिड़िया आ, मुझे मेरी नॉलेज में नहीं है, हमने सबसे ज्यादा नाव बनाई थी और वो एरोप्लेन बनाया था उड़ता वाला, ठीक है। <laughs> अब जिस दिन टीचर बन जाओगे और टीचर बनने के बाद ये मत बनाना अरे तुम्हें कुछ नहीं आता, देख अभी हम बनाते हैं, ये देख एरोप्लेन, बच्चा बड़ा मजा लेता है। देखो यार ये जितने भी मटेरियल है ना, ये इसमें बच्चों को खेल खेल के माध्यम से चीजें सिखाई जाती है। अब ये तरीका बढ़िया है सिखाने का, उसको सीधा फिगर्स बता दी या चीजें रटवा दी या चीजें समझा दी, वो तरीका बढ़िया नहीं है। एक्टिविटीज के माध्यम से बच्चों को चीजें सिखानी है। जैसे मैंने अभी कहा ऊपर आपके लिए सिमेट्री आया, जैसे मान लीजिए आपको सममिति का कोई भी कंसेप्ट आया, सिमेट्री का समझा रहा हो, तो सिमेट्री के लिए आप लोग क्या काम करिए, कोई भी एक्टिविटीज करा दीजिए बच्चों की, कोई भी नंबर ले लीजिए या कुछ और ले लीजिए और फिर इसको कहा कि बेटा इसको दो बराबर भागों में काट दो, बच्चा मजा लेके काटता है इसको, ठीक है। आ, तो हमको एक्टिविटीज के माध्यम से, खेलकूद के माध्यम से बच्चों को चीजें सिखानी है आपकी, ठीक है। अगले आगे आपके डीन्स ब्लॉक आगे, जोल्टन डीन्स के अकॉर्डिंग जो आपके डीन्स ब्लॉक है, देखिए क्या इन्होंने डीन्स ब्लॉक दिए थे, ऐसे आपके डीन्स ब्लॉक रहते हैं, ये छोटे छोटे से, ये दिख रहे हैं छोटे छोटे से, ये आपके डीन्स ब्लॉक रहते हैं इसके अंदर छोटे छोटे से, ठीक है। अब देखिए डीन्स ब्लॉक की हेल्प से सबसे पहले हम बच्चों को क्या चीजें सिखा सकते हैं। देखिए आपने एक बोर्ड मार्क का बोर्ड मार्क्स का रूल पढ़ा है आपका, bracket of division, multiplication, addition और आपका सब्सट्रैक्शन, सभी ने पढ़ा है आपका बोर्ड मार्क्स का रूल।
इस बोर्ड मास के रूल में से बी ओ को हटा दो, बाकी आपका डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन और आपका एडिशन और आपका सब्सट्रैक्शन, जोड़ घटा गुणा भाग। जोड़ घटा गुणा भाग हम आपके डीन्स ब्लॉक की हेल्प से बच्चों को सिखा सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने बना दी तीन, तो मैंने तीन डीन्स ब्लॉक यहाँ बनाई और तीन यहाँ बना दी। अब बच्चे से पूछेंगे बेटा कितनी हो गई, तो बता देगा कि एक दो तीन चार पांच छह, सर छह हो गए। तो देखो एक तो कंक्रीट फॉर्म में हुई, मूर्त अवस्था में हुई, और बच्चों को यहाँ पर खेल खेल के माध्यम से सिखा दी, तो बढ़िया आपकी टीएलएम की सामग्री हो गई ना, ठीक है। तो इसके लिए यूज होता है। प्लेस वैल्यू हम इसके माध्यम से सिखा सकते हैं, स्पेशल अंडरस्टैंडिंग इससे बढ़ती है, फ्रैक्शन की नॉलेज इससे दे सकते हैं। तो कई सारे कंसेप्ट को पूरा करता कौन सा जो आपके डीन्स ब्लॉक होते हैं। हम लोगों ने कभी नहीं सीखे वाले, ठीक है, जो डीन्स ब्लॉक है, ठीक है। हमारी मैडम इतना लेके ही नहीं आती थी स्कूल के अंदर, ठीक है, जो इस प्रकार की सामग्री को लेकर आए, ठीक है। तो इतना सब करानी, I hope आपके जो टीचर्स है उन्होंने भी नहीं करा होगा, ठीक है। इतना ध्यान ही नहीं दिया जाता था डीन्स ब्लॉक के ऊपर। कोई चीज समझी तो ठीक है, समझ में आ गई तो ठीक है, वरना ये हाथ है और देख गाल है और दबा दब उसमें मारना शुरू, ठीक है। या मुर्गे उर्गे बना देते हैं, बड़ी बेइज्जती होती थी लड़कियों के सामने। अगर कोई मुर्गा बनेगा तो देखो कितनी बेइज्जती होती है, ठीक है, लड़कियों के हाथ खड़ा करवा देते। अगला देखते हैं क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर है, इसके ऊपर यहाँ पर नजर डालते हैं, देखिए क्या क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, ठीक है, इसके ऊपर नजर डाल लेते हैं। हाँ, great teacher sir Sachin sir, आप बहुत अच्छे हो, समझदार है। अच्छा, मैं बहुत अच्छा समझदार हूँ, मुझे लग रहा है मेरे अंदर समझदारी नहीं है, ठीक है, अच्छा तो हूँ मैं, लेकिन मुझे लग रहा है मेरे अंदर समझदारी नहीं है। <laughs> कैसे कैसे कमेंट करते हो भाई। आ, अगला देखिए क्वेश्चन, सममिति की अवधारणा, यानी जो आपकी सिमेट्री है, जो अभी मैंने आपको बताई, दो और दो चीजों को बराबर भागों में काटते हैं, सिमेट्री, ठीक है। इसके अवधारणा का परिचय देने के लिए निम्नलिखित में से सर्वाधिक उपयुक्त कार्य नीति कौन सी होगी? सिमेट्री वाली कार्य नीति कौन सी होगी? बच्चों को पेपर मोड़ने वाले क्रियाकलाप कराया जाए। अब देखो मैंने आपसे ये बात बताई, बच्चों को एक्टिविटी कराने वाली चीजें दे दो, अब बच्चों को क्रियाकलाप दे दो। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर कोई पेपर ले लेता हूँ, ठीक है, ये सामने पेपर है। अब मुझे बच्चों को सिमेट्री सिखानी है, तो मैं हम बच्चों से कहेंगे कि बेटा ये देखो पेपर दिख रहा है, फिर बच्चों से पूछेंगे बेटा किसकी शेप दिख रही है, बच्चा कहेगा सर थोड़ी रेक्टेंगल की शेप दिख रही है। अच्छा रेक्टेंगल, चलो इसको दो बराबर भागों में काट दो। तो बच्चा क्या काम करेगा, ये दो भाग बराबर भागों में बांट दिया उसको, ठीक है। तो इस प्रकार से एक्टिविटीज के माध्यम से यहाँ पर बच्चों को चीजें सिखाई जा रही है, ठीक, ये आप लोग समझ गए ना कि हम उसको स्पष्ट परिभाषाएं देनी चाहिए, डेफिनेशन नहीं देनी, ये सिमेट्री होती है डैश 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 ये वाली चीज। जैसे आपका थ्री इडियट के अंदर आमिर खान पूछता है, उसका जो प्रोफेसर होता है वो उससे पूछता है आमिर खान से व्हाट इज मशीन, तो आमिर खान देता है अपनी तरफ से जवाब देता है कि सर मशीन वो होती है जिससे हम लोग यूज करते हैं, हमारे आवश्यकताओं को पूरी करती है। उसका प्रिंसिपल कहता है कहना क्या चाहते हो, क्या मतलब है इसका। दूसरी पर ही आपका कौन बैठा रहता है, क्या नाम है उसका, चतुर्लिंगम, क्या नाम था उसका?
क्या नाम था उसका, चतुर्लिंगम नाम था ना, जो रट्टा मारता था हर चीजों का, उसे कहते तुम खड़ा हो, तो चतुर्लिंगम कहता है sir machine what is dad, दुनिया भर की चीजें बता देता है। तो प्रोफेसर कहता है वाह क्या मास्टर है। तो उसको वो बढ़िया लगता था जो डेफिनेशन सुना दे या जिसको हम लोग डेफिनेशन बता दे, ना कि आमिर खान बढ़िया लगा जिसने चीजों को समझा, समझने वाला बढ़िया नहीं लगा उनको। और आज की डेट के अंदर बच्चा जो कंसेप्ट को समझ रहा है, जो अंडरस्टैंडिंग कर रहा है किसी भी समझ के प्रति, वो ज्यादा कामयाब। अच्छा उसके अंदर कामयाब कौन हुआ, आमिर खान या चतुर्लिंगा? आमिर खान हुआ ना। बोंजो बोंजो क्या नाम था उसका, असली नाम आमिर खान का। बाद में फिर उसके पीछे भागता है, सर मेरा साइन कर दो, आप मेरे सीनियर हो, ये हो वो हो। वरना तो चतुर्लिंगम ने वहां लिख दिया था पानी की टंकी पर ऊपर कि देखना पांच साल दस साल बाद मिलना और फिर कंपेरिजन करते हैं, ठीक है। हैं? फुनसुक वांगडू नाम था उसका आमिर खान का, अच्छा <laughs> ठीक है, फुनसुक वांगडू, ठीक है। तो यहाँ पर हमको उसको एक्टिविटीज के माध्यम से सिखाना है, बच्चों को वाद विवाद में सम्मिलित किया जाए, बिल्कुल ठीक है। देखो डिस्कशन में हम लोग उसको ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जब एक्टिविटी आ गई तो सबसे बड़ी आपका एक्टिविटी है। बच्चों को वर्गों और आयतों के निरीक्षण के लिए प्रोत्साहित किया जाए, नहीं भाई प्रोत्साहित नहीं किया जाए। अभी मैंने पेज फाड़ा, यहाँ पर बच्चा खुद ही सीख जाएगा, निरीक्षण करने की जरूरत ही नहीं है। तो सिमेट्री के लिए सबसे बढ़िया मेथड रहेगा आपका एक्टिविटीज वाला मेथड रहेगा आपका, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अ, अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर हम लोग यहाँ पर नजर डालते हैं, ठीक है। दूध मांगोगे तो खीर देंगे, खीर देंगे, सचिन सर का क्लास छोड़ोगे जाओगे तो चीर देंगे। अरे भाई <laughs> अफजाल अली ने डायलॉग मारा है भाई, किसी को चीरो वीरो मत, सब पढ़ लो यहाँ पर, ठीक है। चलिए देखते हैं अब इसके बारे में नजर डालते हैं। देखिए क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, एक प्राथमिक कक्षा का अध्यापक अपने छात्र को स्थानीय मान, यानी बात हो रही है आपके प्लेस वैल्यू की बात हो रही है, ठीक है। अभी ये प्लेस वैल्यू फेस वैल्यू आपके न्यूमेरिकल वाले के अंदर मैं आपको कराऊंगा, वहां पर यहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो प्लेस वैल्यू पढ़ाने के लिए विविध मूर्त पदार्थों का यूज करता है। अब ये आपके नीचे मूर्त पदार्थ दिए हुए, यानी आपकी कंक्रीट आपके मटेरियल दिए हुए, तो जिसमें सम्मिलित है क्या क्या इसके अंदर सम्मिलित है। एक, एक तो आपको दे दिया डीन्स ब्लॉक दे दिए, एक दे दिया आपको माचिस की तिलियों का गट्ठा दे दिया, बंडल दे दिया बिना जली के आपका, बनावटी आपकी प्रचलित नोट दे दिया यानी करेंसी दे दी, और एक यहां पर गिनतारा यानी कि आपका अबेकस दे दिया। निम्न में से कौन सा मूर्त सामग्रियों का उपयुक्त वर्गीकरण निरूपित करता है, आपको बताना। एओडी समानुपाती सामग्री है या एओडी बीओडी और ए और सी आपकी असमानुपाती सामग्री है, ठीक है। अब ये इसके अंदर आपको बताना है कि दो आपकी जो समानुपाती सामग्री की बात करें कि वो आपके मेटल जो आपके दोनों का जो आपका ये रहता है रेशो रहता है वो यहाँ पर बराबर होता है, और जिसमें बराबर ना हो तो आपका असमानुपाती हो जाएगा। तो बताओ कौन सा इसके अंदर आपका सही हो जाएगा, आंसर बताइए आप लोग इसके अंदर कौन सा आपका सही है, ठीक है। हाँ दो दो अनुपातों की बराबरी किसके अंदर हो जाएगी इसके अंदर, वो बताइए। ए, अच्छा सेकंड भी आ गए, बी भी।
ठीक है, बीबी के साथ आप जा रहे हो। कौन सी बीबी है भाई आपका? ए और बी आपके समानुपाती सामग्री। ए और बी कौन है? डीन्स ब्लॉक और माचिस की तिलिया। बिल्कुल ठीक है, जो आपकी ये माचिस की तिलिया है, आ, ये डीन्स ब्लॉक है और जो आपकी माचिस की तिलिया रहती है, इस प्रकार से इनका जो बंडल है ये आपकी समानुपाती सामग्री है। एक प्रकार का समानुपात रहेगा तो आप लोग जा सकते हो, ये और बी आपकी समानुपाती सामग्री होती है, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला पढ़ते हैं शेप्स के बारे में। देखिए अगर मैं आपको बताऊं शेप्स के बारे में बताऊं, ठीक है, अगर आपको मैं बताऊं शेप्स के बारे में, ये शर्ट ऊपर रख दो, अगर मैं आपको बताऊं शेप्स के बारे में बताऊं, यहां से क्वेश्चन देखिए आपके न्यूमेरिकल के अंदर से अच्छे खासे पूछे जाते हैं। आप लोग क्या काम करना, जो जितनी भी शेप्स रहती है इनकी प्रॉपर्टीज के बारे में जरूर देख लेना कि क्या प्रॉपर्टीज रहती है। मान लीजिए आपका स्क्वायर है तो स्क्वायर की प्रॉपर्टीज क्या है, इसके फॉर्मूले यहां पर क्या है, ठीक है, विशेषता यहां पर क्या है, इसकी हेल्प से हम क्या क्या चीजें कर सकते हैं। तो जरा इसके ऊपर नजर डाल लेना, कुछ नहीं करना, गूगल के ऊपर सर्च करना। मान लीजिए ट्रायंगल आ गया, ट्रायंगल को सर्च करा, ट्रायंगल का फॉर्मूला है, उसको फॉर्मूले को लिख लेना। आपके सामने रेक्टेंगल आया, रेक्टेंगल का आपका फॉर्मूला आ गया, रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी प्रॉपर्टीज आ गई, उसको लिख लेना, ठीक है। ये काम आप लोग जरूर कर लेना। इनसे जुड़े हुए जो क्वेश्चन रहते हैं, न्यूमेरिकल रहते हैं, वो मैं आपको बता दूंगा, क्योंकि आज हमारी पेडागोजी की मैराथन क्लास है, ना कि न्यूमेरिकल वाले। न्यूमेरिकल वाली मैं आपको कल दूंगा, अलग से दूंगा आपको, ठीक है, इसके साथ मिक्स करके नहीं दूंगा। पंद्रह नंबर में आता है, पंद्रह में वो आती है, ठीक है। तो ये जितनी भी शेप्स है, चाहे आपकी इसके अंदर आपकी ये टू डी शेप्स हो, चाहे आपकी थ्री डी शेप्स हो, इन सभी के ऊपर फोटो में लेने का मकसद यही था कि आप लोग इनकी प्रॉपर्टीज, इनके फॉर्मूले को याद कर लेना, टू डी और थ्री डी शेप्स को, ठीक है। इसमें से जो जो महत्वपूर्ण आपके न्यूमेरिकल एग्जाम में आते हैं वो मैं आपको कल करा दूंगा, ठीक है। अब देखिए शेप से रिलेटेड क्वेश्चन कैसा आ जाता है एग्जाम में, वो क्वेश्चन देखते हैं, पेडागोजिकल क्वेश्चन कैसा आ जाता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपका जो पेडागोजिकल क्वेश्चन है उसके बारे में हम लोग यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। एक बच्चे ने फिर आ, पैसे भेजे भेजे अहमद ने पैसे भेजे। आ, मैंने कहा भाई आ, जितने भी स्टूडेंट हो तो प्लीज मुझे आ, ये चैट में पैसे मत भेजा करो, ठीक है। आप लोग पैसों को अभी अपने पास रखिए, आपको जरूरत है पैसों की। आ, मुझे आप लोग जो पैसे देते हो वो उस वाले की जरूरत नहीं है, ठीक है। जब आपका एग्जाम पास हो जाएगा, नौकरी लग जाएगी, तब मैं मांग लूंगा, पहली सैलरी मांग लूंगा अपनी <laughs> तो पहली सैलरी अपनी दे देना, ठीक है। देखते हैं कितनी सारी देंगे। बहुत से बच्चे जो पहले लग गए कहते हैं सर मिलना है आपसे, ये करना है, वो करना है, पहली सैलरी हम आपके कदमों में दे देंगे। कुछ पता नहीं, एक बार जॉब लगने के बाद पता ही नहीं किसी को कुछ भी, ठीक है। पैरों में देने की तो बहुत दूर की बात है, ठीक है। तो अभी मुझे मत दीजिए, हाँ मुझे जरूरत नहीं है अभी आपकी, ठीक है। आप अभी अपने पास रखिए, स्टूडेंट लाइफ है, पता नहीं किस चीज की आपको जरूरत पड़ जाए, आप मुझे आपको देने चाहिए ना कि आपको मुझे, ठीक है। देखिए अगली बात करते हैं, आकृतियों का शिक्षण, यानी जो आपकी शेप्स होती है उसका शिक्षण करते हुए एक शिक्षिका शहर का मॉडल अपनी कक्षा में लेकर आई जो ज्यामितीय आकृतियों से निर्मित था, वह चाहती है। अब देखो शेप्स लेकर आ गई और जो शेप्स का मॉडल लेकर आ गई वो ज्योमेट्रिकल शेप से जुड़ा हुआ आपका जो एक मॉडल था। अब पता नहीं कौन सी शेप्स लेकर आई, ठीक है, मान लीजिए कुतुब मीनार का लेकर आ गई या कुछ और का लेकर आ गई। तो आपको बताना वह चाहती है कि उनके विद्यार्थी क्या करें। अब इसके बारे में बताना उनके विद्यार्थी क्या बात करें उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है।
तो न्यूमेरिकल करा दीजिए भाई, न्यूमेरिकल की कल आएगी आपकी मैराथन क्लास, ठीक है। तो मैंने मना ही नहीं करी, कल कराऊंगा आपको न्यूमेरिकल वाली, ठीक है। अब इसको ऊपर नजर डालते हैं। देखिए मॉडल से ज्यामितीय आकृतियों की पहचान करते हुए कुछ खाली समय बिताए। खाली समय बिताने के लिए टीचर एक्टिविटी थोड़ी करेंगे, इसलिए थोड़ी उसको पैसे दिए जा रहे हैं। गणितीय अवधारणा को विभिन्न अन्य विषय क्षेत्रों से और उनके दैनिक जीवन से जोड़े, बिल्कुल ठीक बात है। जो भी हम बच्चों को चीज में पढ़ा रहे हैं या जो बच्चों को एक्टिविटीज करा रहे हैं, तो सबसे मेन बात है हमको वो एक्टिविटीज करा रही है जो बच्चों के रियल लाइफ से कनेक्ट करती है, उनके वास्तविक जीवन से कनेक्ट करने वाली होनी चाहिए, ठीक है। तो आंसर बिल्कुल सटीक इसमें दूसरा बैठा है। ऐसे और प्रारूप यानी मॉडल निर्मित करेगी जो कि गणित की प्रदर्शनी में प्रदर्शित किया जाए। अरे गणित की प्रदर्शनी में हमें क्या मतलब, हमें तो अपने बच्चों को देखना है ना, हमें प्रदर्शनी से क्या मतलब, ठीक है। ये आपका गलत। गणित में प्रारूप मॉडल की भूमिका को समझे, प्रारूप मॉडल की भूमिका को समझ में क्या करेंगे, ठीक है। मॉडल्स की भूमिका को अगर बच्चों के लिए आया आपका तो समझ लेंगे, वरना हमें जरूरत नहीं है समझने की। आंसर क्या हो जाएगा सेकंड, क्योंकि उनके वास्तविक जीवन से जोड़ने की बात यहां पर हो रही है, ठीक है। अगला बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन स्क्रीन पर। श्रीमान हरि अपनी कक्षा में भिन्न प्रकार की रंगोली के चित्र प्रिंटेड दुपट्टे लेकर आए। गणित में निम्नलिखित में से किन विषयों या विषयों को पढ़ाने के लिए यह सर्वाधिक उपयुक्त संसाधन हो सकता है? देखो कितनी मैं मेहनत कर रहे हैं, कौन? श्रीमान हरि। तो कौन सा तरीका हो सकता है? पोल दे दो भाई इनको। क्या ये आपका फैक्टर्स एंड मल्टीपल्स की बात यहां पर हो रही है, आपके शेप्स एंड पैटर्न की बात यहां पर हो रही है, फ्रैक्शन की बात है, प्लेस वैल्यू की बात हो रही है। तो रंगोली के चित्र लेकर आए श्रीमान हरि, प्रिंटेड दुपट्टे लेकर आए, ठीक है। अब पता नहीं प्रिंटेड दुपट्टे अपने ये मत समझना अपनी मैडम के लेकर आ गए, ठीक है। ये आपके टीएलएम के टाइप्स होते हैं जो बच्चों को सिखाने के लिए यूजफुल होते हैं कि कभी अपने घरवाली के दुपट्टा लेकर आ गए उसी से सिखा रहे हो, पता चला दुपट्टे पर बच्चों ने कलर डाल दिए, घर जाके घरवाली और तोड़ेगी मास्टर की, ठीक है। ये काम नहीं करना। तो ये सर्वाधिक उपयुक्त जो साधन होंगे, रिसोर्स होंगे, क्या हो सकते हैं? देखिए आप लोग जिस सेकंड के साथ शेप्स और पैटर्न, इससे बच्चे को पैटर्न के बारे में समझा जा सकता, समझा जा सकता है। अलग अलग दुपट्टे ले लेगा, उनसे कुछ ना कुछ शेप्स बना देगा और फिर पूछेगा इसको फिल करो, या कोई पैटर्न बना देगा इस प्रकार से, या दुपट्टों से शेप्स बना देगा, कभी ट्रायंगल बना देगा, रेक्टेंगल बना देगा, स्क्वायर बना देगा। तो आपके शेप्स एंड पैटर्न्स के अंदर आपका आ जाएगा, सेकंड से हो जाएगा आपका, ठीक है। बढ़ते हुए आपके एक और क्वेश्चन की ओर, ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है। आपको दिया हुआ है आपका सिमुलेशन सॉफ्टवेयर। यार ये आ, मतलब आज से पहले कभी नहीं आया था, ये जब पेपर आपका पहली बार ऑनलाइन एग्जाम में आया तब से आपके एक सॉफ्टवेयर पूछा गया, सिमुलेशन सॉफ्टवेयर, वरना ये आता ही नहीं है एग्जाम में, ठीक है। बट मैंने इसको क्वेश्चन में इंक्लूड करा दिया, बाई चांस सीबीएसई वालों का क्या पता है डाल दे। सिमुलेशन सॉफ्टवेयर का उपयोग करके निम्नलिखित में से किसको सबसे बेहतर तरीके से पढ़ाया जा सकता है? देखिए अगर सबसे बेहतर पढ़ाने की बात आ जाए, जो एक ही परिमाप वाले विभिन्न आकार ढूंढने की बात होती है वो आपके सिमुलेशन सॉफ्टवेयर की मदद से पढ़ाए जाते हैं, ठीक है। यानी आप लोग कह सकते हो जो दो शेप्स का जो एरिया अगर समान है तो उनका पेरीमीटर भी आपको समान देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इसके लिए आपके सिमुलेशन सॉफ्टवेयर का यूज किया जाता है आ, अगर हमें बच्चों का कंसेप्ट सिखाना है तो, वरना इस इससे ज्यादा क्वेश्चन आपका सिमुलेशन सॉफ्टवेयर ये नहीं आया जो आपका सॉफ्टवेयर पूछा जाता है, ठीक है। तो आप लोग इसके साथ जा सकते हो जो यहाँ पर मैंने आपको आंसर बताया, ठीक। चलिए बढ़ते हुए आपके नेक्स्ट आपके कंसेप्ट की ओर बढ़ते हैं। ये रहा सामने आपकी स्क्रीन पर अगला कंसेप्ट, और ये क्या मिलावट हो रही है दूध के अंदर, क्या मिलावट हो रही है, दूध है लेमन है आपका? <laughs> देखो ये क्या मिलावट हो रही है, इसके ऊपर नजर डालते हैं। यहाँ पर आपके दो कंसेप्ट दिए रहते हैं, एक आपका एग्रीगेशन, एक होता है आपका ऑगमेंटेशन, ठीक है। हिंदी में आप लोग देख सकते हो समुच्चयन या संवर्धन, इंग्लिश के अंदर देखना ज्यादा आप कंफर्टेबल रहोगे। एग्रीगेशन और आपका ऑगमेंटेशन। एग्रीगेशन का मतलब होता है जब हम किन्हीं दो चीजों को यहाँ पर जोड़ते हैं, दो, दो से ज्यादा चीजों को जोड़ते हैं तो आपका एग्रीगेशन हो जाता है, ठीक है। जैसे कोई भी आप दो समान चीजों को जोड़ लिया आपने, मान लीजिए मैंने कहा दो उंगली है, ये दो उंगली, दो उंगली इधर है, और मैंने कहा इनको जोड़ने पर कितनी उंगली हो गई, चार हो गई, तो मैंने उंगलियों का क्या काम कर दिया, एग्रीगेशन हो गया। मतलब ये जो समान चीजों को मैंने यहाँ पर जोड़ लिया तो आपका ये क्या हो जाता है, एग्रीगेशन यहाँ पर हो जाता है। जैसे यहाँ पर पेन है तो दो ही पेन है, दो पेन और यहाँ पर जोड़ दिए तो आपके चार पेन हो जाएंगे, आपका एग्रीगेशन हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं बात करूं ऑगमेंटेशन की, ऑगमेंटेशन का मतलब होता है जब हम किसी एक चीज की क्वांटिटी को बढ़ा देते हैं। जैसे मान लीजिए मेरी उंगली यहाँ पर है और अगर कोई इसको खींच के, नहीं ये तो पॉसिबल ही नहीं है। <laughs> जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक पेन है, तो पेन का इसने क्या काम कर दिया, पेन का जो आगे का इसका ये कैप रहता है पीछे कर दिया, और पीछे करने पर इसकी क्वांटिटी बढ़ गई पेन की, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, ऑगमेंटेशन हो जाएगा। जैसे पता नहीं भाई साहब दूध के अंदर मिला रहे हैं या लेमन के अंदर पानी मिला रहे हैं, तो इसकी क्वांटिटी को बढ़ा दिया, एक चीज को बढ़ा दिया, ठीक है। तो दूध वाले बहुत करते हैं ऐसे कि ज्यादा दूध देना पड़े तो पानी मिला देते हैं उसके अंदर, तो क्वांटिटी को बढ़ा देता है आपका, ठीक है। तो आपका ऑगमेंटेशन हो जाता है जब एक चीज को यहाँ पर बढ़ाए जाते हैं। ये दो कंसेप्ट है जो मैंने आपको बताया, इनसे रिलेटेड ऑप्शन के अंदर भी आपको चीजें देखने को मिल जाती है, ठीक है। अगला कंसेप्ट सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा अगला कंसेप्ट जो आपके सामने स्क्रीन पर दिया हुआ है। आ, केसर आलम सौ रुपए, भाई बच्चे बिल्कुल नहीं मानने पैसे देने से, ठीक है। इसका मतलब खूब पैसे वाले बच्चे हो आप जो इतने खूब धर धर के पैसे दे रहे हो। <laughs> एक काम करो, एक साथ मेरे पास बंडल भिजवा दो दस बीस लाख का, वो वो ज्यादा बढ़िया रहेगा। <laughs> अरे भाई अपने लिए रखो, बहुत चीजों की जरूरत होती है, अपने लिए इस पैसों को रखा करो। मैं तो वैसे भी खुश हूँ अगर आप लोग इतने लाइव आते हो, इतना सब चीजें, इतना प्यार सपोर्ट है तो उसमें ठीक है। और वैसे भी ऊपर वाला मुझे दे ही रहा है आपके, ठीक है। तो बाकी आप लोग प्यार बनाए रखिए बस, आप पैसों की मुझे आप जो आप लोग देते हो लाइव क्लास में चैट की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। आप किसी जरूरतमंद को दे दीजिए जो इसकी जरूरत है जिसको, ठीक है। अब देखिए मैथ्स के हम तीन स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं, तीन संरचनाओं के ऊपर बात कर लेते हैं जो मैथमेटिक्स के अंदर बेसिकली देखने, देखने मिलते हैं, खासकर आपके प्राइमरी लेवल के अंदर, ठीक है। देखिए पहला आपका एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर, बीजगणितीय संरचना, सभी को आपको पता है इसके अंदर क्या होता है, जो भी आपके बेसिक कंसेप्ट होता है, जोड़ घटा गुना भाग, या जो ऊपर आपका संक्षिप्त उद्देश्य जो आपका बताया गया जॉर्ज पोलिया के अकॉर्डिंग, जहां पर बच्चों को एल्जेब्रिक मैथमेटिक्स की नॉलेज देनी होती है, जोड़ घटा गुना भाग उनके रियल लाइफ से कनेक्ट करने वाली चीजें। अगला आपका क्रमिक संरचना, क्रमिक संरचना के अंदर क्या होता है, सीरियलाइजेशन, जब बच्चा यहाँ पर सीरीज में सीखता है, असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर यहाँ पर सीखता है, ठीक है। एक होता है आपका तल्लूप संरचना, यानी कि आपका टोपोग्राफी होता है, ठीक है। टोपोग्राफी होता है यानी जो आपका सीमा समीपता का जो आपका सिद्धांत बताता है। अब टोलोग्राफी के अंदर क्या होता है, इसमें निटिक, नि, निकटता के बारे में बताया जाता है, समीपता के बारे में बताया जाता है। जैसा आप लोग देखते हो ना, आपके न्यूमेरिकल के अंदर क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा सौ के सन्निकटवा मान है, सौ के सन्निकटवा मान है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन आपके न्यूमेरिकल में आते हैं। कल मैं आपको बताऊंगा न्यूमेरिकल के अंदर। तो ये क्या हो रहा है, ये आपके समीपता का सिद्धांत है, यहां पर समीपता के बारे में पूछा जा रहा है आपसे, ठीक है। तो ये तीन आपकी स्ट्रक्चर थी जो मैंने यहां पर आपको बताई। अब जरा एक क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर ले लेते हैं, ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन, इसके ऊपर यहां पर नजर डालते हैं, ठीक है। हाँ, गुरुदान करना महादान है, अच्छा ठीक है। अरे गुरु <laughs> गुरु जब मांगे तभी तो, या अपने आप ही गुरु को भर के दे रहे हो, ठीक है। जब कुछ मांगेगा तभी तो देगा, जिस दिन मांगूंगा उस दिन दे दिया करो, ठीक है। <laughs> गुरुदान महादान, वे कलाकार भाई। <laughs> किसी गणितीय संरचना के अंतर्गत विभिन्न प्रत्यय जैसे सीमा, समीपता या निकटता, इसको आदि को सम्मिलित किया गया। यार ये कितना सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है, इसका आंसर भी नहीं बताने का मन कर रहा, ठीक है। चलो देख लो, टोपोग्राफी जो अभी मैंने आपको बताया, तो आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड आंसर सी हो जाएगा। तो बहुत आसान क्वेश्चन था आपके सामने, ठीक है। ठीक है भाई, इंग्लिश की मैराथन करवा दीजिए। आ, कल न्यूमेरिकल की आएगी, देन उसके बाद आपकी सोशल साइंस की पेडागोजी मैराथन क्लास आएगी, उसके बाद इंग्लिश करवा दूंगा आपको, ठीक है। आ, मैंने कहा हुआ है तो मैं उसको करवा दूंगा, ठीक है। अब बात करते हैं आपके मेजरमेंट के बारे में बात करते हैं, मापन के ऊपर बात करते हैं। अब देखिए मेजरमेंट का एक क्वेश्चन आपके न्यूमेरिकल के अंदर आता है, एक क्वेश्चन आपका पेडागोजी के अंदर देखने को मिल जाता है। मेजरमेंट यानी मापन के बारे में हम बच्चों को क्यों समझाते हैं मेजरमेंट के बारे में? अगर हमको मेजरमेंट के बारे में नहीं समझाएंगे बच्चा को समझ ही नहीं पाएगा। यहाँ पर अगर मान लीजिए मैं यहाँ पर मेजरमेंट के बारे में कुछ भी चीज यहाँ पर बोल रहा हूँ, ठीक है, जैसे मैंने आपसे एक एग्जाम बोल दिया, ठीक है, एग्जाम मैंने यहाँ पर बोल दिया। एग्जाम क्या होता है, जिनको हम लोग आ, सच मान लेते हैं बिना किसी प्रूफ के। मैंने एग्जाम ये ले दिया, मैं डेली सौ किलो दूध पीता हूँ, ठीक है। अब क्यों पागल बना रहे हो भाई, एग्जाम वहां पर उसको सच माना लगा, तो मानो मैं डेली सौ किलो दूध पीता हूं। अब यहां पर आपको फिर कंजेक्चर का यूज करना है, जो एग्जियम को यहां पर प्रूफ करते हैं यहां पर आपके, ठीक है। अब कंजेक्चर यूज करने के लिए आपको देखना पड़ेगा यार सौ किलोग्राम इन्होंने दूध की बात कही है या एक किलोग्राम दूध की बात कही है, या इसको किलो उसमें मीटर में बात की हुई है, किलोलीटर को, या मीटर में बात की हुई है। तो आप लोग चीजों यहां पर फिर क्या काम करते हो, प्रूफ करते हो, एग्जियम को प्रूफ करते हो, ठीक है। वरना आप लोगों को मैं कहूंगा सौ किलो दूध, कहेगा जी हाँ इसका पेट फट जाएगा सौ किलो दूध पीने में, ठीक है। तो बेसिकली अगर आप लोग मापन के बारे में, मेजरमेंट के बारे में नहीं जानोगे तो आप लोग चीजों के कंसेप्ट के बारे में नहीं जान सकते, उसकी क्वांटिटी के बारे में आप लोग नहीं जान सकते। तो छोटे बच्चों को हमको मेजरमेंट सिखाना बहुत जरूरी होता है, वरना उसको पता ही नहीं है कि कौन सी क्वांटिटी में कितना होता है कौन सा नहीं होता है। तो मेजरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और खासकर प्राइमरी बच्चों के लिए तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है आपका, ठीक है। अब देखिए मेजरमेंट से रिलेटेड कैसे क्वेश्चन आते हैं आपकी स्क्रीन पर, उसके ऊपर यहां पर नजर डाल लेते हैं, ठीक है। हाँ ठीक है भाई, नजर डालते हैं।
चलिए देखते हैं इसका क्या क्वेश्चन है जो सामने आपकी स्क्रीन पर है। आप प्राथमिक श्रेणी के बच्चों के लिए सन्निकटन एवं अनुमान की समझ निम्नलिखित संकल्पनाओं के किस संकल्पनाओं के विषय की ओर ले जाएगी। अब देखो यहाँ पर क्या बात हो रही है, अप्रोक्सीमेशन की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? सन्निकटन की बात हो रही है और एस्टिमेशन की बात हो रही है। आपके एनसीईआरटी के सिलेबस में आपको दिया हुआ है। अब ये कंसेप्ट हमको समझाने हैं, तो किस संकल्पना की ओर हमको उसको लेकर जाना पड़ेगा? क्या हमको उसको ट्रांजिटी ट्रांजिटिविटी की ओर लेकर जाना पड़ेगा, या जहां पर आपके संबंध बनाने की बात हो रही है बिल्कुल लेकर जाना पड़ेगा। एनसीईआरटी इसके ऊपर तो पूरा फोकस करती है। मेजरमेंट के ऊपर हमको उसको लेकर जाना पड़ेगा, ले जाना पड़ा, पड़ेगा भाई, तभी तो बच्चा यहाँ पर अनुमान लगाएगा, ठीक है। उसके अलावा पैटर्न, तो क्या पैटर्न की जरूरत यहाँ पर पड़ रही है? किसी प्रकार के पैटर्न की जरूरत आपके अनुमान इसमें अंदर लग रही है, अनुमान के अंदर, अप्रोक्सीमेशन के अंदर नहीं लग रही है आपकी, ठीक है। तो किसके साथ आप लोग जाओगे, या कैलकुलेशन के साथ आप जाओगे? तो इसमें से ऑप्शन बताइए क्या आंसर हो जाएगा। दो तो ऊपर मैंने बता दिए, बाकी बताइए आप लोग किसके साथ यहां पर जा रहे हो, ठीक है। सेकंड, फोर्थ, सेकंड और फोर्थ कौन सा है भाई आपका? सेकंड तो आपका ये रहा ए, बी और सी। आ, आपने पैटर्न को लिखा हुआ है तो पैटर्न इसके अंदर आपके नहीं होंगे, नमूने नहीं होंगे, उसकी जगह कैलकुलेशन होगा, ए, बी और डी हो जाएगा आंसर। तो आप लोग जी फोर्थ के साथ यहां पर जी, ठीक है। थोड़ा सा पानी में पी लेता हूं, उसके बाद फिर आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूं। पता नहीं भाई ये होठ कब जाके ठीक होंगे, तब तक अगला क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर है, इसके ऊपर यहां पर नजर डालिए, ठीक है। राहुल झा सर आप अपनी खड़ा होके मत पानी पीजिए, आप स्वस्थ रहेंगे तो सब ठीक रहेगा। और संस्कृत का एक क्लास चाहिए। अच्छा राहुल, <laughs> एक संस्कृत की मैराथन आप पहले देख लीजिए, ठीक है। चलो एक आपकी मैं बात मान लेता हूँ कि मैं जो है ना खड़ा होके पानी नहीं पीता, मैं बैठ के पी लेता हूँ, ठीक है। तब तक सामने स्क्रीन पर क्वेश्चन आ गया, इसके ऊपर नजर डालिए। आपकी कक्षा में एक विद्यार्थी यह आशय निकालने में सक्षम है कि अगर जो आपका समुच्चय यहां पर दिया हुआ ऑब्जेक्ट दिया हुआ है, ए में समुच्चय बी की तुलना में अधिक वस्तु है, यानी कोई ऑब्जेक्ट है, जैसे मान लीजिए गिलास में पानी है, इसमें ज्यादा वस्तु है बजाय मेरे हाथ के, ठीक है। और आपके ऑब्जेक्ट बी में समुच्चय सी की तुलना में अधिक वस्तु है, मान लीजिए आपके हाथ में कोई ऑब्जेक्ट है उसमें ज्यादा वस्तु है, तो सी की तुलना में निम्नलिखित में से विद्यार्थियों द्वारा मापन के कौन से सिद्धांत को उपार्जित करने की संभावना दिख रही है? बताओ भाई। प्रोपोर्शनल आपकी थिंकिंग, आपकी आ, कम, कौन सा आपका दिया हुआ है, वहां पर दिया है कर्म विनिमयता आपको दिया हुआ है, ठीक है, इधर से लाइन नहीं पड़ रही, संरक्षण और आपका संकरामिता आपको दिया हुआ है, ट्रांजिविटी आपको दिया हुआ है। बताइए सही आंसर। अच्छा ठीक है।
माँ बाप माँ बाप को दो, गुरुदान को, गुरुदान सबसे बड़ा दान है। माँ बाप को तो देना चाहिए भाई आपका, ठीक है। मुझे भी दे देना, आधी सैलरी दे देना, आधी पेरेंट्स को, आधी मुझे, पहले उनको दे देना पूरी, उसके बाद दूसरी मुझे। <laughs> लगे पड़े हो वैसे जी। <laughs> कहा गया मेरा पेन? चलो इसका आंसर आप लोग किसके साथ जा रहे हो? आ, बी के साथ आप जा रहे हो, फोर्थ के साथ भी आप लोग यहाँ पर जा रहे हो, ठीक है। आ, इसके अंदर बी कौन सा दे रहे हो? कर्म विनियमता। अरे यार कर्म विनियमता कैसे हो जाएगी? देखो प्रोपोर्शनल थिंकिंग ये तो आपके होने से रही। आनुपातिक विवेचन की इसके अंदर बात की जाती है, ये आपके किसने कंसेप्ट दिया था? ये दिया था आपका जीन पियाजे ने, ये कंसेप्ट दिया था जो आपका अनुपातिक विवेचन था, ठीक है, जो आपके प्रोपोर्शनल आपकी रीजनिंग है, प्रोपोर्शनल थिंकिंग के नाम से भी जिसको जाना जाता है, ठीक है। आपके यहाँ पर क्रम विनियमता की बात नहीं होती, क्रम के अकॉर्डिंग बात नहीं होती, यहाँ पर सीधे आपकी बात हो रही है, आपके ट्रांजिटिविटी की बात हो रही है, संक्रामिता की बात हो रही है, जो आपका छोटा बड़ा है। ऊपर मैंने आपको इसको एक्सप्लेन करा था, I think हमारा सेकंड या थर्ड क्वेश्चन ही था जब मैं आपको एक्सप्लेन करा था ट्रांजिटिविटी के बारे में, संक्रामिता के बारे में, छोटा बड़ा जब आपको दिखाया हुआ था, जो आपको ऊपर क्वेश्चन है शायद एक्स और वाई करके कुछ ऐसा क्वेश्चन था, तो आंसर आपका फोर्थ है। यहाँ पर आपको ये देखना है कि ए ए बी से बड़ा है, बी सी से छोटा है, तो आपका ट्रांजिटिविटी है यार, यानी ऊपर वाला क्वेश्चन आपने देखा नहीं सही से, ठीक है। फोर्थ इसके अंदर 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 आंसर आपका ठीक है, ठीक है। अगली बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन। प्राथमिक स्तर के विद्यार्थियों को मापन यानी मेजरमेंट की अवधारणा से परिचित कराने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक उपयुक्त रहेगा? बताओ भाई, मेजरमेंट के लिए कौन सा सबसे उपयुक्त रहेगा, उसके बारे में नजर डालते हैं। चलो नजर डालते हैं। ऐसे क्रियाकलाप आयोजित कीजिए जो परिशुद्ध एवं सटीक मानक पर आधारित हो, ठीक है, ऐसे नहीं करवानी चाहिए हमें, ठीक है, अगर हम बच्चों को मापन सिखा रहे हो। देखो यहाँ पर आ, सटीकता की बात आती है, लेकिन मैंने कहा था अगर प्राइमरी की बात आ जाएगी ना तो उसमें प्राइमरी पर आपकी सटीकता नहीं आती, उस पर आपका अनुमान लगाना आता है। मापन की विभिन्न इकाइयों की परिभाषा यानी डेफिनेशन दीजिए, डेफिनेशन को तो देखते गलत कर देना आप लोगों को, ठीक है। अगला आपका ऐसे क्रियाकलाप आयोजित कीजिए जिनमें अमानक तकनीकों का उपयोग हो और जो आपके वास्तविक जीवन की वस्तु का मापन कर सके। ये भी नहीं होगा भाई आपका, अमानक आपकी तकनीक की बात आ गई, नॉन स्टैंडर्ड टेक्निक की बात आ गई, तो हमको ऐसी टेक्निक यूज नहीं करनी, आपकी अमानक हो या आपकी मानकीकृत हो, किसी प्रकार की ये आपको दिख जाए, इस प्रकार की टेक्निक का यूज नहीं करना, ठीक है। हमको बच्चों को आकृतियों के विभिन्न टुकड़े दे दो, जो शेप्स होते हैं उसका अलग अलग टुकड़े दे दो और स्केल का उपयोग कर उन्हें उनकी भुजाएँ मापने के लिए कह दो। सबसे जो आपका अप्रोप्रिएट आया फोर्थ वाला सबसे ज्यादा आपका अप्रोप्रिएट आपको देखने को मिला है, ठीक है।
ठीक, इसके ऊपर देखते हैं जो सबसे ज्यादा अप्रोप्रिएट आपको मिला है, फोर्थ आपको देखने को मिला है, ठीक है। देखो आपस में ज्यादा लड़ाई वड़ाई मत करो, ठीक है, थोड़ा क्लास में ध्यान लगा लीजिए, इतना आपस में मत लड़िए, ठीक है, क्लास में ध्यान लगाइए। मेजरमेंट के लिए सबसे बढ़िया क्या रहेगी? अब देखिए हमें बच्चों को कोई भी चीज अगर मेजरमेंट सिखानी है, हम सीधे नहीं सिखा सकते उसको मेजरमेंट किसी भी चीज के बारे में। हमसे पहले हमको पहले उसको यूज करना पड़ेगा और कुछ लोकल रिसोर्सेज का यूज करना पड़ेगा। मान लीजिए हमें यहाँ पर स्केल की जरूरत दे दी, किसकी मापनी स्केल का यूज करने की जरूरत दे दी, डायरेक्ट स्केल के ऊपर लेकर मत जाइए छोटे बच्चों को। पता है कैसे सिखाओ, मेजरमेंट सिखाना है। मान लीजिए आपको लेंथ वेट के बारे में सिखाना है, उसके मेजरमेंट के बारे में, अपने हाथ का यूज करो, इससे आप लोग उसको सिखा सकते हो। बच्चे के लिए पेन का यूज कर सकते हो। तो जो आपके स्टैंडर्ड जो आपकी टेक्निक रहती है, जैसे आपका स्केल वगैरह, उसको बाद में यूज करना है। जैसे हमें बच्चों को सिखाना है कौन सी चीज बड़ी है, कितनी हाइट है, तो हाथ से उसको पहले सिखाइए, ठीक है। उसके बाद फिर आप लोग इसके ऊपर जा सकते हो। आ, आंसर फोर्थ हो जाएगा क्योंकि बाकी तीन तो वैसे ही ज्यादा नेगेटिव आपको दिए हुए। अगला क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है, इसके ऊपर यहां पर नजर डालते हैं, ठीक है। चलो भाई, अगला आपको दिया हुआ है कि प्राथमिक स्तर के विद्यार्थियों को लंबाई मापने की अवधारणा यानी लेंथ मापने का कंसेप्ट का परिचय कराने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप उपयुक्त है। देखते हैं भाई आपका, विभिन्न वस्तुओं की लंबाई मापने के लिए बच्चों के बालिशत का उपयोग, यानी उनके देखो जो अभी मैंने आपको बताई उनके हैंड्स का उपयोग अलग अलग वस्तु को मापने के लिए, जैसे पहला उपयोग आपका हाथों का हो गया, अभी मैं आपको बता रहा था सेम ऑप्शन के अंदर आपका आ गया, ठीक है। तो जो बातें मैं आपको समझाता हूं ना उनको ध्यान से सुना करो, बहुत सी चीजें एग्जाम में आती है जो मैं मुंह से बोलकर आपको समझाता हूँ, ठीक है, क्योंकि समझ पर आधारित आपका पेपर है, तो उसका यूज करना चाहिए। विभिन्न वस्तुओं की लंबाई मापने मापने के लिए एक मीटर स्केल का उपयोग करना चाहिए। इसके बाद होता है आपका, बाद में आपका होता है जो आपके स्टैंडर्ड इस प्रकार की टेक्निक का यूज किया जा रहा है। विभिन्न वस्तुओं की लंबाई मापने के लिए पेंसिलों, पेन इत्यादि का उपयोग करना चाहिए। आ, इनका आप लोग यूज कर सकते हो एक बारी को, तो आप लोग इसके अंदर जा सकते हो ए और सी के साथ, ठीक है। ए और सी आंसर यहां पर आपका सी हो जाएगा। इसके बाद फिर आप लोग मीटर या जो भी मतलब स्टैंडर्ड जो आपके मेथड होते हैं या जो आपके जो होते हैं संसाधन होते हैं उसका यूज आप लोग यहां पर कर सकते हो, ठीक है। अगला कंसेप्ट सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा आपके सामने अगला कंसेप्ट, तुलनात्मक जमा और तुलनात्मक घटा, कंपैरिजन एडिशन और कंपैरिजन आपका सब्सट्रैक्शन की यहां पर बात हो रही है। कंपैरिजन एडिशन में यानी तुलनात्मक जमा में आपको सीधा ही रखना है, जहां पर हमको ये देखना है कि किसके पास कौन सी चीज ज्यादा है, यानी तुलनात्मक रूप से यानी कंपैरिजन करके हमें जोड़ के बारे में सीखना है। मैंने कहा मेरे पास आपके क्या है, मेरे पास दो आपके क्या है मोबाइल है और आपके पास क्या है एक यहां पर मोबाइल है, ठीक है। तो यहां पर क्या काम कर दिया, अगर मैं यहां पर इन दोनों को जोड़ रहा हूं, ठीक है, इन दोनों को जोड़ के बारे में यहां पर बता रहा हूं, तो आपका कंपैरिजन एडिशन हो जाएगा। अगर इनके घटा के बारे में बता रहा हूं तो आपका ये कंपैरिजन आपका सब्सट्रैक्शन आपका हो जाएगा, ठीक है।
अगर मैंने लिख दिया कि भाई मेरे पास तो दो मोबाइल है, अगर मैंने लिख दिया मेरे पास दो मोबाइल है और आप लोगों के पास मेरे मुकाबले में आ, चार मोबाइल है किसी के पास, वैसे होंगे नहीं मुझे पता है, लेकिन मान लीजिए लिख लेता हूं, तो अब मुझे आप मुझे बताइए कि मेरे कंपैरिजन में आपके पास कितने मोबाइल ज्यादा है, तो कितने मोबाइल आप लोगों के पास ज्यादा है? अब ये मत कहना सर दो है, ये आसान चीज नहीं पूछ रहा, मैंने पूछा कितना ज्यादा है। यहां पर बात हो रही है किसके कितने की ज्यादा बात हो रही है, वहां पर तो सीधा बता दिया भाई मेरे पास इतने आपके पास इतने, तो आपका कंपैरिजन एडिशन हो गया, या इतने में से इतने घटा दिए तो कंपैरिजन सब्सट्रैक्शन हो गया। अब मैं बात कर रहा हूं कितने ज्यादा है, तो यहां पर कितने ज्यादा हो जाएंगे, दो आपके पास ज्यादा है, ठीक है। या अगर मैं पूछूं कितने कम है तो आपके कितने कम हो जाएंगे इसके अंदर से, आपके पास ये तो छोटा नंबर है, बड़ा नंबर ले सकते हो आठ और चार, तो आपके पास चार आपके कमी हो गई, तो आपके यहां पर कमी की बात होगी, यानी आपके टेक अवे सब्सट्रैक्शन की बात होगी। जब बात आ जाएगी कितने की बात आ जाएगी, ठीक है, खाली सीधा जोड़ घटा की बात आ जाएगी तो आपका ऊपर वाला है, ठीक है। अब बात करते हैं अगले कंसेप्ट की ओर। अब जो मैंने ऊपर दो कंसेप्ट आपको बताया ना, ये take away addition, take away subtraction वगैरह जो बताया, पता नहीं एग्जामिनर क्यों नहीं पूछ रहा, क्या इनसे नाराजगी हो गई थी ऑनलाइन पेपर के अंदर, ठीक है, बट ऑफलाइन में पूछे जाते थे आपके, तो मैंने इसलिए इनको इंक्लूड कर दिया, बाई चांस एग्जाम में आ जाए तो आप लोग इसको यहाँ पर कर सके, ठीक है। हाँ ठीक है। प्रिय गुरुजी एक बात कहने की कृपा करें। ठीक है बताइए जी कि आपने जो प्राथमिक के लिए सीडीपी मैथ्स हिंदी इंग्लिश पढ़ा है, क्या उसको ही जूनियर के लिए पढ़ना है, कोई अंतर तो नहीं है? जी नहीं, सीडीपी मैथ और हिंदी और इंग्लिश की आप बात कर रहे हो, सेम आपको अपने जूनियर के लिए भी पढ़ना है, चाहे आपका सोशल साइंस भी हो और चाहे आपका साइंस भी हो। मैथमेटिक्स की अगर मैं बात कर रहा हूं, मैथमेटिक्स आपका प्राइमरी लेवल के लिए आपका, ठीक है, लेकिन सीडीपी लैंग्वेज और जो आपने लैंग्वेज था आपका, ये आपकी कोई भी लैंग्वेज है वो आपकी दोनों पेपर के लिए आपकी काम आएगी, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दी, ठीक। चलिए अब बात करते हैं, यहां से एक एक कंसेप्ट से आपके एग्जाम में जरूर देखने को मिलता है क्वेश्चन। चार सॉरी पांच आपके ये कंसेप्ट होते हैं, जोड़ घटा गुणा भाग और आपका फ्रैक्शन। यहां से एक एक नंबर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, यानी इन इन कंसेप्ट से मान के चलिए एग्जाम में अगर मरे से मरा भी अगर मैं देखूं आपके दो तीन नंबर कहीं नहीं गए। इनसे संबंधित कैसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है, अब देखिए जरा मैं उसके ऊपर नजर डालता हूं कि कोई चीज बच्चे ने घटा दी, कोई चीज गलत जोड़ दी या टीचर को गलत तरीके से समझा दी, ऐसा क्वेश्चन आपका एक पेडागोजिकल क्वेश्चन देखने को जरूर मिलता है। तो ये मान के चलिए दो तीन नंबर आपके कहीं नहीं गए इन वाले कंसेप्ट से। अब देखो मैं आपको बताता हूं कैसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, इनके ऊपर नजर डालते हैं, क्योंकि यार इसके अंदर कुछ ऐसा है भी नहीं सिखाने के लिए आप लोगों के लिए। सीधा क्वेश्चन आपके सामने आएगा, आप लोग उसका आंसर बता दोगे। जैसा क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर है ये रहा। जब बच्चों को दो भिन्नों यानी दो फ्रैक्शन को जोड़ने के लिए कहा जाता है तब एक सामान्य त्रुटि है जो गणित का शिक्षक अक्सर पाता है। क्या पाता है? यह है कि बच्चे अंश को अंश के साथ और हर को हर के साथ जोड़ते हैं। ऐसा हम लोग भी करते थे। मान लीजिए दो मैंने यहाँ पर फ्रैक्शन ले दिए, दो बटा तीन और यहाँ पर मैंने ले दिया चार बटा पांच। तो मैंने कहा कि बेटा इनको जोड़ो, तो बच्चा क्या काम करेगा, अगर इनके जोड़ने की बात आ रही है ना, दो में चार जोड़ के जोड़ देगा छह और पांच में तीन जोड़ के जोड़ देगा आठ जोड़ देगा। क्योंकि छोटे बच्चे ने एडिशन के बारे में तो सीखा हुआ है, बट उसके फ्रैक्शन का कंसेप्ट नहीं आया कि आप पहले नीचे एलसीएम लेंगे फिर उसके बाद ऊपर गुणा भाग करेंगे तब जाके हमारा ये निकलेगा। तो हम सभी ने मतलब जब हम भी छोटे रहे होंगे ऐसी गलती सभी ने करी होगी, ठीक है। तो ऐसी गलती ज्यादातर बच्चे पाते हैं। तो उसने कहा कि जो ऐसी गलती है, ऐसी त्रुटि है, इसका सबसे संभावित कारण क्या हो सकता है? आप लोग बताइए, इसका सबसे संभावित कारण की अगर मैं बात करूं, थर्ड के साथ जा रहे हो, थर्ड ही देखते हैं, प्राकृतिक संख्याओं के योग से संबंधित बच्चों की पूर्ण समझ। बिल्कुल ठीक बात है, जो आपके नेचुरल नंबर आपको दिए हुए हैं, इनके योग यानी इनके जोड़ से संबंधित बच्चों की पहले की समझ है। अब बच्चे ने यहाँ पर जोड़ के बारे में सीख लिया कि कैसे नंबर्स को जोड़ा जाए, नेचुरल नंबर्स के जोड़ने की बात आ गई और सीधा यहाँ पर जोड़ दिया फ्रैक्शन के सवाल के अंदर। तो बच्चा इसलिए गलती कर जाता है। फिर टीचर बच्चों को बताता है, फ्रैक्शन के बारे में समझाता है, नहीं भाई बेटा फ्रैक्शन ऐसे नहीं होता, ऐसे ऐसे लेते हैं, कल सचिन सर भी समझाएंगे मैराथन क्लास में न्यूमेरिकल के अंदर। तो ये यहाँ पर जो बेसिकली बिल्कुल ठीक दिया आपने, थर्ड आंसर हो जाएगा। यहाँ पर बच्चों की पूर्ण समझ उनके काम आ रही है, प्रीवियस एक्सपीरियंस उनका काम आ रहा है जो उन्होंने एडिशन का सीखा था और यही इसी प्रकार से जोड़ दिया उन्होंने, ठीक है। और देखो मैंने आपको एक एग्जाम्पल बताया होगा, जैसे फ्रैक्शन के बारे में बात हो रही है, किसके फ्रैक्शन के बारे में बात हो रही है, तो फ्रैक्शन को जो एक्टिविटीज के माध्यम से बताना पड़ता है, तो बच्चों को सिखाना पड़ता है, वो कोई नहीं सिखाता। मैंने बताया हमारे पास में केवीएस के बहुत बच्चे आए जो इंटरव्यू देने आए हमारे पहले और सेकंड फेज में, ठीक है। अभी दोबारा उनका बच्चों का रहता है जो अभी पीआरटी वाले और भी बच्चे बच्चे हैं, क्योंकि हमने हाई मेरिट वाले पहले बुलाए थे। अब वहां पर बच्चों को क्या होता है, एक डेमो देना पड़ता है, मतलब केवीएस के सिलेबस के अंदर दिया हुआ है रिटर्न प्लस इंटरव्यू, तो इंटरव्यू में एक डेमो सेक्शन भी और साथ में साथ जोड़ दिया, डेमो और इंटरव्यू। अब डेमो में वहां पर बच्चों को क्या देना होता है, पढ़ाना होता है बोर्ड पर, क्योंकि वहां पर इंटरव्यू में भी पूछते हैं। तो हमने वहां पर उनको या तो टॉपिक दे देता है, और जो आपका मेन इंटरव्यू होता है जो आपके बोर्ड लेते हैं वो भी ऐसे लेते हैं, मतलब ठीक है। तो या तो खुद से टॉपिक लेकर जाओ या टीचर दे देता है। तो वहां पर जो जो बच्चों से हमने मैथ्स के टॉपिक पूछे उन्होंने फ्रैक्शन का कराया, और फ्रैक्शन का रटा रटाया सभी एक ये देते थे क्या कि एक बच्चों ये क्या है, रोटी है, ये क्या है, चॉकलेट है, इसको मैंने अलग अलग भागों में काट दिया। अब बताओ बेटा ये वाला जो टॉफी है किसके पास है, ये वाला फ्रैक्शन कितना निकल गया, सारे के सारे एक ही रटा रटाया लेकर आए। मैंने कहा दो तीन को लपक लिया वहां पर, मैंने कहा अच्छा एक काम करो, ये तो छोड़ो, इसको हटाओ, इसको किसी एक्टिविटी के माध्यम से भी तो समझा सकते हो। फिर उनके तोते उड़ जाए भाई, फिर सोचे यार हम तो घर से रट कर लाए थे वाला, इन्होंने गलत क्यों पूछ लिया। फिर यूं देखे मेरी तरफ <laughs> और मैंने कहा अब जो देखना है देख, अब तू बता भाई। उसके अंदर फिर हमने हमने बच्चों को नोटिस करा कि आ, जो बच्चे हैं वो गलती कर रहे हैं, चीजों को रट रहे हैं, फिर उनको समझाया, फीडबैक दिया।
एप्लीकेशन के अंदर फिर डाली कि भाई अगर आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है खासकर छोटे बच्चों के संदर्भ में, तो आपको एक्टिविटी के माध्यम से समझाना है। अब उसके बाद पता है हमने उनको एक एक्टिविटी समझा दी कि अगर मान लीजिए फ्रैक्शन सिखा रहे हैं तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए कागज है उसको आप लोग यहाँ पर इस प्रकार से फाड़ वाड़ सकते हो। भाई सारों ने वही रट्टा लगा लिया, जो भी पैनल के अंदर आए और जो भी हम उनसे पूछे फ्रैक्शन के बारे में, सर जी फ्रैक्शन ये ये फाड़ा, ये फ्रैक्शन, पूरा का पूरा कागजों का ढेर लगा दिया पर। मैंने कहा ये भाई बढ़िया। तो कितना ही कह लो बच्चों को, कितना ही सिखा लो, रटेंगे है, रट्टा जरूर लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर इसका आप लोग इसके साथ चलिए, थर्ड के साथ चलीजिए। और जो बात मैं आपको समझा रहा हूँ, रटो मत चीजों को। अभी तो आपका CTET का एग्जाम है, उन लोगों का CTET का पास हो गया, केवीएस का रिटर्न निकाल लिया, तब उनका इंटरव्यू के अंदर यह हाल होता था, ठीक है। तो आप लोग सोच सकते हो कितना आगे आपके लिए टफ सिचुएशन बनती है। एक तो बेचारी इतनी रोई थी, हमें ऐसा लग गया पता नहीं क्या इसमें क्या भूत देख लिया इंटरव्यू के अंदर, ठीक है। तो मैं पूछा भी, मैंने कहा सर कुछ मतलब कुछ देख लिया गया इसने भूत ही है। तो इतने डरते हैं भाई इंटरव्यू से। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि अनुभव ही नहीं है बच्चों को। अगर आपको लिया जाए, एक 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 एक्सपीरियंस और बताता हूँ। हमारे पैनल के बाहर बहुत बच्चे बैठे थे, क्योंकि हम लोग तो पैनल के अंदर थे, तो बहुत बच्चे बैठे थे। एक उसके अंदर थोड़ा ओवर स्मार्ट बच्चा बनना था, नहीं इसको ऐसे देना होता है, इसको ऐसे देना होता है, नहीं नहीं ये प्रेजेंटेशन ऐसे देना है, ठीक है। Why do you want to become a teacher, no this is not a good way, this is the right way. मैंने कहा अच्छा भाई बहुत बढ़िया भाई जो है। तो हमारे जो अंदर भाई तो उन्होंने बता दी ये ज्यादा ओवर स्मार्ट बनने, मैंने कहा आने दो भाई, हमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ी। जैसे ही रूम के अंदर गए धड़ाम से गिर गया बच्चा, यो उसके हाथ पैर कांपने लग जाए। मैंने कहा भाई पानी वानी पी ले। तो इतना प्रेशर रहता है भाई, ठीक है। तो क्या ही बताए उसके अंदर। अभी देखना भी और इंटरव्यू आएंगे उसके अंदर देखना, और उनके दिल की धड़कनें बढ़ेगी। कुछ तो यूट्यूब पर मैंने डाल रखे, देख सकते हो आप लोग, ठीक है, मेरे चैनल पर। प्राथमिक गणित कक्षा में भिन्नों की अवधारणा यानी फ्रैक्शन के कंसेप्ट का परिचय के लिए निम्नलिखित रणनीतियों में से कौन सी उपयुक्त होगी? अच्छा आप लोग बताओ, अभी ये क्वेश्चन के माध्यम से बता सकते हो। जैसे फ्रैक्शन का उन्होंने दुनिया भर के कागज फाड़ दिए, या फिर वो बोर्ड पर समझा देते, रटा रटाए जो तरीका है हम लोग पहले पढ़ा रहे हैं। अगर आपके पास कुछ और कंसेप्ट है फ्रैक्शन को सिखाने का, आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, वरना चार सामने आपकी स्क्रीन पर है, इनमें से देखते हैं आप लोग क्या बता सकते हो, इसके ऊपर यहाँ पर नजर डालते हैं, ठीक है। आ, ये क्या है भैया, 400 की पेमेंट करी यूट्यूब रिसर्च, अच्छा आ, ठीक है। अगला है सर बीएड को अब फर्स्ट पेपर देना चाहिए कि नहीं, प्लीज़ बता दीजिए सर प्लीज़। अच्छा उसी के हिसाब से तैयारी करेंगे। यार देखो पेपर देने चले जाओ अपना, ठीक है। पेपर देने में आ, मतलब आपको जाना चाहिए अभी, आ, पेपर देना आप जा सकते हो मेरे अकॉर्डिंग तो, ठीक है। देखिए अब बताओ कौन सा तरीका बढ़िया रहेगा, वो जरा तरीका आप लोग बताइए, किसके साथ जा रहे हो आप लोग? फोर्थ के साथ। चलो देखते हैं फोर्थ। विद्यार्थियों के समक्ष भिन्नों पर इबारती सवाल यानी जो समस्या समस्या रहती है उसको रखना। देखो इबारती सवाल आपके प्राइमरी के अंदर दिए रहते हैं, जो आपके समस्या जो आपके सवाल रहते हैं, ठीक है, इनका हमको यूज करना चाहिए बच्चों के लिए, ठीक है। शब्दात्मक शब्दात्मक रूप से जो आपके इबारती सवाल होते हैं यूज करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर आपकी एक्टिविटी पूछी है फ्रैक्शन सिखाने के लिए सबसे बढ़िया। तो ये तो आपके एक तरीके से रोट लर्निंग की तरफ बढ़ जाएंगे आपके, ठीक है। एक बटा दो और एक बटे चार को निरूपित करने के लिए चित्रों के चार्ट को दिखा दो, वही जो रटाया रटाया चार्ट आता है। आ, संख्या रेखा पर एक भिन्न को निरूपित करना, यह भी आपका रोट लर्निंग में आ जाएगा। कागज मोड़ने के लिए क्रियाकलापों को सममित आयताकार पट्टियों एवं वृत्तीय वर्ताकार कटआउट के साथ करना, ये वाला मेरा ऑप्शन आ जाएगा जो मैंने बताया, जो हमने बताया था कि भाई कागज की हेल्प से आप लोग कर सकते हो आ, अगर आपको बच्चों को ये फ्रैक्शन का कंसेप्ट समझाना है तो आंसर फोर सही हो जाएगा। अगर आप लोगों के पास कुछ और कंसेप्ट हो, देखो बोर्ड ने भी, सीबीएसई बोर्ड ने भी सबसे बढ़िया इसको माना है जो हमने बच्चों के लिए एक्टिविटी बताई। सबसे जरूरी है ये नहीं है कि आपके पास नॉलेज कितनी है, आप उस नॉलेज को कैसे यहाँ पर इंप्लीमेंट करते हो, कैसे उस चीज को, नॉलेज को दूसरे के सामने डिलीवर करते हो। तो नॉलेज होने से कुछ नहीं होता, नॉलेज को किस प्रकार से बच्चों के सामने दे रहे हो वो जरूरी होता है आपके लिए, ठीक है। चलिए, मतलब होनी चाहिए एक टीचर को सब्जेक्ट की नॉलेज होनी चाहिए, बट वो सही प्रकार से उसको यहाँ पर डिलीवर्ड भी कर सके दूसरे बच्चों के सामने, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एनसीईआरटी के अनुसार, एनसीईआरटी के अनुसार क्लास फर्स्ट के विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक अधिगम प्रतिफल नहीं है? यहां पर बात हो रही है आपके लर्निंग आउटकम्स की बात हो रही है। कहा गया, कहा गया भाई आपका, अरे कहा गया लर्निंग आउटकम्स की यहां पर बात हो रही है। देखिए एनसीईआरटी ने जितने भी आपके सब्जेक्ट है, चाहे मैथमेटिक्स हो, साइंस हो, सोशल साइंस हो, लैंग्वेज हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, कुछ भी आपकी हो, सभी के लिए लर्निंग <coughs> सभी के लिए आपके लर्निंग आउटकम्स यहाँ पर निर्धारित किए हुए हैं, ठीक है। लर्निंग आउटकम्स का मतलब है जो बच्चों ने लर्निंग करी, जो बच्चों ने सीखा और सीखने के बाद उनको कितना समझ में आया, कितना उनकी तरफ से मतलब वो चीज उन्होंने ग्रहण करी, ठीक है, ये आपके लर्निंग आउटकम्स होते हैं। मैथमेटिक्स से भी आपके बहुत सारे लर्निंग आउटकम्स दिए हैं, अगर आप लोग उसको पढ़ोगे दिमाग खराब हो जाएगा। एक नंबर के लिए दुनिया भर की इतनी चीजें पढ़ने की जरूरत नहीं है। एनसीईआरटी ने पूरा का पूरा एक बुकलेट, पूरी एक किताब लर्निंग आउटकम्स के नाम से निकाली हुई है। एक नंबर के लिए पढ़ोगे इतनी मोटी किताब <laughs> तो सिंपल सा समझ लो, मैथमेटिक्स के लर्निंग आउटकम्स ये है जिसमें बच्चा चीजों को अच्छे प्रकार से समझ पा रहा है, चीजों को कंसेप्ट से अच्छी प्रकार से सीख पा रहा है, तो ये आपको समझ लो उसके मैथमेटिक्स के लर्निंग आउटकम्स यहाँ पर प्राप्त हो गए। जैसे पचास तक की संख्याओं को पहचानना और लिखना, ठीक है। देखिए अगर आप लोगों ने देखा होगा जो आपके निपुण के लक्ष्य है, किसके, जो आप लोगों ने निपुण पढ़ा हुआ है, तो निपुण के आपके लक्ष्य दिए हुए, ठीक है। तो निपुण के लक्ष्य क्या दिए हुए कि हमको दो हज़ार छब्बीस तक, दो हज़ार छब्बीस तक बच्चों को रीडिंग, राइटिंग और अर्थमेटिक नॉलेज के यहाँ पर ज्ञान देनी है। मैथमेटिक्स के संदर्भ में आपका निपुण क्या कहता है, मैथमेटिक्स के संदर्भ में आपका निपुण कहता है कि जब बच्चा क्लास थर्ड में पहुंच जाएगा, किसमें, जब बच्चा यहां पर पहुंच जाएगा क्लास थर्ड में पहुंच जाएगा, तो क्लास थर्ड के बच्चों को यहां पर नौ हजार नौ सौ निन्यानवे तक की यहां पर संख्याओं की नॉलेज हो जानी चाहिए। इनके यहाँ पर जोड़ घटा के बारे में बच्चों का यहाँ पर पता चलनी चाहिए। मतलब ये टारगेट डिसाइड किए हुए निपुण के अंदर आपके बच्चों के परिप्रेक्ष्य में जो टारगेट डिसाइड किए हुए, ठीक है। तो पचास तक की संख्याओं को पहचानना और लिखना, ठीक है, मान लिया। पुनर्समूहीकरण के बिना बीस तक की संख्याओं को जोड़ना और घटाना, पुनर्समूहीकरण के बिना यानी रीग्रुपिंग के द्वारा अगर बीस तक की संख्याओं को जोड़ना और घटाना सीख रहा है तो समझ लो लर्निंग आउटकम्स प्राप्त कर लिए।
जोड़ की अवधारणा को गुणन तक विस्तारित करना, यानी जो आपकी जोड़ की अवधारणा है उसको मल्टीप्लीकेशन तक आपका विस्तारित करना, ऐसा कुछ नहीं है। किसी दो अंकीय संख्याओं में अंक में स्थानीय मान को पहचानना भी रहता है, तो ये आंसर आपका नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। यहां तक गुणा विस्तारित करने की बात नहीं हो रही, इससे आगे भी आपके बढ़ाने की बात हो रही है आपके, ठीक है। आंसर आपका नेगेटिव, नेगेटिव का भाई आंसर थर्ड आंसर यहां पर आपका सही हो जाएगा। बढ़ते हुए आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन जो सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, इसके ऊपर यहाँ पर नजर डाल लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपको क्या दिया हुआ है, इसके ऊपर हम लोग यहाँ पर नजर डालते हैं, ठीक है। ठीक है भाई, इसके ऊपर देखिए क्या दिया हुआ है। देखिए क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, एक ग्राहक सब्जी विक्रेता के पास सब्जी खरीदने जाता है, वह अस्सी रुपए किलोग्राम के हिसाब से 650 ग्राम पालक खरीदता है। सब्जी विक्रेता मानसिक रूप से 650 को 500 प्लस 100 प्लस 50 में तोड़कर जल्दी से परिकलित कर 40 प्लस 8 प्लस 4 बराबर बावन बताता है, मतलब तोड़ तोड़ के कर दिया। कलाकार आपका सब्जी विक्रेता भी पूरा का पूरा। सब्जी विक्रेता ने निम्नलिखित में से किस गणितीय अवधारणाओं का यहां पर उपयोग करा? बताओ, जो सब्जी बेचने वाला है उसने कौन सी अवधारणाओं का यहाँ पर यूज करा है, ये आपको बताना है। तो ये आपका सब्जी विक्रेता है, बहुत कलाकार है, उस्ताद है, इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। सर जी सुपर चैट का पैसा हमें भेज दीजिए, ड्रीम इलेवन पे डाल देंगे सर, ठीक है। छोटन कुमार प्रजापति, छोटन कुमार आपको छोटा बना दिया जाएगा, ड्रीम इलेवन खेलोगे आप लोग, ठीक है। <laughs> अरे किसी जरूरतमंद को दे दो छोटन। देखो अब इसको ऊपर नजर डालो, किस किस को ऊपर दिया हुआ है। एडिशन, एडिशन इसके अंदर आपका हो रहा है, ठीक है। अगर बात करें आपके एडिशन की, तो एडिशन इसके अंदर आपका देखने को मिला है। रेशियो एंड प्रोपोर्शन आपका देखने को मिला है, अनुपात और समानुपात देखने को मिला है, क्योंकि यहाँ पर जोड़ ही रहा है वो आपका और रेशियो में इसको बना रहा है अलग अलग तोड़ के। अब घटाने की बात यहाँ पर कुछ ऐसा हो नहीं रही, ठीक है। जैसे अगर आप लोग देखोगे तो घटाना तो इसके अंदर आपका नहीं आएगा, भाग आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर उसने क्या काम करा, 80 किलोग्राम के हिसाब से 650 ग्राम को अलग अलग में उसने डिवाइड कर दिया यहाँ पर, ठीक है। तो भाग आ जाएगा, ए बी और डी के साथ आप लोग जा सकते हो, सी इसके अंदर आपका नहीं होगा, ठीक है। सेकंड के साथ आप लोग यहाँ पर जा सकते हो। चलिए बढ़ते हैं आपके सामने नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सामने आपकी स्क्रीन पर, ये आ गया आपके सामने। मेरे फोन में आपके कमेंट धीरे धीरे आते हैं, इसके ऊपर नजर डालते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया सामने आपकी स्क्रीन पर, ठीक है। चलिए भाई बढ़ते हुए आपके अगले क्वेश्चन की ओर। एक बालिका ने भिन्नों यानी फ्रैक्शन के योग पर एक सवाल को इस प्रकार से हल किया। जैसे कोई सवाल था एक बटा दो प्लस एक बटा तीन, उसने क्या, क्या निकाला, दो बटा पांच। अरे ये तो वही क्वेश्चन है जो मैंने अभी ऊपर आपको बताया फ्रैक्शन के बारे में, जो छोटा बच्चा ऐसे फ्रैक्शन जोड़ता है, एक प्लस एक बच्चे ने जोड़ लिया, दो और तीन बच्चे ने जोड़ दिया, सीधा पांच जोड़ दिया। अब देखो उसने सीधा फ्रैक्शन की जगह यहाँ पर क्या काम कर दिया, एडिशन कर दिया। यानी जो एडिशन का कंसेप्ट उसने समझा था उस प्रीवियस नॉलेज को ही यहाँ पर सीधा उसने यहाँ पर यूज कर दिया, ठीक है। तो फ्रैक्शन की जगह एडिशन सीधा कर दिया, जो बच्चों को एडिशन का कंसेप्ट सीखा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन दिए गए संदर्भ के लिए सबसे कम उपयुक्त यहां पर है, वो आपको बताना है।
बालिका दो भिन्नों के योग की कलन विधि के बारे में नहीं जानती, बिल्कुल ठीक बात है। वो दो आपके जो फ्रैक्शन होते हैं इनके योग की कलन विधियों के बारे में बच्चा यहाँ पर नहीं जानता है, इसको आप लोग यहाँ पर ठीक बता सकते हो। आप लोग का किसके साथ आ रहा है, दूसरा और चौथा आता हुआ आपके दूसरे चौथे पर। दो फ्रैक्शन के योग की कलन विधि के बारे में नहीं जानती है, अगर वो जानते होते टीचर बताता हट ये कैसे कर दिया, गलत करा है, एक काम कर पहले इसका एलसीएम ले ले, एलसीएम के बाद फिर ऊपर जो भी आए उसको ऊपर मल्टीप्लाई कर दे, फिर इसमें जोड़ आपस में, ठीक है। तो टीचर बताता फिर कलन विधियों का कलन विधि के माध्यम से, बट उसको नहीं जानती। दूसरा क्या है, बालिका एलसीएम ज्ञात करना नहीं जानती। यार ये, ये तो आपका आ, बिल्कुल ठीक है इसके अंदर, ठीक है। सबसे कम उपयुक्त बालिका एलसीएम करना नहीं जानती, अगर जान जाती तो ऐसी गलती थोड़ी करती। बालिका समतुल्य भिन्नों के बारे में नहीं जानती, यानी जो आपके इक्विवेलेंट फ्रैक्शन होते हैं उसके बारे में नहीं जानती, ठीक है। बालिका संख्याओं के योग के बारे में नहीं जानती है, जो संख्याओं का योग जो आपका रहता है सबसे कम उपयुक्त की अगर मैं बात करूं ये रह जाएगा बालिका जो नंबर्स के योग के बारे में नहीं जानती है, ठीक है, सबसे कम उपयुक्त है क्योंकि नंबर्स के योग के बारे में वो बच्चे यहां पर जानती है, ठीक है। फोर्थ आंसर इसके अंदर आपका ठीक हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आपके एक और क्वेश्चन की ओर, सामने आपकी स्क्रीन पर इसी से जुड़ा हुआ। देखो आपके जोड़ घटा गुणा भाग वाले जो आपके कंसेप्ट है ना, जो आपके फ्रैक्शन के है, तो मैंने बताया यहां से कई क्वेश्चन आते हैं, इसलिए मैं कई सारे क्वेश्चन इसी के लिए आपको करवा रहा हूं ताकि आपको इसके माध्यम से प्रैक्टिस होती जाए, ठीक है। ये कई क्वेश्चन आते हैं और इसका सिंपल सा तरीका है, आप क्वेश्चन को सोल्व करिए, आपका सीधा आंसर यहां पर निकल जाएगा। चलिए अगले की ओर बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर हम बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ गया, ठीक है भाई, अगले के ऊपर बात करते हैं। ये रहा आपके सामने नेक्स्ट। एक विद्यार्थी गुणन पर, किस पर, गुणन पर यानी कि मल्टीप्लीकेशन पर समस्या को निम्नलिखित रूप से हल करता है। यहां पर गुना दी हुई है तो इसने कैसे गुना कर दी इसकी, पांच या पंद्रह और उसकी हासिल एक, तीन दूनी छह और एक सात, इस प्रकार से बच्चे ने गुना कर दी। <laughs> जो भी करे गुना भाई, अब इसने कर दी तो कर दी। अब विद्यार्थी द्वारा जो इसने गलती करी, जो त्रुटि करी, उसका अतिप्राय कारण क्या हो सकता है, बच्चे की गलती का कारण क्या हो सकता है, वो अब आपको बताना है, ठीक है। ठीक है भाई, इसके बारे में देखते हैं क्या कारण हो सकता है। विद्यार्थी दस तक के पहाड़ों को पुनः स्मरण करने में असमर्थ है, गलत। बच्चा दस के पहाड़ों को दोबारा भी याद कर लेगा भैया आपको, ठीक है। हम लोग जब स्कूल में थे तो हमारे मैडम बहुत मारती थी, पहाड़े याद नहीं करते थे, ठीक है। एक तो क्या काम करती थी, जैसे उंगली रहती है ना, इसके बीच में पेन को यूं पकड़ के यूं मोड़ देती थी, बहुत दर्द होता था भाई उससे आपका, ठीक है। या थप्पड़ मारती थी, ऐसे उंगलियों में पेन रख के मोड़ती थी। <laughs> तो अगर पहाड़े याद ना करे तो हम लोग दोबारा भी याद कर लेंगे, चाहे डर की वजह से करे, चाहे अपने हमारी मेंटल एबिलिटी के दम पर करे, ठीक है। अब विद्यार्थियों ने योग की कलन विधि को गुणन में अतिसारित कर दिया। देखिए सेकंड आंसर करा है, जो आ, जो आपकी गलती हुई है उसका सबसे कारण क्या है, जो आपका योग है, जो जोड़ है, तो जोड़ की जो आपकी कलन विधि है, अब देखिए सीधे बच्चों को पता है कि मान लीजिए बच्चे ने जोड़ सीख लिया पैंतीस प्लस तेईस, तो उसको पता है पांच और तीन आठ और तीन दो छह, इस प्रकार से जोड़ करते हैं। अब उसके सामने जोड़ की जगह यहां पर आ गया मल्टीप्लीकेशन का आ गया, यानी गुणन का आ गया, तो भी बच्चे ने ऐसा करा पांच पंद्रह का एक हासिल, तीन दूनी छह और एक हासिल एक, तो यानी उसने योग की जो कलन विधि है, इसलिए तो कहा जाता है कलन विधि ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं मानी जाती, क्रिएटिविटी खत्म कर देती है बच्चों को। इसके गुणन में अति विस्तारित इसको कर दिया, सेकंड आंसर यहाँ पर आपका ठीक हो जाएगा, ठीक है। हाँ सचिन सर दिल से शुक्रिया। D S S B T G T maths और साइंस का न्यू कंप्लीट बैच स्टार्ट करने दो प्लीज़ सर। मनदीप फ्रॉम राजस्थान। ठीक है भाई मनदीप, मैं कहूँगा उसके ऊपर देखेंगे, लेकिन पहले आप थोड़ा सेल्फ स्टडी पढ़िए क्योंकि सबसे मेन वही रहती है। देखिए मैं सबसे ज़्यादा कोई भी मतलब आ, मेरे यहाँ पे जो बैच आता है आप लोगों ने देखा होगा, मैं सबसे पहले बच्चों को सेल्फ स्टडी की ओर बताता हूँ। सबसे पहले उनको बताता हूँ खुद से क्या काम कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले आप अपनी थोड़ी सेल्फ स्टडी की प्रैक्टिस की आदत डालिए, लाइब्रेरी ज्वाइन करिए, और खुद से जब आपको चीजें पता होगी ना तो फिर आपको दूसरा बेवकूफ नहीं बना सकता। मान लो आप मेरे पास भी आ रहे हो, लेकिन अगर आपका बेस स्ट्रॉन्ग बना रहेगा, चीजें पता रहेगी, और मान लीजिए मैं आपको सिलेबस के बाहर चीजें पढ़ा रहा हूँ, तो आप लोग मुझे टोक सकते हो कि अरे गलत पढ़ा रहे हो आप, मतलब सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं पढ़ा रहे। सबसे पहले अपना बेस स्ट्रॉन्ग करिए, बेस स्ट्रॉन्ग करने के बाद चीजें पता करिए, फिर उसके बाद आप लोग मतलब बैच वगैरह ज्वाइन करिए, ठीक है। ये थोड़ा एक प्रोसेस होता है, इसको मैं बहुत टाइम से कहता रहा हूँ बच्चों की तरफ से, लेकिन वो कम इसका इंप्लीमेंटेशन करते हैं, बट आप लोग करिए आपके, वरना मुझे तो फायदा, मैं कहता हूँ आ जाओ भाई आ जाओ हमारे बैच के अंदर आ जाओ, ये भी ले लो, ये भी ले लो, टीजीटी पीजीटी पीआरटी सब ले लो आपको, ये आपका सही तरीका नहीं है, ठीक है। और थोड़ा सा अपना बेस स्ट्रॉन्ग आप लोग करिए, जानकारी कलेक्ट करिए, और मैं आपको देता भी रहता हूँ सभी पेपर से जुड़ी जानकारी। अगले के बारे में देखते हैं, किन्हीं दो प्राकृतिक संख्याओं का कुल योगफल एक प्राकृतिक संख्या। यार इस क्वेश्चन को कितनी बार मैं आपको रिपीट कर चुका हूं, ये तो सबसे ज्यादा बार आपका क्वेश्चन रिपीट हुआ है जो आपकी कंटेंट वाली क्लास में भी है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से यार इसका कोई आंसर गलत मत बताना, ये आपका न्यूमेरिकल में भी आता है, बड़ा सा क्वेश्चन आ जाएगा आपका, वहां पर आपको कुछ अल्फाबेट लिखकर और फिर आपकी इक्वेशन पूछ लेगा, या सिंपल भी आ जाएगा कि जो प्राकृतिक संख्याओं के इस गुणन को किस रूप में जाना जाता है, यानी जो दो प्राकृतिक संख्याओं का कुल योगफल एक प्रकार से जुड़ा हुआ है। ये मैंने आपको तीनों की तीनों प्रॉपर्टी करवाई हुई है, इन तीनों की तीनों प्रॉपर्टीज को उस वाली क्लास में देख लेना, यहां से आपकी चीज क्लियर हो जाएगी। मैंने इसको आपको डिटेल में पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। तो आप लोग जो प्ले लिस्ट के अंदर मैंने क्लास बताई हुई है, ठीक है, तो आप लोग बता सकते हो इसका क्या आंसर है। जिन बच्चों ने पढ़ा है तो आप लोग बता दीजिए क्या आंसर है, किसके साथ जा रहे हो। फर्स्ट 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 फर्स्ट, ठीक है। अच्छा ये क्या है एक बच्चे के, आ, सर पेपर वन में CDP maths EVS language one language two आएगा ना? हाँ पेपर वन में सोशल साइंस साइंस नहीं आएगा ना, प्लीज मेरा कंसेप्ट क्लियर करिए। मुनीम ने पूछा, मुनीम रजा ने पूछा, पेपर वन में आपका सोशल साइंस और साइंस नहीं आता आपका, ठीक है। ये पेपर टू में आता है जो बच्चा इसको लेता है, ठीक है। पेपर वन में सिर्फ आपके यही सब्जेक्ट आते हैं, सीडीपी हो गया, ईवीएस हो गया, मैथमेटिक्स हो गया, और दो आपकी लैंग्वेज हो गई, ठीक है। चलिए आप लोग किसके साथ जा रहे हो इसको बता दो यार जल्दी से। फर्स्ट के साथ आप लोग जा रहे हो, बिल्कुल ठीक है, आपका क्लोजर प्रॉपर्टी हो जाएगी, ठीक है। क्या हो जाएगी? क्लोजर प्रॉपर्टी हो जाएगी। इसको जरूर देख लेना उस वाले के अंदर जाके, पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करने की इसको मुझे जरूरत नहीं है, क्योंकि बहुत बार मैं इसको आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर चुका हूं। अब थोड़ा सा बैठकर आपको पढ़ाता हूं। हम लोगों के यहाँ पर कितने हो गए, नहीं पढ़ाते हुए सवा दो घंटे हो गए। देखिए अब देखिए, पहले बात करते हैं गणित की भाषा की बात करते हैं, जिसके ऊपर बात करेंगे, जहां से क्वेश्चन आते हैं। हालांकि ये कंसेप्ट ऊपर आना था आपका, नेचर वाले के अंदर आना था कि जो आपका गणित की जो आपकी लैंग्वेज है, ठीक है, बट कोई बात नहीं, पीपीटी के अंदर यहाँ पर आ गए, यहाँ समझ लीजिए, क्योंकि लैंग्वेज से संबंधित क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है। और यहाँ पर बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण जैसे शब्दावली की बात करते हैं। पहले आपके सामने दिया हुआ है आपका न्यूमरल दिया हुआ है। अब देखो न्यूमरल क्या होते हैं, आप सभी को पता है न्यूमरल क्या होते हैं, अंक क्या होते हैं। अंकों के बारे में बताने की तो जरूरत नहीं होती आपके। अगर आपके अंकों की बात आ जाए तो एक होता है आपके हिंदू अरेबिक न्यूमरल्स होते हैं आपके, कौन से? हिंदू अरेबिक न्यूमरल्स, ठीक है, जो हमारे वाले होते हैं आपके हिंदू अरेबिक न्यूमरल्स, जो आपके जीरो से शुरू होते हैं, zero one two three four, हमारे वाले के अंदर जीरो पाई जाती है भाई आपके। एक होता है आपके रोमन, ठीक है, एक होते हैं आपके रोमन न्यूमरल्स आपके होते हैं, रोमन न्यू न्यूमरल्स आपके होते हैं। इसके अंदर आपका जीरो का कंसेप्ट है ही नहीं। इनके अंदर क्या रहता है, इनके अंदर आपका जीरो का कंसेप्ट होता ही नहीं है। हिंदू अरेबियन नंबर जो हमारे वाले रहते हैं, इसमें हम लोग प्लेस वैल्यू के कंसेप्ट को भी सीख जाते हैं। इसलिए तो आपके जो रोमन नंबर रहते हैं, जो आपके रोमन नंबर रहते हैं, जब हम लोग लिखते हैं ना, मान लीजिए फर्स्ट लिखना है तो इसको लिखते हैं फर्स्ट, सेकंड लिखना है इसको लिखते हैं सेकंड, थर्ड लिखना है तो इसको लिखते हैं हम लोग यहाँ पर थर्ड लिखते हैं, फोर्थ लिखना है तो इसको हम लोग लिखते हैं फोर्थ। तो इस प्रकार के जो आपके रोमन नंबर्स होते हैं, तो इसमें आपका जीरो का कंसेप्ट होता ही नहीं है ना, प्लेस वैल्यू हम बच्चों को यहाँ पर सिखा सकते हैं, ठीक है। इसलिए हमारा भारत महान, ठीक है, जीरो का आविष्कार हम लोगों ने करा, ठीक है। <laughs> आ, मैंने एक कहीं जगह पढ़ा था कि जीरो का आविष्कार शायद आ, बहुत पहले हो चुका था, मतलब जब इनका आविष्कार करा था, पूरी डिटेल में मुझे उसकी नहीं है क्योंकि मैं स्टोरी को नहीं पढ़ पाया पूरा किताब में, बट कुछ ना कुछ इसकी स्टोरी थी, ठीक है। आ, लेकिन है हमारे भारत की, आ, सबसे बड़ी गर्व करने की बात यह है हमारे भारत की, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन के ऊपर हम लोग आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया। हाँ बहुत सुपर चैट भेज रहे हो सर, मैंने पेपर वन की बहुत अच्छे से प्रिपरेशन की है, बट अब मुझे समझ नहीं आ रहा क्या करूँ, पेपर वन की प्रैक्टिस करूँ या पेपर टू की, प्लीज गाइड मी सी। पेपर टू की करिए आप लोग, ज़्यादा से ज़्यादा है पहले जो आपकी पेपर टू की करनी है, ठीक है। आप पेपर वन में भी आपकी मान लीजिए सीडीपी आती है, लैंग्वेज आती है, वो तो ऑलरेडी आपकी हो ही रहती है, पर बट जो आप पूछो, क्योंकि आप मुझे लग रहा है कि आप बीएड वाले कैंडिडेट हो, ठीक है, तो पेपर टू की आप पहले ज़्यादा करिए। एक और ने भेजा भाई, इन्होंने क्या भेजा है, कितने पैसे दे रहे हो? अच्छा तो मैंने आपका मैसेज पढ़ लिया। अब देखिए इसको ऊपर नजर डालते हैं, जो नेक्स्ट क्वेश्चन सामने आपकी स्क्रीन पर आ गया, ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो भाई, एप्लीकेशन पर मैं आपके मॉक टेस्ट डलवाऊंगा, दोनों को अटेम्प्ट करके जाना मॉक टेस्ट को, चाहे पेपर वन हो पेपर टू हो, दोनों ही पेपर टू वालों के लिए ज़्यादा हो जाएंगे, जिन बच्चों का आ, पेपर टू रहेगा उनके लिए ज़्यादा पेपर हो जाएंगे, क्योंकि दो और दो चार, आपको चार मिल जाएंगे, वो फ्री रहेंगे। तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, उस पर मैं आपके लिए डलवाता हूँ, ठीक है। अब पेपर से पहले लगा के जरूर जाने, ऑनलाइन मॉक टेस्ट सेम आपके वही जो मेरे वाले पेड रहते हैं, बट मैंने आपके लिए कुछ वो फ्री कर दिए, ठीक है।
एक प्राथमिक कक्षा के अध्यापक अपने विद्यार्थियों से 5036, कितना 5036 को अंकों में लिखने के लिए बात करता है, यानी कि न्यूमरल्स में लिखने की बात करता है। और 5036 को विद्यार्थियों ने इसका क्या उत्तर दिया, ये लिख दिया 5036, ये 5036 है। निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण रणनीति इस त्रुटि को सुधारने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त रह जाएगी? बताइए कौन सी सर्वाधिक उपयुक्त रह जाएगी। विद्यार्थियों को इसी के समान 10 और प्रश्न हल करने के लिए देना, ये तो पहले वाले टीचर करते थे, अरे गधे तुझे समझ में नहीं आए, चल मैं तुझे समझाता हूँ, 10 ये सवाल और करके ला सही से, ठीक है। ये तरीका तो पुराना हो चुका है। विद्यार्थियों को 5000 से 5100 तक की गिनती लिखने को कहना और अपने उत्तर को जांचने के लिए कहना। अरे महाराज पहले सिखा तो दो, तभी तो जांचेगा बच्चा। एक संख्या रेखा पर जिसमें 1000 के अंतराल में अंक लिखे हैं और 5036 को निरूपित करना है, नहीं। तीन अंकीय और चार अंकीय संख्याओं के स्थानीय मान की अवधारणा को सुदृढ़ करना है, बिल्कुल ठीक बात है। तीन अंकीय और चार अंकीय संख्याओं के बारे में, क्योंकि यहां पर बात हो रही है 5036 की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, यहां पर बात हो रही थी आपके 5036 की बात हो रही थी, और 5036 की जगह किसने लिख दिया, उसने 536 लिख दिया। तो तीन अंकों की संख्या और जो आपकी चार अंकों की जो संख्या है, इसकी प्लेस वैल्यू स्थानीय मान के कंसेप्ट को हमें बच्चों को समझाना है पहले, तभी बच्चा इसको सीख पाएगा, तब ये गलती इस प्रकार से नहीं करेगा, ठीक है। चलिए बढ़ते अब आपके, आ, ये तो मैंने बता दिया आपको, रोमन नंबर है ना, तो रोमन में नंबर मैंने बता दिया, इसके अंदर ना तो जीरो रहती है ना इसके अंदर आपका कोई प्लेस वैल्यू का कंसेप्ट रहता है। और रोमन नंबर को देख लेना, आ, आपके न्यूमेरिकल के अंदर आपका बाई चांस टकरा जाए, जैसे मान लीजिए कोई पूछ ले कि भाई 175 को रोमन नंबर में लिखिए, ठीक है, तो रोमन नंबर में कैसे लिखा जाएगा, तो आप लोग बता सकते हो कैसे लिखा जाएगा, मतलब ऐसा आ सकता है न्यूमेरिकल के अंदर, आ, इसकी संभावना बढ़ती, ठीक है। बाकी इसका पेडागोजिकल वे में जो था वो मैंने आपको समझा दिया। अच्छा, यहाँ पर आया गणित की भाषा के संदर्भ में क्वेश्चन आया। देखिए पहले तो आपको सिंपल सी एक बात पता है कि हमें बच्चों को जो भी गणित पढ़ानी है वो उनके वास्तविक जीवन से कनेक्ट करके पढ़ानी चाहिए। मैथमेटिक्स की एनसीईआरटी के अंदर एक ये वाला टॉपिक आपका दिया हुआ है आपका, ठीक है। अब इस टॉपिक के अंदर जो आपके दिया हुआ है ये आपकी रियल लाइफ से कनेक्ट करने वाला दिया है, कबाड़ी वाला, कबाड़ी वाले जो आपके टॉपिक है जिस प्रकार से एनसीईआरटी की ईवीएस वगैरह उठाओगे, सोशल साइंस भी उठाओगे तो ज्यादातर आ, कुछ उसमें डेली लाइफ से कनेक्ट करने वाली चीजें दी रहती है। अगर बात करते हैं गणित की भाषा की बात करते हैं, आप कहोगे गणित की भी भाषा होती है, बिल्कुल ठीक बात है, गणित की भी भाषा होती है। मैथमेटिक्स को जो आपको सिखाया जाता है किस लैंग्वेज में आपको सिखाया जाता है, वो आपकी सरल और आपकी अंडरस्टैंडिंग होनी, होने वाली चाहिए, जिससे बच्चा आसानी से समझ सके, उस भाषा के माध्यम से हम आसानी से सिखा सके। आपने मैथ्स पेडागोजी की आप ये मैराथन क्लास देख ली, अब मैराथन क्लास के अंदर जितने कंसेप्ट मैंने आपको समझाए, क्या आपको मुश्किल लगे? मुझे नहीं लग रहा आपको मुश्किल लगे होंगे। और ना पेडागोजी को इसी को आप पढ़ने बैठोगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को सोल्व करोगे तो आपको मुश्किल लगेंगे, ठीक है। तो जो भी मैथमेटिक्स के कंसेप्ट समझाए जिस वो आपकी लैंग्वेज की अगर बात करी जाए तो आपकी आसान होनी चाहिए, अंडरस्टैंडिंग वाली आपकी होनी चाहिए, समझ पर आपकी आधारित होने वाली चाहिए। ये नहीं रट्टा लगा दो कि आपका एग्रीगेशन एगमेंटेशन ये कर दो, खत्म बात आपका, समझानी चाहिए। और उनके मानसिक स्तर के अकॉर्डिंग आपकी होनी चाहिए, मेंटल एबिलिटी के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। जैसे ऊपर बात हुई थी आपके करिकुलम की, मैथमेटिक्स का आपका करिकुलम अगर ठीक नहीं होगा तो किसमें आपका प्रॉब्लम डालेगा? वो बच्चे के चिंतन में प्रॉब्लम डालेगा, मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम डालेगा, जो ऊपर आपका अभी पॉइंट गया। तो कैसा होना चाहिए? मानसिक स्तर के अकॉर्डिंग होना चाहिए करिकुलम, और या किताबें भी, और दैनिक जीवन से संबंधित होनी चाहिए, तभी तो ये चैप्टर वगैरह ये आपकी रियल लाइफ से लिए रहते हैं जो मैथमेटिक्स की किताब के अंदर रहते हैं, ठीक है। तो जैसा आपका एक कबाड़ी वाला चैप्टर है, ठीक है, क्या तुम कभी किसी कबाड़ी वाली से मिले हो जो कबाड़ी खरीदते और बेचती है, इस प्रकार की कहानी दी हुई है, ठीक है। तो आप लोग बता ही सकते हो, दो चार कबाड़ी आप में से भी बैठे होंगे ऐसे, ठीक है। <laughs> क्वेश्चन के ऊपर नजर डालो, इसके भाषा के ऊपर क्या क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, इसके ऊपर यहाँ पर नजर डालते हैं, ठीक है। हाँ ठीक है। प्रणाम गुरुदेव, मैं चिरंजीव त्रिपाठी प्रतापगढ़ के कुंडा से हो। निवेदन ये बताने की कृपया करिए कि प्राथमिक में जो पॉजिटिव नेगेटिव शब्द बताइए, क्या सिक्स टू एट के लिए भी नेगेटिव शब्द रहेंगे? हाँ भाई, आ, जो आपने पूछा चिरंजीव, आ, वो सभी के अंदर रहते हैं पॉजिटिव नेगेटिव, क्योंकि वो पैडागोजी को सोल्व करने का तरीका रहता है आपका, ठीक है। आज जिन बच्चों का जैसे पेपर टू ही रहता है तो अपना सोशल साइंस और साइंस मैथ साइंस को स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, और उसी की जगह जिन बच्चों का पेपर वन रहता है तो वहां पर अपनी ईवीएस को कर लीजिए। ये एक डिफरेंस रहता है, बाकी तो सब्जेक्ट वही है जो आप लोग लेते हो और या जो आपने लैंग्वेज ली हुई है। अब क्वेश्चन के ऊपर नजर डालते हैं, ये रहा आपके सामने स्क्रीन पर नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसके ऊपर हम लोग यहाँ पर नजर डालते हैं। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी प्राथमिक स्तर पर जो गणितीय भाषा है उसकी सर्वाधिक उपयुक्त विशेषता है? बताओ भाई कौन सी है? ये अत्यधिक एकाग्रचित, सुस्पष्ट और प्राविधिक होनी चाहिए। <laughs> देखो टेक्निकल तो नहीं मान सकते हम लोग इसको, ठीक है, लेकिन हम इसको मान सकते हैं कि स्पष्ट होनी चाहिए, जिसमें बच्चा आराम से ध्यान लगाकर चीजों को देखे, बट ऐसी टेक्निकल लैंग्वेज उसकी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो भी आपके जितने भी कंसेप्ट होते हैं, जितनी नीतियां होती है, जितने डॉक्यूमेंट आते हैं, उसमें सभी आपके बच्चे की मातृभाषा को महत्वपूर्ण माना जाता है। तो मैथमेटिक्स की लैंग्वेज भी ऐसी होनी चाहिए जो उसकी मातृभाषा के अनुरूप हो, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग हम उसको करा सके। ये तो आपका बिल्कुल नहीं होगा। अधिगम को आनंदमय बनाने के लिए इसे अस्पष्ट आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है और आम दिनचर्या वाली भाषा की तरह होनी चाहिए। आम दिनचर्या वाली भाषा की तरह हम लोग इसको ले सकते हैं, लेकिन अस्पष्ट नहीं बनानी चाहिए, सुस्पष्ट हम इसको बना सकते हैं, जिसमें हम क्लियर मतलब स्पष्टता हो कि हम बच्चों को जो चीज सिखा रहे हैं, सीख रहे हैं, वो बिल्कुल ईजी वे में उसको यहाँ पर सीख जाए। ये तो आपका होगा नहीं। दैनिक जीवन में बच्चों द्वारा उपयोग की जाने वाली भाषा के माध्यम से इसे प्रबलित करना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है। जो भी मैंने आपको बताया, बच्चों की जो डेली जीवन में कौन सी मातृभाषा बोली जाती है उससे रिलेट करने वाली होनी चाहिए आपकी। थर्ड हो जाएगा आपका, ठीक है। इसमें गणितीय शब्द संग्रह को बिल्कुल भी सम्मिलित नहीं किया जाना चाहिए। अच्छा, गणितीय मैथमेटिक्स की अगर लैंग्वेज की बात हो रही है, जोड़ घटा गुणा भाग नहीं आएंगे तो जोड़ घटा गुणा भाग कहेंगे, अरे हम मैथमेटिक्स के अंदर नहीं जाएंगे तो हम कहाँ जाए, हम कहाँ मर जाए, ईवीएस के अंदर जाए, सोशल साइंस के अंदर जाए, साइंस के अंदर जाए, तो मैथमेटिक्स का आपके इसी के अंदर रहेंगे, लैंग्वेज की भाषा के अंदर। ये रहा आपका लास्ट क्वेश्चन, उसके बाद ये आपकी मैराथन क्लास पेडागोजी की खत्म हो जाएगी, ठीक है। इसके बारे में देखिए नजर डालते हैं क्या आपको क्वेश्चन दिया हुआ है।
निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि अधिगमकर्ताओं में गणितीय भाषा और संप्रेषण को विकसित करने के लिए सबसे कम उपयुक्त होगी? कौन सी एक्टिविटी एक्टिविटी जो लर्नर्स होते हैं, जैसे मान लीजिए आप लोग हो, तो उसमें जो गणितीय भाषा है और जो उसका कम्युनिकेशन है, संप्रेषण है, उसको विकसित करने के लिए सबसे कम उपयुक्त होगी, वो आपको बताना है, ठीक है। एक बार मैराथन क्लास खत्म हो जाए यार, उसके बाद आराम करा के इसके कंधे वंधे की मसाज करानी है, पूरा कंधा गया, ठीक है। अब सीधे वाले में भी दर्द हो रहा है, तो एक तो पहले इसका गया, अब ये वाला भी हो रहा है। बच्चों को समूह में गणितीय समस्याओं पर काम करने तथा कक्षा में अपने विचारों को स्वतंत्र रूप से अभिव्यक्त करने के अवसर उपलब्ध कराना, ये तो कराना चाहिए भाई आपका, सबसे ज्यादा ऐसा अवसर उपलब्ध कराएंगे, अवसर उपलब्ध कराने की तो ज्यादा से ज्यादा बात हो रही है। अंग्रेजी भाषा के शिक्षक को गणित में विशिष्ट रूप से उपयोग होने वाले शब्दों को सीखने में बच्चों की सहायता करना, ये आपका नेगेटिव हो जाएगा। अंग्रेजी भाषा का मान लीजिए कोई टीचर है तो गणित में विशिष्ट रूप से प्रयोग होने वाले शब्दों को यहाँ पर यूज करने की बात हो रही है, विशिष्ट रूप से ऐसा कोई शब्द नहीं सिखाना, ठीक है। मान लीजिए बच्चों का आपका शब्द भंडार बढ़ाना है तो बच्चा आपस में भी इसको सीख जाएगा, आपस में कम्युनिकेट करके सीख जाएगा, इंटरेक्ट करके सीख जाएगा। इंग्लिश के टीचर पीचर की जरूरत नहीं है, नेगेटिव है आपका। सिंबल्स यानी जो प्रतीक रहते, चिन्ह होते, चित्र होते आदि जैसे निरूपण के विभिन्न तरीकों का उपयोग करके इबारती सवाल, यार इबारती सवालों को पुनः व्यक्त करने में बच्चों को सहज सुगम कराना बिल्कुल ठीक बात है। इबारती सवाल तो वैसे भी आपके प्राइमरी के अंदर आपके दिए रहते, सिलेबस के अंदर आपके दिए। जहां भी संभव हो विचारों और तर्क वितर्कों को संप्रेषित करने के लिए मानक गणितीय अंकन चिन्हों के उपयोग हेतु परिस्थितियां बनाना, ऐसी परिस्थिति आप लोग बना सकते हो। आंसर बस आपका ये नेगेटिव सेकंड है, सबसे कम उपयुक्त अगर रहेगा ये रहेगा, वरना इसके अंदर भी मानक गणितीय चिन्ह चिन्हों की यहाँ पर बात हो रही है तो, बट इसके कंपैरिजन में देखा जाए सेकंड वाला ज्यादा मतलब आपका नेगेटिव, वरना ये भी थोड़ा आपका नेगेटिव इसके अंदर बैठा है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपके मैराथन क्लास कंप्लीट होती है, maths pedagogy की जो मैराथन क्लास थी वो मैंने यहाँ पर कंप्लीट आप लोगों के लिए करा दी, ठीक है। अब आपकी मैथ्स की न्यूमेरिकल की बची है, मैथ्स की न्यूमेरिकल की आपकी करा दूंगा। उसके अलावा आपकी सोशल साइंस की बची है, सोशल साइंस की आपकी पेडागोजी की मैराथन क्लास में आपको करा दूंगा, और टाइम मिलेगा तो मैं भाई साइंस के लिए जरूर देखूंगा, अभी कमिटमेंट नहीं कर रहा। और कौन सी बची है अभी हमारी बच्ची है इंग्लिश की मैराथन क्लास बची है, तो मैं इंग्लिश को करा दूंगा। अब ये अभी हमारी मैराथन क्लास बची है जिसको मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए अभी और करवाने, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी ये मैराथन क्लास कंप्लीट होती है। I hope आप लोगों को पसंद आई होगी। जो बच्चे नए आए वो चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लेना ताकि बाकी मैराथन क्लास आपको रह, मिलती रहे। और मैं आपको फ्री में मॉक टेस्ट दूंगा जो आपको मेरी एप्लीकेशन के अंदर मिल जाएंगे, और ये मैं जो आपको फ्री मॉक टेस्ट देने वाला हूँ दो तीन दिन के अंदर ही आपको दे दूंगा। एग्जाम से पहले आप लोग जितने भी CTET वाले बच्चे हो, ठीक है, चाहे आपका पेपर वन हो पेपर टू हो, तो आप लोग मेरी वाली एप्लीकेशन पर इसको लगा लेना, अपना स्कोर देख लेना कितना आपका स्कोर आता है, और ये आपके लिए बेनिफिट आपको देगा, ठीक है। तो ये काम आप कर लेना, मैं इसको ओपन करवा दूंगा विंडो को ताकि आपको फ्री के अंदर मिल जाए ये जो मॉक टेस्ट मिलेंगे, ठीक है। अब मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा यूट्यूब पर इसको, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर भाई आपकी वीडियो खत्म होती है और मैराथन खत्म होती है, तो कोई सवाल है जल्दी से पूछ लीजिए, फिर मैं यहाँ पर आपको कल मिलता हूँ आठ बजे, ठीक है। कल मिलेंगे हम लोग आठ बजे न्यूमेरिकल वाली मैराथन क्लास के अंदर, ठीक है। हाँ ठीक है भाई।
टेक केयर ऑफ हेल्थ, हाँ भाई ध्यान रखूंगा, बस ये थोड़ा कंधा और एक गर्दन से कहा, ठीक है। Good night, thank you sir. छत्तीस में से पैंतीस, ठीक है भाई। वर्ल्ड बेस्ट टीचर, अच्छा ठीक है, <laughs> वर्ल्ड बेस्ट स्टूडेंट आप लोग <laughs> ठीक है। ठीक है, संस्कृत की, यार संस्कृत की पुरानी वाली देख लेना, क्योंकि हिंदी के अंदर मैंने लगभग जितने कंसेप्ट होते हैं ना वो सभी आपको बता दिए, वही सेम संस्कृत में आते हैं, बस लैंग्वेज चेंज है, वरना ज्यादातर वही कंसेप्ट रहते हैं, तो हिंदी वाली देख लेना आप लोग, ठीक है, उससे आपके पूरी हो जाएगी क्लियर, ठीक है। सेकंड पेपर के लिए भी है, हाँ सेकंड पेपर के लिए सोशल साइंस की भी आने वाली है मैराथन क्लास, ठीक है, उसके लिए भी आपकी आएगी, ठीक, आप उसके लिए बेफिक्र रहिए, ठीक है भाई, ठीक है। Good night, good night, good night. English की भाई लिखो तो हुआ है, गधो देख तो लिया करो, इंग्लिश लिखा तो हुआ है यहाँ पर सामने आएगी अभी इंग्लिश की मैराथन क्लास, ठीक है। और जय बाबा केदार सर, मैं उत्तराखंड से हूँ, हमारे यहाँ बहुत बारिश हो रही है, सड़क टूट रही है, पेपर दे पाऊंगा नहीं, कुछ समझ नहीं आ रहा। और जय श्री देखिए थोड़ा संभल के जाना, ठीक है, सेफ्टी पहले है, थोड़ा देख समझ के जाना, क्योंकि मुझे वहाँ की परिस्थिति का नहीं पता है क्या हो रहा है, बट आप थोड़ा देख के जाना, ठीक है, ठीक है भाई, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपकी वीडियो को स्टॉप कर देता हूँ, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहना, ध्यान रखना, गुड नाइट, टेक केयर। मैं भी आप लोगों के साथ में पढ़ता रहता हूँ, तो जितना पढ़ोगे उतना यहाँ पर सीखोगे, ठीक है। Thank you.